एक अनोखा जादू।
जो कर रहा है वो धर्म और जो होगा वो कर्तम भुक्तम।
कुछ टाइम पहले न्यूज आई थी, साउथ में एक ऐसी फिल्म बन रही है जिसमें अक्षय कुमार और प्रभास दोनों एक साथ आने वाले हैं। सब लोग मान नहीं रहे थे क्योंकि इतने बड़े एक्टर्स मतलब उनका बजट हज़ार करोड़ पार कर जाएगा। तो आप एक जीरो कम कर लीजिए, सिर्फ सौ करोड़ में यह काम हो चुका है। इधर हम लोग बिजी हैं चंदू चैंपियन में, स्त्री टू के सीजन में, उधर साउथ को इंडस्ट्री में चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया है। उधर साउथ ने इंडस्ट्री में चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया है। चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया। बात Kannappa की हो रही है, जिसको 100 सेकंड का छोटा सा टीजर रिलीज किया गया है। टीजर से मतलब है जिसको लोग तो किसी और को ढूंढ रहे थे, मार्केटिंग की है Kannappa की टीम ने पास को रिवील कर दिया है। चारों तरफ लोग इसकी बातें कर रहे हैं। वैसे पता है आपको Kannappa टीजर चाहे कैसा हो पर कलेक्शन इसका नंबर वन रहता है। यह हड़प्पा की कहानी है जिसको दुनिया आई डोनर बोला जाता है। वह उन्होंने अपने आंखें खुद भगवान शिव को दान कर दी थी। इस तीन घंटे की मूवी में बहुत ही अच्छी कहानी है। अभी तो खाली टीजर आया है, इंटरेस्टिंग सी कहानी है और एक्चुअली में इसके बारे में काफ़ी कम लोग जानते हैं, इसलिए जब उनका टीजर आया साउथ के कंपैरिजन में नोट थिएटर्स में ज़्यादा बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कर करा जाए, इसके पीछे बहुत सॉलिड रीजन है। कार्तिकेय टू या हनुमान, इन सभी मूवियों में इनका बजट नहीं देखते लोग, इनका ट्रॉफी काफ़ी होता है। थिएटर में हाउसफुल बोर्ड लगाने के लिए Kannappa भी उसी रास्ते पर चल सकती है। फ्यूचर में आने वाला ट्रेलर टीजर के कंपैरिजन में क्यों प्रभास और अक्षय एक साइड है, लेकिन और आप लोग सभी जानते हैं कि Kannappa का रिजल्ट इतना ज़्यादा परफेक्ट नहीं है, काफ़ी सारी गलतियां ढूंढने पर मिल जाएंगी, इसलिए 100 करोड़ का बजट फिल्म का बताया जा रहा है। यह बात सच है। टीजर के सीन देखकर फिल्म कुछ खास नहीं है, ऐसा लग रहा है पूरा टीजर एक गार्ड में शूट किया गया है।
वह बी एफ़ वाला आसमान पर कुछ इग्नोर हो गया है। जैसे अक्षय कुमार का ओ एम जी टू वाली यादें एकदम वापस आ गई। बॉलीवुड की स्मार्ट मूवी में नाम आता है ओ एम जी टू का, लेकिन अक्षय कुमार का स्क्रीन प्रेजेंट दोबारा फील हो रहा है। लेकिन टीजर में आने वाले अगले शॉट के लिए हम लोग बिल्कुल तैयार नहीं थे। पूरे प्रभास में सिर्फ उनकी आँखें काफ़ी हैं। किसी फिल्म का हाइट क्रॉस करने के लिए Kannappa की कहानी भगवान शिव के अराउंड घूमती है और वह तो अक्षय कुमार हैं, तो फिर प्रभास फिल्म में क्या कर रहे हैं? अपनी फिल्म ट्रिनिटी मतलब त्रिमूर्ति ब्रह्मा विष्णु महेश तीनों दिखने वाले हैं और सॉलिड चांस विष्णु का कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं। भगवान शिव विष्णु की पूजा करते हैं तो भगवान विष्णु खुद शिव के सबसे बड़े भक्त हैं, तो बस प्रभास का वही लॉर्ड Shiva के devotee की तरह इंट्रोडक्शन होने वाला है Kannappa में, जबकि बाद में फिल्म के अंदर ही अपने असली रूप में आ जाएंगे। वैसे इन दोनों एक्ट्रेस के बीच में अपने तीसरा कैमरा कंप्लीटली मिस कर दिया था। लीजेंड मोहनलाल इन कैरेक्टर सबसे इंटरेस्टिंग फिल्म में हैं। वैसे मेरे हिसाब से भगवान ब्रह्मा के रूप में नजर आएंगे, लेकिन टीजर में इनका ट्रांसपोर्टेशन तो कुछ और ही बोल रहा है। फिल्म का मोमेंट सबसे अलग होगा। यह तीनों एक्टर अपने ओरिजिनल लोक में एक साथ त्रिमूर्ति वाले सीन में प्रेजेंट किए जाएंगे। गूसे बम्स। लेकिन यहाँ पर एक छोटी सी एडवाइस मैं ज़रूर देना चाहूँगा सुन के मेकअप को, क्योंकि 100 करोड़ दांव पर लगे हैं और पब्लिक इतनी आसानी से पैसा खर्च नहीं करती। फिर उनके लीड एक्ट्रेस को थोड़ा और इम्पैक्ट लाना पड़ेगा, क्योंकि कमियों के सहारे फिल्म का हाइट ज़रूर बन सकता है, लेकिन पिक्चर नहीं चल सकती। Kannappa टीजर के लास्ट सीन में डायलॉग है जिसमें डायरेक्टली भगवान शिव को बुलाया गया है। कितना इंपॉर्टेंट सीन है वह कहानी वाई शिव और Kannappa के कनेक्शन प्रोजेक्ट करता है, लेकिन वहाँ पर डायलॉग डिलीवरी सीरियस कम और फनी ज़्यादा लगती है। मूड ख़राब हो गया। आप टीवी सीरियल नहीं बना रहे हो, आप टीवी सीरियल नहीं बना रहे हो, हमें ड्रामा नहीं चाहिए और ना ही कार्टून शो देखना चाहते हैं, बस रिस्पेक्टफुली कहानी को प्रेजेंट कर देना है बिना ओवर एक्टिंग या फिर लाउड डायलॉग और ओवरडेज बचकानी वीएफएक्स का। Kannappa के टीजर में सबसे बड़ा ड्रॉबैक है इमोशंस का मिसिंग हो रहा है, जबकि स्क्रीन पर खुद भगवान को उतारा उतार दिया गया है। अब मैं ज़्यादा ओवरसीज नहीं करूंगा, ट्रेलर का वेट करते हैं। Kannappa के पास मौका है, चौक लगेगा या फिर सिर्फ पैकेट वह देखना पड़ेगा। जल्दी बताओ, अक्षय कुमार वर्सेस प्रभास वर्सेस मोहनलाल, जिसकी एंट्री पर सबसे ज़्यादा तालियां पीटने पर दिल किया।
तो मैंने अभी Kannappa मूवी का टीजर देखा और टीजर देखने के बाद मेरे दिमाग में पहली बात यही आई कि आखिर इस मूवी का कोई सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है तो वो है प्रभास सर और उनके अलावा अक्षय कुमार हैं। कुल मिलाकर जो भी चीज़ें मैंने इस टीजर में देखी वो क्वालिटी के मामले में बहुत ही घटिया हैं। सच कहूँ तो ये नकली लग रहा है, या फिर जिस तरह से फाइट सीक्वेंस कोरियोग्राफ किए गए हैं, इसके अलावा काली माता की मूर्ति स्थापित की गई है और लोग उसके सामने पूजा कर रहे हैं। वो बिल्कुल भी नकली लग रहा है। ऐसा लग रहा है कि हाँ, एक सेट बनाया गया है और इस तरह से मूवी की शूटिंग वहाँ हो रही है। दाएँ बाएँ दाएँ या यहाँ वहाँ प्रभावित नहीं किया। मुझे वाकई इस मूवी से उम्मीदें थी। मुझे लगा कि शायद ये मूवी अच्छी निकलेगी, लेकिन मुझे लगा कि शायद अगर प्रभास सर ये मूवी करने के लिए तैयार हो जाएँ तो इस मूवी की संभावना बढ़ जाएगी। इसके बाद मुझे पता चला कि अक्षय कुमार भी ये फिल्म कर रहे हैं। तब मुझे भरोसा हो गया कि अगर दो बड़े एक्टर एक फिल्म करने के लिए राजी हो गए हैं तो इसका मतलब है कि फिल्म में कुछ खास होगा। लेकिन जब मैंने टीजर देखा तो उससे बहुत ही गहरे लेवल पर कसा गया है। मुझे कहीं से भी कुछ अच्छा नहीं लगा। हाँ, बस मुझे सब फिल्म का टीजर थोड़ा सा दिखने में अच्छा लगा। बाकी ओवरऑल ये बहुत ही ज़्यादा फेंक लग रहा है। किस तरह से इस फिल्म पर करोड़ों खर्चा किए गए हैं, ये बातें मुझे समझ नहीं आ रही हैं। और इसके अलावा मुझे पहले ही से ही डर था कि इस फिल्म को देखने के बाद प्रभास सर और अक्षय कुमार के फैंस नाराज़ ना होने लगे कि असल में प्रभास सर और अक्षय कुमार ऐसी फिल्में क्यों कर रहे हैं। मुझे पता है प्रभास सर ने दोस्ती आरी की है, लेकिन अक्षय कुमार क्यों कर रहे हैं। अब बहुत से लोग कहेंगे कि अक्षय कुमार पैसों के लिए कर रहे हैं, तो भाई जब कुछ भी हो सकता है, लेकिन दोस्त मुझे मज़ा नहीं आया। यार सच कहूँ तो मुझे मज़ा नहीं आया और ये कंफर्म हो गया कि भगवान सावा के किरदार में अक्षय कुमार नजर आएंगे, लेकिन प्रभास सर किस किरदार में होंगे ये अभी क्लियर नहीं है। मुझे टीजर सीरियसली बहुत ख़राब लगा और जब भी मैंने टीजर देख रहा था तो पता नहीं क्यों मुझे सिर्फ नेगेटिव चीज़ें ही नज़र आ रही थी। मुझे उम्मीद थी कि मेकर्स इस पर काम और काम करेंगे, इसके वीएफएक्स डायरेक्शन पर काम करेंगे, एडिटिंग पर काम करेंगे, क्योंकि जब तक आप क्वालिटी नहीं देंगे तब तक आप कितने भी बड़े एक्टर्स को ले आओ और उनसे अपनी फिल्म में कैमियो करवा लो, आपका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। बाकी आप लोग मुझे बताएं कि आपको इस पर क्या कहना है या आपको इस फिल्म का टीजर कैसा लगा। यह मूवी भी जुलाई और सितंबर के बीच ही रिलीज़ कर दी जाएगी। वैसे इसकी कोई एकदम सही जानकारी अभी तक तो नहीं मिली है, लेकिन जैसे ही मिल जाएगी आपको पता चल जाएगा। Kannappa एक आगामी भारतीय पौराणिक नाटक फिल्म है जो मुख्य रूप से तेलुगु में है। यह हिंदू देवता शिव के एक महान भक्त Kannappa नयनार की पूजनीय कहानी पर आधारित है। होनहार Mukesh Kumar Singh द्वारा निर्देशित Kannappa का निर्माण अनुभवी अभिनेता Mohan Babu ने अपनी प्रोडक्शन कंपनियों AVA Entertainment और 25 Frames Factory के प्रतिष्ठित बैनर के तहत किया है। Kannappa की आधिकारिक रिलीज की तारीख की घोषणा अभी बाकी है। हालांकि इसके वर्तमान उत्पाद चरण को देखते हुए 2024 में रिलीज होने की प्रबल संभावना है। Kannappa भारतीय फिल्म संगीत की दो प्रमुख हस्तियों के बीच सहयोग से एक आकर्षक संगीतमय अनुभव का वादा करता है। मलयालम सिनेमा में अपने योगदान के लिए जाने जाने वाले प्रतिष्ठित स्टीफन देवसी और तेलुगु फिल्मों के प्रमुख संगीतकार मणि शर्मा मिलकर साउंड ट्रैक बना रहे हैं।
आगामी तेलुगु महाकाव्य फंतासी कटप्पा का टीजर शुक्रवार को जारी किया गया था। इस फिल्म को Vishnu Manchu के करियर की सबसे महत्वाकांक्षी फिल्म कहा जा सकता है। भारत में पौराणिक फिल्मों को सिनेमा देखने वाले दर्शकों के बीच बड़ी सफलता मिल रही है। ऐसे में Vishnu Manchu को भरोसा है कि Kannappa लोगों के दिलों में जगह बनाएगी। Kannappa का टीजर पूरी तरह से संपादित किया गया है, ताकि दर्शकों को इसकी स्टारकास्ट के मामले में फिल्म के पैमाने की एक झलक मिल सके। फिल्म में सभी स्टार सहायक कलाकार हैं और इसमें भारत के कुछ सबसे बड़े सुपरस्टार के कैमियो भी शामिल हैं। टीजर से एक बात स्पष्ट हो जाती है, यह पूरी तरह से Kannappa की किंवदंती पर आधारित है। जो लोग नहीं जानते उनके लिए यह पौराणिक कहानी एक धनुर्धर की कहानी है, जो एक दिन शिवलिंग के छिपे हुए मंदिर पर ठोकर खाता है और उसका भक्त बन जाता है। पारंपरिक उपासकों के विपरीत Kannappa को उचित अनुष्ठानों का ज्ञान नहीं था। वह वही अर्पित करता था जो वह जानता था, अपने शिकार से मांस और अपने मुंह से पानी, और जब जरूरत होती तो वह भगवान Shiva की भक्ति में अपनी आंखें भी बलिदान कर देता था। इस प्रकार वह Kannappa के रूप में प्रसिद्ध हो जाता है। हालांकि फिल्म Kannappa किंवदंती से कुछ विचार लेती है, लेकिन एक अलग शक्ति कहानी बताती है। टीजर की शुरुआत भगवान Shiva के प्रतीक वायुलिंग के लिए युद्ध से होती है। वायुलिंग पर नियंत्रण पाने के लिए एक जनजाति दूसरे पर युद्ध करती है, लेकिन अंत में Vishnu Manchu द्वारा निभाए गए Kannappa के युद्ध कौशल से प्रभावित हो जाती हैं। प्रतिद्वंदी जनजाति वायुलिंग पर नियंत्रण पाने के अपने दृढ़ संकल्प में अडिग हैं और पूरी ताकत से हमला करती हैं। कहानी में Kannappa की आस्था को एक से अधिक तरीकों से परखा गया है। फिल्म का मुख्य आकर्षण इसके एक्शन सीक्वेंस और सुपरस्टार कैमियो हैं। हमें Malayalam superstar Mohanlal, Bollywood star Akshay Kumar और तेलुगु सुपरस्टार प्रभास की झलक मिलती है। सभी भगवान Shiva के अवतार में नजर आते हैं।
कान फिल्म फेस्टिवल में अपने प्रतिष्ठित प्रदर्शन के बाद महाकाव्य एक्शन फिल्म Kannappa का बहुप्रतीक्षित टीजर जारी किया गया है। फिल्म के टीजर को कुल पाँच भाषाओं में रिलीज किया गया है। दुनिया भर के दर्शकों को आखिरकार Vishnu Manchu के ड्रीम प्रोजेक्ट की एक झलक देखने को मिल गई है। Kannappa के विजुअल मंचू ने भक्त Kannappa की कहानी निभाई है। फिल्म को Mukesh द्वारा Singh ने निर्देशित किया है। यह फिल्म एक भक्ति और बलिदान की पौराणिक कहानी को जीवंत करती है। Mohan Babu, मोहनलाल, प्रभास, अक्षय कुमार, शरत कुमार, काजल अग्रवाल सहित अन्य कलाकारों से सजी इस फिल्म के टीजर रिलीज के बाद से ही प्रशंसक फिल्म की रिलीज का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं।
Vishnu Manchu के ड्रीम प्रोजेक्ट Kannappa का शानदार टीजर रिलीज हो चुका है। इस फिल्म का टीजर कुल पाँच भाषाओं में रिलीज किया गया है। फिल्म में प्रभास, अक्षय कुमार, काजल अग्रवाल, मोहनलाल के अलावा कई अभिनेताओं ने अहम भूमिका निभाई है। फिल्म के टीजर में साउथ के अलावा बॉलीवुड के भी कई सितारे नजर आए हैं। फिल्म का टीजर कुल पाँच भाषाओं में जारी किया गया है, जिसमें तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ और हिंदी भाषा शामिल है। इस महाकाव्य की कहानी को अब दुनिया भर के दर्शक पाँच भाषाओं में देख सकेंगे। यह फिल्म हमारे इतिहास का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है और हमें इसे सबसे आगे लाने पर गर्व है। कुछ सालों में हमने देखा है कि कैसे स्थानीय कहानियाँ विश्व स्तर पर गूंजती हैं और Kannappa एक ऐसी कहानी है जो हमारी समृद्ध संस्कृति में निहित है। यह फिल्म हर जगह के दर्शकों से जुड़ेगी। फिल्म के निर्माण में कई दिग्गज शामिल हैं, जिनमें Hollywood cinematographer Golden Chow, action निर्देशक केचा खमकड़ी, कोरियोग्राफर प्रभुदेवा और बृंदा हैं। यह भारत में आने वाली सबसे महत्वाकांक्षी फिल्मों से एक है। फिल्म की ज़्यादातर शूटिंग न्यूजीलैंड में हुई है। फिल्म की रिलीज डेट की कोई जानकारी अभी तक सामने नहीं आई है। कुछ टाइम पहले न्यूज आई थी, साउथ में एक ऐसी फिल्म बन रही है जिसमें अक्षय कुमार और प्रभास दोनों एक साथ आने वाले हैं। सब लोग मान नहीं रहे थे क्योंकि इतने बड़े एक्टर्स मतलब उनका बजट हज़ार करोड़ पार कर जाएगा। तो आप एक जीरो कम कर लीजिए, सिर्फ सौ करोड़ में यह काम हो चुका है। इधर हम लोग बिजी हैं चंदू चैंपियन में, स्त्री टू के सीजन में, उधर साउथ को इंडस्ट्री में चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया है। उधर साउथ ने इंडस्ट्री में चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया है। चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया। बात Kannappa की हो रही है, जिसको 100 सेकंड का छोटा सा टीजर रिलीज किया गया है। टीजर से मतलब है जिसको लोग तो किसी और को ढूंढ रहे थे, मार्केटिंग की है Kannappa की टीम ने पास को रिवील कर दिया है। चारों तरफ लोग इसकी बातें कर रहे हैं। वैसे पता है आपको Kannappa टीजर चाहे कैसा हो पर कलेक्शन इसका नंबर वन रहता है। यह हड़प्पा की कहानी है जिसको दुनिया आई डोनर बोला जाता है। वह उन्होंने अपने आँखें खुद भगवान शिव को दान कर दी थी। इस तीन घंटे की मूवी में बहुत ही अच्छी कहानी है। अभी तो खाली टीजर आया है। इंटरेस्टिंग सी कहानी है और एक्चुअली में इसके बारे में काफ़ी कम लोग जानते हैं, इसलिए जब उनका टीजर आया साउथ के कंपैरिजन में नोट थिएटर्स में ज़्यादा बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कर करा जाए, इसके पीछे बहुत सॉलिड रीजन है। कार्तिकेय टू या हनुमान, इन सभी मूवियों में इनका बजट नहीं देखते लोग, इनका ट्रॉफी काफ़ी होता है। थिएटर में हाउसफुल बोर्ड लगाने के लिए Kannappa भी उसी रास्ते पर चल सकती है। फ्यूचर में आने वाला ट्रेलर टीजर के कंपैरिजन में क्यों प्रभास और अक्षय एक साइड है, लेकिन और आप लोग सभी जानते हैं कि Kannappa का रिजल्ट इतना ज़्यादा परफेक्ट नहीं है, काफ़ी सारी गलतियां ढूंढने पर मिल जाएंगी, इसलिए 100 करोड़ का बजट फिल्म का बताया जा रहा है, यह बात सच है। टीजर के सीन देखकर फिल्म कुछ खास नहीं है, ऐसा लग रहा है पूरा टीजर एक गार्ड में शूट किया गया है। वह बीएफ वाला आसमान पर कुछ इग्नोर हो गया है, जैसे अक्षय कुमार का ओ एम जी टू वाली याद एकदम वापस आ गई। बॉलीवुड की स्मार्ट मूवी में नाम आता है ओ एम जी टू का, लेकिन अक्षय कुमार का स्क्रीन प्रेजेंट दोबारा फील हो रहा है। लेकिन टीजर में आने वाले अगले शॉट के लिए हम लोग बिल्कुल तैयार नहीं थे। पूरे प्रभास में सिर्फ उनकी आंखें काफ़ी हैं। किसी फिल्म का हाइट क्रॉस करने के लिए Kannappa की कहानी भगवान शिव के अराउंड घूमती है और वह तो अक्षय कुमार हैं, तो फिर प्रभास फिल्म में क्या कर रहे हैं? अपनी फिल्म ट्रिनिटी मतलब त्रिमूर्ति ब्रह्मा विष्णु महेश तीनों दिखने वाले हैं और सॉलिड चांस विष्णु का कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं। भगवान शिव विष्णु की पूजा करते हैं तो भगवान विष्णु खुद शिव के सबसे बड़े भक्त हैं, तो बस प्रभास का वही लॉर्ड Shiva के devotee की तरह इंट्रोडक्शन होने वाला है Kannappa में, जबकि बाद में फिल्म के अंदर ही अपने असली रूप में आ जाएंगे। वैसे इन दोनों एक्ट्रेस के बीच में अपने तीसरा कैमरा कंप्लीटली मिस कर दिया था। लीजेंड मोहनलाल इन कैरेक्टर सबसे इंटरेस्टिंग फिल्म में हैं। वैसे मेरे हिसाब से भगवान ब्रह्मा के रूप में नजर आएंगे, लेकिन टीजर में इनका ट्रांसपोर्टेशन तो कुछ और ही बोल रहा है। फिल्म का मोमेंट सबसे अलग होगा। यह तीनों एक्टर अपने ओरिजिनल लोक में एक साथ त्रिमूर्ति वाले सीन में प्रेजेंट किए जाएंगे। गूसे बम्स। लेकिन यहाँ पर एक छोटी सी एडवाइस मैं ज़रूर देना चाहूँगा सुन के मेकअप को, क्योंकि 100 करोड़ दांव पर लगे हैं और पब्लिक इतनी आसानी से पैसा खर्च नहीं करती। फिर उनके लीड एक्टर्स को थोड़ा और इम्पैक्ट लाना पड़ेगा, क्योंकि कमियों के सहारे फिल्म का हाइट ज़रूर बन सकता है लेकिन पिक्चर नहीं चल सकती। Kannappa टीजर के लास्ट सीन में डायलॉग है जिसमें डायरेक्टली भगवान शिव को बुलाया गया है। कितना इंपॉर्टेंट सीन है वह कहानी वाई शिव और Kannappa के कनेक्शन प्रोजेक्ट करता है, लेकिन वहाँ पर डायलॉग डिलीवरी सीरियस कम और फनी ज़्यादा लगती है। मूड ख़राब हो गया। आप टीवी सीरियल नहीं बना रहे हो, आप टीवी सीरियल नहीं बना रहे हो, हमें ड्रामा नहीं चाहिए और ना ही कार्टून शो देखना चाहते हैं, बस रिस्पेक्टफुली कहानी को प्रेजेंट कर देना है बिना ओवर एक्टिंग या फिर लाउड डायलॉग और ओवरडेज बचकानी वीएफएक्स का। Kannappa के टीजर में सबसे बड़ा ड्रॉबैक है इमोशंस का मिसिंग हो रहा है, जबकि स्क्रीन पर खुद भगवान को उतारा उतार दिया गया है। अब मैं ज़्यादा ओवरसीज नहीं करूंगा, ट्रेलर का वेट करते हैं। Kannappa के पास मौका है, चौक लगेगा या फिर सिर्फ पैकेट वह देखना पड़ेगा। जल्दी बताओ अक्षय कुमार वर्सेस प्रभास वर्सेस मोहनलाल, जिसकी एंट्री पर सबसे ज़्यादा तालियां पीटने पर दिल किया।
तो मैंने अभी Kannappa मूवी का टीजर देखा और टीजर देखने के बाद मेरे दिमाग में पहली बात यही आई कि आखिर इस मूवी का कोई सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है तो वो है प्रभास सर और उनके अलावा अक्षय कुमार हैं। कुल मिलाकर जो भी चीज़ें मैंने इस टीजर में देखी वो क्वालिटी के मामले में बहुत ही घटिया हैं। सच कहूँ तो ये नकली लग रहा है, या फिर जिस तरह से फाइट सीक्वेंस कोरियोग्राफ किए गए हैं, इसके अलावा काली माता की मूर्ति स्थापित की गई है और लोग उसके सामने पूजा कर रहे हैं, वो बिल्कुल भी नकली लग रहा है। ऐसा लग रहा है कि हाँ एक सेट बनाया गया है और इस तरह से मूवी की शूटिंग वहाँ हो रही है। दाएँ बाएँ दाएँ या यहाँ वहाँ प्रभावित नहीं किया। मुझे वाकई इस मूवी से उम्मीदें थी। मुझे लगा कि शायद ये मूवी अच्छी निकलेगी, लेकिन मुझे लगा कि शायद अगर प्रभास सर ये मूवी करने के लिए तैयार हो जाएँ तो इस मूवी की संभावना बढ़ जाएगी। इसके बाद मुझे पता चला कि अक्षय कुमार भी ये फिल्म कर रहे हैं। तब मुझे भरोसा हो गया कि अगर दो बड़े एक्टर एक फिल्म करने के लिए राज़ी हो गए हैं तो इसका मतलब है कि फिल्म में कुछ खास होगा। लेकिन जब मैंने टीजर देखा तो उससे बहुत ही गहरे लेवल पर कसा गया है। मुझे कहीं से भी कुछ अच्छा नहीं लगा। हाँ, बस मुझे सब फिल्म का टीजर थोड़ा सा दिखने में अच्छा लगा, बाकी ओवरऑल ये बहुत ही ज़्यादा फेंक लग रहा है। किस तरह से इस फिल्म पर करोड़ों खर्चा किए गए हैं, ये बातें मुझे समझ नहीं आ रही हैं। और इसके अलावा मुझे पहले ही से ही डर था कि इस फिल्म को देखने के बाद प्रभास सर और अक्षय कुमार के फैंस नाराज़ ना होने लगे कि असल में प्रभास सर और अक्षय कुमार ऐसी फिल्में क्यों कर रहे हैं। मुझे पता है प्रभास सर ने दोस्ती आरी की है, लेकिन अक्षय कुमार क्यों कर रहे हैं। अब बहुत से लोग कहेंगे कि अक्षय कुमार पैसों के लिए कर रहे हैं, तो भाई जब कुछ भी हो सकता है, लेकिन दोस्त मुझे मज़ा नहीं आया। यार सच कहूँ तो मुझे मज़ा नहीं आया और ये कंफर्म हो गया कि भगवान सावा के किरदार में अक्षय कुमार नजर आएंगे, लेकिन प्रभास सर किस किरदार में होंगे ये अभी क्लियर नहीं है। मुझे टीजर सीरियसली बहुत ख़राब लगा और जब भी मैंने टीजर देख रहा था तो पता नहीं क्यों मुझे सिर्फ नेगेटिव चीज़ें ही नज़र आ रही थी। मुझे उम्मीद थी कि मेकर्स इस पर काम और काम करेंगे, इसके वीएफएक्स डायरेक्शन पर काम करेंगे, एडिटिंग पर काम करेंगे, क्योंकि जब तक आप क्वालिटी नहीं देंगे तब तक आप कितने भी बड़े एक्टर्स को ले आओ और उनसे अपनी फिल्म में कैमियो करवा लो, आपका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। बाकी आप लोग मुझे बताएं कि आपको इस पर क्या कहना है या आपको इस फिल्म का टीजर कैसा लगा। यह मूवी भी जुलाई और सितंबर के बीच ही रिलीज़ कर दी जाएगी। वैसे इसकी कोई एकदम सही जानकारी अभी तक तो नहीं मिली है, लेकिन जैसे ही मिल जाएगी आपको पता चल जाएगा। Kannappa एक आगामी भारतीय पौराणिक नाटक फिल्म है जो मुख्य रूप से तेलुगु में है। यह हिंदू देवता शिव के एक महान भक्त Kannappa नयनार की पोजिनी कहानी पर आधारित है। होनहार Mukesh Kumar Singh द्वारा निर्देशित Kannappa का निर्माण अनुभवी अभिनेता Mohan Babu ने अपनी प्रोडक्शन कंपनियों AVA Entertainment और 24 Frames Factory के प्रतिष्ठित बैनर के तहत किया है। Kannappa की आधिकारिक रिलीज की तारीख की घोषणा अभी बाकी है। हालाँकि इसके वर्तमान उत्पाद चरण को देखते हुए 2024 में रिलीज होने की प्रबल संभावना है। Kannappa भारतीय फिल्म संगीत की दो प्रमुख हस्तियों के बीच सहयोग से एक आकर्षक संगीतमय अनुभव का वादा करता है। मलयालम सिनेमा में अपने योगदान के लिए जाने जाने वाले प्रतिष्ठित स्टीफन देवसी और तेलुगु फिल्मों के प्रमुख संगीतकार मणि शर्मा मिलकर साउंड ट्रैक बना रहे हैं।
आगामी तेलुगु महाकाव्य फंतासी कटप्पा का टीजर शुक्रवार को जारी किया गया था। इस फिल्म को Vishnu Manchu के करियर की सबसे महत्वाकांक्षी फिल्म कहा जा सकता है। भारत में पौराणिक फिल्मों को सिनेमा देखने वाले दर्शकों के बीच बड़ी सफलता मिल रही है। ऐसे में Vishnu Manchu को भरोसा है कि Kannappa लोगों के दिलों में जगह बनाएगी। Kannappa का टीजर पूरी तरह से संपादित किया गया है ताकि दर्शकों को इसकी स्टार कास्ट के मामले में फिल्म के पैमाने की एक झलक मिल सके। फिल्म में सभी स्टार सहायक कलाकार हैं और इसमें भारत के कुछ सबसे बड़े सुपरस्टार के कैमियो भी शामिल हैं। टीजर से एक बात स्पष्ट हो जाती है, यह पूरी तरह से Kannappa की किंवदंती पर आधारित है। जो लोग नहीं जानते उनके लिए यह पौराणिक कहानी एक धनुर्धर की कहानी है जो एक दिन शिवलिंग के छिपे हुए मंदिर पर ठोकर खाता है और उसका भक्त बन जाता है। पारंपरिक उपासकों के विपरीत Kannappa को उचित अनुष्ठानों का ज्ञान नहीं था। वह वही अर्पित करता था जो वह जानता था, अपने शिकार से मांस और अपने मुँह से पानी, और जब जरूरत होती तो वह भगवान Shiva की भक्ति में अपनी आँखें भी बलिदान कर देता था। इस प्रकार वह Kannappa के रूप में प्रसिद्ध हो जाता है। हालाँकि फिल्म Kannappa किंवदंती से कुछ विचार लेती है, लेकिन एक अलग शक्ति कहानी बताती है। टीजर की शुरुआत भगवान Shiva के प्रतीक वायुलिंग के लिए युद्ध से होती है। वायुलिंग पर नियंत्रण पाने के लिए एक जनजाति दूसरे पर युद्ध करती है, लेकिन अंत में Vishnu Manchu द्वारा निभाए गए Kannappa के युद्ध कौशल से प्रभावित हो जाती हैं। प्रतिद्वंदी जनजाति वायुलिंग पर नियंत्रण पाने के अपने दृढ़ संकल्प में अडिग हैं और पूरी ताकत से हमला करती हैं। कहानी में Kannappa की आस्था को एक से अधिक तरीकों से परखा गया है। फिल्म का मुख्य आकर्षण इसके एक्शन सीक्वेंस और सुपरस्टार कैमियो हैं। हमें मलयालम सुपरस्टार मोहनलाल, बॉलीवुड स्टार अक्षय कुमार और तेलुगु सुपरस्टार प्रभास की झलक मिलती है। सभी भगवान Shiva के अवतार में नजर आते हैं।
कान फिल्म फेस्टिवल में अपने प्रतिष्ठित प्रदर्शन के बाद महाकाव्य एक्शन फिल्म Kannappa का बहुप्रतीक्षित टीजर जारी किया गया है।
फिल्म के टीजर को कुल पाँच भाषाओं में रिलीज किया गया है। दुनिया भर के दर्शकों को आखिरकार Vishnu Manchu के ड्रीम प्रोजेक्ट की एक झलक देखने को मिल गई है। Kannappa के विजुअल मंचू ने भक्त Kannappa की कहानी निभाई है। फिल्म को मुकेश द्वारा सिंह ने निर्देशित किया है। यह फिल्म एक भक्ति और बलिदान की पौराणिक कहानी को जीवंत करती है। Mohan Babu, मोहनलाल, प्रभास, अक्षय कुमार, शरद कुमार, काजल अग्रवाल सहित अन्य कलाकारों से सजी इस फिल्म के टीजर रिलीज के बाद से ही प्रशंसक फिल्म की रिलीज का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। Vishnu Manchu के ड्रीम प्रोजेक्ट Kannappa का शानदार टीजर रिलीज हो चुका है। इस फिल्म का टीजर कुल पाँच भाषाओं में रिलीज किया गया है। फिल्म में प्रभास, अक्षय कुमार, काजल अग्रवाल, मोहनलाल के अलावा कई अभिनेताओं ने अहम भूमिका निभाई है। फिल्म के टीजर में साउथ के अलावा बॉलीवुड के भी कई सितारे नजर आए हैं। फिल्म का टीजर कुल पाँच भाषाओं में जारी किया गया है, जिसमें तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ और हिंदी भाषा शामिल है। इस महाकाव्य की कहानी को अब दुनिया भर के दर्शक पाँच भाषाओं में देख सकेंगे। यह फिल्म हमारे इतिहास का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है और हमें इसे सबसे आगे लाने पर गर्व है। कुछ सालों में हमने देखा है कि कैसे स्थानीय कहानियाँ विश्व स्तर पर गूंजती हैं और Kannappa एक ऐसी कहानी है जो हमारी समृद्ध संस्कृति में निहित है। यह फिल्म हर जगह के दर्शकों से जुड़ेगी। फिल्म के निर्माण में कई दिग्गज शामिल हैं, जिनमें Hollywood cinematographer Golden Chow, action निर्देशक केचा खमकड़ी, कोरियोग्राफर प्रभुदेवा और बृंदा हैं। यह भारत में आने वाली सबसे महत्वाकांक्षी फिल्मों से एक है। फिल्म की ज़्यादातर शूटिंग न्यूजीलैंड में हुई है। फिल्म की रिलीज डेट की कोई जानकारी अभी तक सामने नहीं आई है। कुछ टाइम पहले न्यूज आई थी, साउथ में एक ऐसी फिल्म बन रही है जिसमें अक्षय कुमार और प्रभास दोनों एक साथ आने वाले हैं। सब लोग मान नहीं रहे थे क्योंकि इतने बड़े एक्टर्स मतलब उनका बजट हज़ार करोड़ पार कर जाएगा। तो आप एक जीरो कम कर लीजिए, सिर्फ सौ करोड़ में यह काम हो चुका है। इधर हम लोग बिजी हैं चंदू चैंपियन में, स्त्री टू के सीजन में, उधर साउथ को इंडस्ट्री में चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया है। उधर साउथ ने इंडस्ट्री में चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया है। चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया। बात Kannappa की हो रही है, जिसको 100 सेकंड का छोटा सा टीजर रिलीज किया गया है। टीजर से मतलब है जिसको लोग तो किसी और को ढूंढ रहे थे, मार्केटिंग की है Kannappa की टीम ने पास को रिवील कर दिया है। चारों तरफ लोग इसकी बातें कर रहे हैं। वैसे पता है आपको Kannappa टीजर चाहे कैसा हो पर कलेक्शन इसका नंबर वन रहता है। यह हड़प्पा की कहानी है जिसको दुनिया आई डोनर बोला जाता है। वह उन्होंने अपने आँखें खुद भगवान शिव को दान कर दी थी। इस तीन घंटे की मूवी में बहुत ही अच्छी कहानी है। अभी तो खाली टीजर आया है। इंटरेस्टिंग सी कहानी है और एक्चुअली में इसके बारे में काफ़ी कम लोग जानते हैं, इसलिए जब उनका टीजर आया साउथ के कंपैरिजन में नोट थिएटर्स में ज़्यादा बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कर करा जाए, इसके पीछे बहुत सॉलिड रीजन है।
कार्तिकेय टू या हनुमान, इन सभी मूवियों में इनका बजट नहीं देखते लोग, इनका ट्रॉफी काफ़ी होता है। थिएटर में हाउसफुल बोर्ड लगाने के लिए Kannappa भी उसी रास्ते पर चल सकती है। फ्यूचर में आने वाला ट्रेलर टीजर के कंपैरिजन में क्यों प्रभास और अक्षय एक साइड है, लेकिन और आप लोग सभी जानते हैं कि Kannappa का रिजल्ट इतना ज़्यादा परफेक्ट नहीं है। काफ़ी सारी गलतियाँ ढूँढने पर मिल जाएंगी, इसलिए 100 करोड़ का बजट फिल्म का बताया जा रहा है, यह बात सच है। टीजर के सीन देखकर फिल्म कुछ खास नहीं है, ऐसा लग रहा है पूरा टीजर एक गॉड में शूट किया गया है। वह बीएफ वाला आसमान पर कुछ इग्नोर हो गया है, जैसे अक्षय कुमार का ओ एम जी टू वाली याद एकदम वापस आ गई। बॉलीवुड की स्मार्ट मूवी में नाम आता है ओ एम जी टू का, लेकिन अक्षय कुमार का स्क्रीन प्रेजेंट दोबारा फील हो रहा है। लेकिन टीजर में आने वाले अगले शॉट के लिए हम लोग बिल्कुल तैयार नहीं थे। पूरे प्रभास में सिर्फ उनकी आंखें काफ़ी हैं। किसी फिल्म का हाइट क्रॉस करने के लिए Kannappa की कहानी भगवान शिव के अराउंड घूमती है और वह तो अक्षय कुमार हैं, तो फिर प्रभास फिल्म में क्या कर रहे हैं? अपनी फिल्म ट्रिनिटी मतलब त्रिमूर्ति ब्रह्मा विष्णु महेश तीनों दिखने वाले हैं और सॉलिड चांस विष्णु का कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं। भगवान शिव विष्णु की पूजा करते हैं तो भगवान विष्णु खुद शिव के सबसे बड़े भक्त हैं, तो बस प्रभास का वही लॉर्ड Shiva के devotee की तरह इंट्रोडक्शन होने वाला है Kannappa में, जबकि बाद में फिल्म के अंदर ही अपने असली रूप में आ जाएंगे। वैसे इन दोनों एक्ट्रेस के बीच में अपने तीसरा कैमरा कंप्लीटली मिस कर दिया था। लीजेंड मोहनलाल इन कैरेक्टर सबसे इंटरेस्टिंग फिल्म में हैं। वैसे मेरे हिसाब से भगवान ब्रह्मा के रूप में नजर आएंगे, लेकिन टीजर में इनका ट्रांसपोर्टेशन तो कुछ और ही बोल रहा है। फिल्म का मोमेंट सबसे अलग होगा। यह तीनों एक्टर अपने ओरिजिनल लोक में एक साथ त्रिमूर्ति वाले सीन में प्रेजेंट किए जाएंगे। गूसे बम्स। लेकिन यहाँ पर एक छोटी सी एडवाइस मैं ज़रूर देना चाहूँगा सुन के मेकअप को, क्योंकि 100 करोड़ दांव पर लगे हैं और पब्लिक इतनी आसानी से पैसा खर्च नहीं करती। फिर उनके लीड एक्टर्स को थोड़ा और इम्पैक्ट लाना पड़ेगा, क्योंकि कमियों के सहारे फिल्म का हाइट ज़रूर बन सकता है लेकिन पिक्चर नहीं चल सकती। Kannappa टीजर के लास्ट सीन में डायलॉग है जिसमें डायरेक्टली भगवान शिव को बुलाया गया है। कितना इंपॉर्टेंट सीन है वह कहानी वाई शिव और Kannappa के कनेक्शन प्रोजेक्ट करता है, लेकिन वहाँ पर डायलॉग डिलीवरी सीरियस कम और फनी ज़्यादा लगती है। मूड ख़राब हो गया। आप टीवी सीरियल नहीं बना रहे हो, आप टीवी सीरियल नहीं बना रहे हो, हमें ड्रामा नहीं चाहिए और ना ही कार्टून शो देखना चाहते हैं, बस रिस्पेक्टफुली कहानी को प्रेजेंट कर देना है।
बिना ओवर एक्टिंग या फिर लाउड डायलॉग और ओवरडेज बचकानी वीएफएक्स का Kannappa के टीजर में सबसे बड़ा ड्रॉबैक है। इमोशंस का मिसिंग हो रहा है, जबकि स्क्रीन पर खुद भगवान को उतारा उतार दिया गया है। अब मैं ज़्यादा ओवरसीज नहीं करूँगा, ट्रेलर का वेट करते हैं। Kannappa के पास मौका है, चौक लगेगा या फिर सिर्फ पैकेट वह देखना पड़ेगा। जल्दी बताओ, अक्षय कुमार वर्सेस प्रभास वर्सेस मोहनलाल, जिसकी एंट्री पर सबसे ज़्यादा तालियाँ पीटने पर दिल किया।
तो मैंने अभी Kannappa मूवी का टीजर देखा और टीजर देखने के बाद मेरे दिमाग में पहली बात यही आई कि आखिर इस मूवी का कोई सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है तो वो है प्रभास सर और उनके अलावा अक्षय कुमार हैं। कुल मिलाकर जो भी चीज़ें मैंने इस टीजर में देखी वो क्वालिटी के मामले में बहुत ही घटिया हैं। सच कहूँ तो ये नकली लग रहा है या फिर जिस तरह से फाइट सीक्वेंस कोरियोग्राफ किए गए हैं, इसके अलावा काली माता की मूर्ति स्थापित की गई है और लोग उसके सामने पूजा कर रहे हैं, वो बिल्कुल भी नकली लग रहा है। ऐसा लग रहा है कि हाँ एक सेट बनाया गया है और इस तरह से मूवी की शूटिंग वहाँ हो रही है। दाएँ बाएँ दाएँ या यहाँ वहाँ प्रभावित नहीं किया। मुझे वाकई इस मूवी से उम्मीदें थी। मुझे लगा कि शायद ये मूवी अच्छी निकलेगी, लेकिन मुझे लगा कि शायद अगर प्रभास सर ये मूवी करने के लिए तैयार हो जाएं तो इस मूवी की संभावना बढ़ जाएगी। इसके बाद मुझे पता चला कि अक्षय कुमार भी ये फिल्म कर रहे हैं। तब मुझे भरोसा हो गया कि अगर दो बड़े एक्टर एक फिल्म करने के लिए राज़ी हो गए हैं तो इसका मतलब है कि फिल्म में कुछ खास होगा। लेकिन जब मैंने टीजर देखा तो उससे बहुत ही गहरे लेवल पर कसा गया है। मुझे कहीं से भी कुछ अच्छा नहीं लगा। हाँ, बस मुझे सब फिल्म का टीजर थोड़ा सा दिखने में अच्छा लगा, बाकी ओवरऑल ये बहुत ही ज़्यादा फेंक लग रहा है। किस तरह से इस फिल्म पर करोड़ों खर्चा किए गए हैं, ये बातें मुझे समझ नहीं आ रही हैं। और इसके अलावा मुझे पहले ही से ही डर था कि इस फिल्म को देखने के बाद प्रभास सर और अक्षय कुमार के फैंस नाराज़ ना होने लगे कि असल में प्रभास सर और अक्षय कुमार ऐसी फिल्में क्यों कर रहे हैं। मुझे पता है प्रभास सर ने दोस्ती आरी की है, लेकिन अक्षय कुमार क्यों कर रहे हैं। अब बहुत से लोग कहेंगे कि अक्षय कुमार पैसों के लिए कर रहे हैं, तो भाई जब कुछ भी हो सकता है, लेकिन दोस्त मुझे मज़ा नहीं आया। यार सच कहूँ तो मुझे मज़ा नहीं आया और ये कंफर्म हो गया कि भगवान सावा के किरदार में अक्षय कुमार नजर आएंगे, लेकिन प्रभास सर किस किरदार में होंगे ये अभी क्लियर नहीं है। मुझे टीजर सीरियसली बहुत ख़राब लगा और जब भी मैंने टीजर देख रहा था तो पता नहीं क्यों मुझे सिर्फ नेगेटिव चीज़ें ही नज़र आ रही थी। मुझे उम्मीद थी कि मेकर्स इस पर काम और काम करेंगे, इसके वीएफएक्स डायरेक्शन पर काम करेंगे, एडिटिंग पर काम करेंगे, क्योंकि जब तक आप क्वालिटी नहीं देंगे तब तक आप कितने भी बड़े एक्टर्स को ले आओ और उनसे अपनी फिल्म में कैमियो करवा लो, आपका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला।
बाकी आप लोग मुझे बताएँ कि आपको इस पर क्या कहना है या आपको इस फिल्म का टीजर कैसा लगा। यह मूवी भी जुलाई और सितंबर के बीच से ही रिलीज कर दी जाएगी। वैसे इसकी कोई एकदम सही जानकारी अभी तक तो नहीं मिली है, लेकिन जैसे ही मिल जाएगी आपको पता चल जाएगा। Kannappa एक आगामी भारतीय पौराणिक नाटक फिल्म है जो मुख्य रूप से तेलुगु में है। यह हिंदू देवता शिव के एक महान भक्त Kannappa नयनार की पूजनीय कहानी पर आधारित है। होनहार Mukesh Kumar Singh द्वारा निर्देशित Kannappa का निर्माण अनुभवी अभिनेता Mohan Babu ने अपनी प्रोडक्शन कंपनियों AVA Entertainment और 24 Frames Factory के प्रतिष्ठित बैनर के तहत किया है। Kannappa की आधिकारिक रिलीज की तारीख की घोषणा अभी बाकी है। हालाँकि इसके वर्तमान उत्पाद चरण को देखते हुए 2024 में रिलीज होने की प्रबल संभावना है। Kannappa भारतीय फिल्म संगीत की दो प्रमुख हस्तियों के बीच सहयोग से एक आकर्षक संगीतमय अनुभव का वादा करता है। मलयालम सिनेमा में अपने योगदान के लिए जाने जाने वाले प्रतिष्ठित स्टीफन देवसी और तेलुगु फिल्मों के प्रमुख संगीतकार मणि शर्मा मिलकर साउंड ट्रैक बना रहे हैं।
आगामी तेलुगु महाकाव्य फंतासी कटप्पा का टीजर शुक्रवार को जारी किया गया था। इस फिल्म को Vishnu Manchu के करियर की सबसे महत्वाकांक्षी फिल्म कहा जा सकता है। भारत में पौराणिक फिल्मों को सिनेमा देखने वाले दर्शकों के बीच बड़ी सफलता मिल रही है। ऐसे में Vishnu Manchu को भरोसा है कि Kannappa लोगों के दिलों में जगह बनाएगी। Kannappa का टीजर पूरी तरह से संपादित किया गया है ताकि दर्शकों को इसकी स्टारकास्ट के मामले में फिल्म के पैमाने की एक झलक मिल सके। फिल्म में सभी स्टार सहायक कलाकार हैं और इसमें भारत के कुछ सबसे बड़े सुपरस्टार के कैमियो भी शामिल हैं। टीजर से एक बात स्पष्ट हो जाती है, यह पूरी तरह से Kannappa की किंवदंती पर आधारित है। जो लोग नहीं जानते उनके लिए यह पौराणिक कहानी एक धनुर्धर की कहानी है जो एक दिन शिवलिंग के छिपे हुए मंदिर पर ठोकर खाता है और उसका भक्त बन जाता है। पारंपरिक उपासकों के विपरीत Kannappa को उचित अनुष्ठानों का ज्ञान नहीं था। वह वही अर्पित करता था जो वह जानता था, अपने शिकार से मांस और अपने मुंह से पानी, और जब जरूरत होती तो वह भगवान शिव की भक्ति में अपनी आंखें भी बलिदान कर देता था। इस प्रकार वह Kannappa के रूप में प्रसिद्ध हो जाता है। हालाँकि फिल्म Kannappa किंवदंती से कुछ विचार लेती है, लेकिन एक अलग शक्ति कहानी बताती है। टीजर की शुरुआत भगवान शिव के प्रतीक वायुलिंग के लिए युद्ध से होती है। वायुलिंग पर नियंत्रण पाने के लिए एक जनजाति दूसरे पर युद्ध करती है, लेकिन अंत में Vishnu Manchu द्वारा निभाए गए Kannappa के युद्ध कौशल से प्रभावित हो जाती हैं। प्रतिद्वंदी जनजाति वायुलिंग पर नियंत्रण पाने के अपने दृढ़ संकल्प में अडिग हैं और पूरी ताकत से हमला करती हैं। कहानी में Kannappa की
आस्था को एक से अधिक तरीकों से परखा गया है। फिल्म का मुख्य आकर्षण इसके एक्शन सीक्वेंस और सुपरस्टार कैमियो हैं। हमें Malayalam superstar Mohanlal, Bollywood star Akshay Kumar और तेलुगु सुपरस्टार प्रभास की झलक मिलती है। सभी भगवान शिव के अवतार में नजर आते हैं। कान फिल्म फेस्टिवल में अपने प्रतिष्ठित प्रदर्शन के बाद महाकाव्य एक्शन फिल्म Kannappa का बहुप्रतीक्षित टीजर जारी किया गया है। फिल्म के टीजर को कुल पाँच भाषाओं में रिलीज किया गया है। दुनिया भर के दर्शकों को आखिरकार Vishnu Manchu के ड्रीम प्रोजेक्ट की एक झलक देखने को मिल गई है। Kannappa के विजुअल मंचू ने भक्त Kannappa की कहानी निभाई है। फिल्म को मुकेश द्वारा सिंह ने निर्देशित किया है। यह फिल्म एक भक्ति और बलिदान की पौराणिक कहानी को जीवंत करती है। Mohan Babu, मोहनलाल, प्रभास, अक्षय कुमार, शरद कुमार, काजल अग्रवाल सहित अन्य कलाकारों से सजी इस फिल्म के टीजर रिलीज के बाद से ही प्रशंसक फिल्म की रिलीज का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। Vishnu Manchu के ड्रीम प्रोजेक्ट Kannappa का शानदार टीजर रिलीज हो चुका है। इस फिल्म का टीजर कुल पाँच भाषाओं में रिलीज किया गया है। फिल्म में प्रभास, अक्षय कुमार, काजल अग्रवाल, मोहनलाल के अलावा कई अभिनेताओं ने अहम भूमिका निभाई है। फिल्म के टीजर में साउथ के अलावा बॉलीवुड के भी कई सितारे नजर आए हैं। फिल्म का टीजर कुल पाँच भाषाओं में जारी किया गया है, जिसमें तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ और हिंदी भाषा शामिल है। इस महाकाव्य की कहानी को अब दुनिया भर के दर्शक पाँच भाषाओं में देख सकेंगे। यह फिल्म हमारे इतिहास का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है और हमें इसे सबसे आगे लाने पर गर्व है। कुछ सालों में हमने देखा है कि कैसे स्थानीय कहानियाँ विश्व स्तर पर गूंजती हैं और Kannappa एक ऐसी कहानी है जो हमारी समृद्ध संस्कृति में निहित है। यह फिल्म हर जगह के दर्शकों से जुड़ेगी। फिल्म के निर्माण में कई दिग्गज शामिल हैं, जिनमें Hollywood cinematographer Golden Chow, action निर्देशक केचा खमकड़ी, कोरियोग्राफर प्रभुदेवा और बृंदा हैं। यह भारत में आने वाली सबसे महत्वाकांक्षी फिल्मों से एक है। फिल्म की ज़्यादातर शूटिंग न्यूजीलैंड में हुई है। फिल्म की रिलीज डेट की कोई जानकारी अभी तक सामने नहीं आई है। कुछ टाइम पहले न्यूज आई थी, साउथ में एक ऐसी फिल्म बन रही है जिसमें अक्षय कुमार और प्रभास दोनों एक साथ आने वाले हैं। सब लोग मान नहीं रहे थे क्योंकि इतने बड़े एक्टर्स मतलब उनका बजट हज़ार करोड़ पार कर जाएगा। तो आप एक जीरो कम कर लीजिए, सिर्फ सौ करोड़ में यह काम हो चुका है। इधर हम लोग बिजी हैं चंदू चैंपियन में, स्त्री टू के सीजन में, उधर साउथ को इंडस्ट्री में चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया है। उधर साउथ ने इंडस्ट्री में चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया है। चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया। बात Kannappa की हो रही है, जिसको 100 सेकंड का छोटा सा टीजर रिलीज किया गया है। टीजर से मतलब है जिसको लोग तो किसी और को ढूंढ रहे थे, मार्केटिंग की है Kannappa की टीम ने पास को रिवील कर दिया है। चारों तरफ लोग इसकी बातें कर रहे हैं। वैसे पता है आपको Kannappa टीजर चाहे कैसा हो पर कलेक्शन इसका नंबर वन रहता है। यह हड़प्पा की कहानी है जिसको दुनिया आई डोनर बोला जाता है। वह उन्होंने अपने आँखें खुद भगवान शिव को दान कर दी थी। इस तीन घंटे की मूवी में बहुत ही अच्छी कहानी है। अभी तो खाली टीजर आया है, इंटरेस्टिंग सी कहानी है और एक्चुअली में इसके बारे में काफ़ी कम लोग जानते हैं। इसलिए जब उनका टीजर आया साउथ के कंपैरिजन में नोट थिएटर्स में ज़्यादा बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कर करा जाए, इसके पीछे बहुत सॉलिड रीजन है। कार्तिकेय टू या हनुमान, इन सभी मूवियों में इनका बजट नहीं देखते लोग, इनका ट्रॉफी काफ़ी होता है। थिएटर में हाउसफुल बोर्ड लगाने के लिए Kannappa भी उसी रास्ते पर चल सकती है। फ्यूचर में आने वाला ट्रेलर टीजर के कंपैरिजन में क्यों प्रभास और अक्षय एक साइड है, लेकिन और आप लोग सभी जानते हैं कि Kannappa का रिजल्ट इतना ज़्यादा परफेक्ट नहीं है। काफ़ी सारी गलतियाँ ढूंढने पर मिल जाएंगी, इसलिए 100 करोड़ का बजट फिल्म का बताया जा रहा है। यह बात सच है। टीजर के सीन देखकर फिल्म कुछ खास नहीं है, ऐसा लग रहा है पूरा टीजर एक गार्ड में शूट किया गया है। वह बी एफ वाला आसमान पर कुछ इग्नोर हो गया है, जैसे अक्षय कुमार का ओ एम जी टू वाली यादें एकदम वापस आ गई। बॉलीवुड की स्मार्ट मूवी में नाम आता है ओ एम जी टू का, लेकिन अक्षय कुमार का स्क्रीन प्रेजेंट दोबारा फील हो रहा है। लेकिन टीजर में आने वाले अगले शॉट के लिए हम लोग बिल्कुल तैयार नहीं थे। पूरे प्रभास में सिर्फ उनकी आंखें काफ़ी हैं। किसी फिल्म का हाइट क्रॉस करने के लिए Kannappa की कहानी भगवान शिव के अराउंड घूमती है और वह तो अक्षय कुमार हैं, तो फिर प्रभास फिल्म में क्या कर रहे हैं? अपनी फिल्म ट्रिनिटी मतलब त्रिमूर्ति ब्रह्मा विष्णु महेश तीनों दिखने वाले हैं और सॉलिड चांस विष्णु का कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं। भगवान शिव विष्णु की पूजा करते हैं तो भगवान विष्णु खुद शिव के सबसे बड़े भक्त हैं, तो बस प्रभास का वही लॉर्ड Shiva के devotee की तरह इंट्रोडक्शन होने वाला है Kannappa में, जबकि बाद में फिल्म के अंदर ही अपने असली रूप में आ जाएंगे। वैसे इन दोनों एक्ट्रेस के बीच में अपने तीसरा कैमरा कंप्लीटली मिस कर दिया था। लीजेंड मोहनलाल इन कैरेक्टर सबसे इंटरेस्टिंग फिल्म में हैं। वैसे मेरे हिसाब से भगवान ब्रह्मा के रूप में नजर आएंगे, लेकिन टीजर में इनका ट्रांसपोर्टेशन तो कुछ और ही बोल रहा है। फिल्म का मोमेंट सबसे अलग होगा। यह तीनों एक्टर अपने ओरिजिनल लोक में एक साथ त्रिमूर्ति वाले सीन में प्रेजेंट किए जाएंगे। गूसे बम्स। लेकिन यहाँ पर एक छोटी सी एडवाइस मैं ज़रूर देना चाहूँगा सुन के मेकअप को, क्योंकि 100 करोड़ दांव पर लगे हैं और पब्लिक इतनी आसानी से पैसा खर्च नहीं करती। फिर उनके लीड एक्ट्रेस को थोड़ा और इम्पैक्ट लाना पड़ेगा, क्योंकि कमियों के सहारे फिल्म का हाइट ज़रूर बन सकता है, लेकिन पिक्चर नहीं चल सकती। Kannappa टीजर के लास्ट सीन में डायलॉग है जिसमें डायरेक्टली भगवान शिव को बुलाया गया है। कितना इंपॉर्टेंट सीन है वह कहानी वाई शिव और Kannappa के कनेक्शन प्रोजेक्ट करता है, लेकिन वहाँ पर डायलॉग डिलीवरी सीरियस कम और फनी ज़्यादा लगती है। मूड ख़राब हो गया। आप टीवी सीरियल नहीं बना रहे हो, आप टीवी सीरियल नहीं बना रहे हो, हमें ड्रामा नहीं चाहिए और ना ही कार्टून शो देखना चाहते हैं, बस रिस्पेक्टफुली कहानी को प्रेजेंट कर देना है। बिना ओवर एक्टिंग या फिर लाउड डायलॉग और ओवरडेज बचकानी वीएफएक्स का Kannappa के टीजर में सबसे बड़ा ड्रॉबैक है। इमोशंस का मिसिंग हो रहा है, जबकि स्क्रीन पर खुद भगवान को उतारा, उतार दिया गया है। अब मैं ज़्यादा ओवरसीज नहीं करूँगा, ट्रेलर का वेट करते हैं। Kannappa के पास मौका है, चौक लगेगा या फिर सिर्फ पैकेट वह देखना पड़ेगा। जल्दी बताओ, अक्षय कुमार वर्सेस प्रभास वर्सेस मोहनलाल, जिसकी एंट्री पर सबसे ज़्यादा तालियाँ पीटने पर दिल किया।
तो मैंने अभी Kannappa मूवी का टीजर देखा और टीजर देखने के बाद मेरे दिमाग में पहली बात यही आई कि आखिर इस मूवी का कोई सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है तो वो है प्रभास सर और उनके अलावा अक्षय कुमार हैं। कुल मिलाकर जो भी चीज़ें मैंने इस टीजर में देखी वो क्वालिटी के मामले में बहुत ही घटिया हैं। सच कहूँ तो ये नकली लग रहा है या फिर जिस तरह से फाइट सीक्वेंस कोरियोग्राफ किए गए हैं, इसके अलावा काली माता की मूर्ति स्थापित की गई है और लोग उसके सामने पूजा कर रहे हैं, वो बिल्कुल भी नकली लग रहा है। ऐसा लग रहा है कि हाँ एक सेट बनाया गया है और इस तरह से मूवी की शूटिंग वहाँ हो रही है। दाएँ बाएँ दाएँ या यहाँ वहाँ प्रभावित नहीं किया। मुझे वाकई इस मूवी से उम्मीदें थी। मुझे लगा कि शायद ये मूवी अच्छी निकलेगी, लेकिन मुझे लगा कि शायद अगर प्रभास सर ये मूवी करने के लिए तैयार हो जाएं तो इस मूवी की संभावना बढ़ जाएगी। इसके बाद मुझे पता चला कि अक्षय कुमार भी ये फिल्म कर रहे हैं। तब मुझे भरोसा हो गया कि अगर दो बड़े एक्टर एक फिल्म करने के लिए राज़ी हो गए हैं तो इसका मतलब है कि फिल्म में कुछ खास होगा। लेकिन जब मैंने टीजर देखा तो उससे बहुत ही गहरे लेवल पर कसा गया है। मुझे कहीं से भी कुछ अच्छा नहीं लगा। हाँ, बस मुझे सब फिल्म का टीजर थोड़ा सा दिखने में अच्छा लगा, बाकी ओवरऑल ये बहुत ही ज़्यादा फेंक लग रहा है। किस तरह से इस फिल्म पर करोड़ों खर्चा किए गए हैं, ये बातें मुझे समझ नहीं आ रही हैं। और इसके अलावा मुझे पहले ही से ही डर था कि इस फिल्म को देखने के बाद प्रभास सर और अक्षय कुमार के फैंस नाराज़ ना होने लगे कि असल में प्रभास सर और अक्षय कुमार ऐसी फिल्में क्यों कर रहे हैं। मुझे पता है प्रभास सर ने दोस्ती आरी की है, लेकिन अक्षय कुमार क्यों कर रहे हैं। अब बहुत से लोग कहेंगे कि अक्षय कुमार पैसों के लिए कर रहे हैं, तो भाई जब कुछ भी हो सकता है, लेकिन दोस्त मुझे मज़ा नहीं आया। यार सच कहूँ तो मुझे मज़ा नहीं आया और ये कंफर्म हो गया कि भगवान सावा के किरदार में अक्षय कुमार नजर आएंगे, लेकिन प्रभास सर किस किरदार में होंगे ये अभी क्लियर नहीं है। मुझे टीजर सीरियसली बहुत ख़राब लगा और जब भी मैंने टीजर देख रहा था तो पता नहीं क्यों मुझे सिर्फ नेगेटिव चीज़ें ही नज़र आ रही थी। मुझे उम्मीद थी कि मेकर्स इस पर काम और काम करेंगे, इसके वीएफएक्स डायरेक्शन पर काम करेंगे, एडिटिंग पर काम करेंगे, क्योंकि जब तक आप क्वालिटी नहीं देंगे तब तक आप कितने भी बड़े एक्टर्स को ले आओ और उनसे अपनी फिल्म में कैमियो करवा लो, आपका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला।
बाकी आप लोग मुझे बताएँ कि आपको इस पर क्या कहना है या आपको इस फिल्म का टीजर कैसा लगा। यह मूवी भी जुलाई और सितंबर के बीच ही रिलीज कर दी जाएगी। वैसे इसकी कोई एकदम सही जानकारी अभी तक तो नहीं मिली है, लेकिन जैसे ही मिल जाएगी आपको पता चल जाएगा। Kannappa एक आगामी भारतीय पौराणिक नाटक फिल्म है जो मुख्य रूप से तेलुगु में है। यह हिंदू देवता शिव के एक महान भक्त Kannappa नयनार की पूजनीय कहानी पर आधारित है। होनहार Mukesh Kumar Singh द्वारा निर्देशित Kannappa का निर्माण अनुभवी अभिनेता Mohan Babu ने अपनी प्रोडक्शन कंपनियों AVA Entertainment और 24 Frames Factory के प्रतिष्ठित बैनर के तहत किया है। Kannappa की आधिकारिक रिलीज की तारीख की घोषणा अभी बाकी है। हालाँकि इसके वर्तमान उत्पाद चरण को देखते हुए 2024 में रिलीज होने की प्रबल संभावना है। Kannappa भारतीय फिल्म संगीत की दो प्रमुख हस्तियों के बीच सहयोग से एक आकर्षक संगीतमय अनुभव का वादा करता है। मलयालम सिनेमा में अपने योगदान के लिए जाने जाने वाले प्रतिष्ठित स्टीफन देवसी और तेलुगु फिल्मों के प्रमुख संगीतकार मणि शर्मा मिलकर साउंड ट्रैक बना रहे हैं।
आगामी तेलुगु महाकाव्य फंतासी कटप्पा का टीजर शुक्रवार को जारी किया गया था। इस फिल्म को Vishnu Manchu के करियर की सबसे महत्वाकांक्षी फिल्म कहा जा सकता है। भारत में पौराणिक फिल्मों को सिनेमा देखने वाले दर्शकों के बीच बड़ी सफलता मिल रही है। ऐसे में Vishnu Manchu को भरोसा है कि Kannappa लोगों के दिलों में जगह बनाएगी। Kannappa का टीजर पूरी तरह से संपादित किया गया है ताकि दर्शकों को इसकी स्टारकास्ट के मामले में फिल्म के पैमाने की एक झलक मिल सके। फिल्म में सभी स्टार सहायक कलाकार हैं और इसमें भारत के कुछ सबसे बड़े सुपरस्टार के कैमियो भी शामिल हैं। टीजर से एक बात स्पष्ट हो जाती है, यह पूरी तरह से Kannappa की किंवदंती पर आधारित है। जो लोग नहीं जानते उनके लिए यह पौराणिक कहानी एक धनुर्धर की कहानी है जो एक दिन शिवलिंग के छिपे हुए मंदिर पर ठोकर खाता है और उसका भक्त बन जाता है। पारंपरिक उपासकों के विपरीत Kannappa को उचित अनुष्ठानों का ज्ञान नहीं था। वह वही अर्पित करता था जो वह जानता था, अपने शिकार से मांस और अपने मुंह से पानी, और जब जरूरत होती तो वह भगवान शिव की भक्ति में अपनी आंखें भी बलिदान कर देता था। इस प्रकार वह Kannappa के रूप में प्रसिद्ध हो जाता है। हालाँकि फिल्म Kannappa किंवदंती से कुछ विचार लेती है, लेकिन एक अलग शक्ति कहानी बताती है। टीजर की शुरुआत भगवान शिव के प्रतीक वायुलिंग के लिए युद्ध से होती है। वायुलिंग पर नियंत्रण पाने के लिए एक जनजाति दूसरे पर युद्ध करती है, लेकिन अंत में Vishnu Manchu द्वारा निभाए गए Kannappa के युद्ध कौशल से प्रभावित हो जाती हैं। प्रतिद्वंदी जनजाति वायुलिंग पर नियंत्रण पाने के अपने दृढ़ संकल्प में अडिग हैं और पूरी ताकत से हमला करती हैं। कहानी में Kannappa की आस्था को एक से अधिक तरीकों से परखा गया है। फिल्म का मुख्य आकर्षण इसके एक्शन सीक्वेंस और सुपरस्टार कैमियो हैं। हमें Malayalam superstar Mohanlal, Bollywood star Akshay Kumar और तेलुगु सुपरस्टार प्रभास की झलक मिलती है। सभी भगवान शिव के अवतार में नजर आते हैं। कान फिल्म फेस्टिवल में अपने प्रतिष्ठित प्रदर्शन के बाद महाकाव्य एक्शन फिल्म Kannappa का बहुप्रतीक्षित टीजर जारी किया गया है। फिल्म के टीजर को कुल पाँच भाषाओं में रिलीज किया गया है। दुनिया भर के दर्शकों को आखिरकार Vishnu Manchu के ड्रीम प्रोजेक्ट की एक झलक देखने को मिल गई है। Kannappa के विजुअल मंचू ने भक्त Kannappa की कहानी निभाई है। फिल्म को मुकेश द्वारा सिंह ने निर्देशित किया है। यह फिल्म एक भक्ति और बलिदान की पौराणिक कहानी को जीवंत करती है। Mohan Babu, मोहनलाल, प्रभास, अक्षय कुमार, शरद कुमार, काजल अग्रवाल सहित अन्य कलाकारों से सजी इस फिल्म के टीजर रिलीज के बाद से ही प्रशंसक फिल्म की रिलीज का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। Vishnu Manchu के ड्रीम प्रोजेक्ट Kannappa का शानदार टीजर रिलीज हो चुका है। इस फिल्म का टीजर कुल पाँच भाषाओं में रिलीज किया गया है। फिल्म में प्रभास, अक्षय कुमार, काजल अग्रवाल, मोहनलाल के अलावा कई अभिनेताओं ने अहम भूमिका निभाई है। फिल्म के टीजर में साउथ के अलावा बॉलीवुड के भी कई सितारे नजर आए हैं। फिल्म का टीजर कुल पाँच भाषाओं में जारी किया गया है, जिसमें तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ और हिंदी भाषा शामिल है। इस महाकाव्य की कहानी को अब दुनिया भर के दर्शक पाँच भाषाओं में देख सकेंगे। यह फिल्म हमारे इतिहास का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है और हमें इसे सबसे आगे लाने पर गर्व है। कुछ सालों में हमने देखा है कि कैसे स्थानीय कहानियाँ विश्व स्तर पर गूंजती हैं और Kannappa एक ऐसी कहानी है जो हमारी समृद्ध संस्कृति में निहित है। यह फिल्म हर जगह के दर्शकों से जुड़ेगी। फिल्म के निर्माण में कई दिग्गज शामिल हैं, जिनमें Hollywood cinematographer Golden Chow, action निर्देशक केचा खमकड़ी, कोरियोग्राफर प्रभुदेवा और बृंदा हैं। यह भारत में आने वाली सबसे महत्वाकांक्षी फिल्मों से एक है। फिल्म की ज़्यादातर शूटिंग न्यूजीलैंड में हुई है। फिल्म की रिलीज डेट की कोई जानकारी अभी तक सामने नहीं आई है। कुछ टाइम पहले न्यूज आई थी, साउथ में एक ऐसी फिल्म बन रही है जिसमें अक्षय कुमार और प्रभास दोनों एक साथ आने वाले हैं। सब लोग मान नहीं रहे थे क्योंकि इतने बड़े एक्टर्स मतलब उनका बजट हज़ार करोड़ पार कर जाएगा। तो आप एक जीरो कम कर लीजिए, सिर्फ सौ करोड़ में यह काम हो चुका है। इधर हम लोग बिजी हैं चंदू चैंपियन में, स्त्री टू के सीजन में, उधर साउथ को इंडस्ट्री में चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया है। उधर साउथ ने इंडस्ट्री में चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया है। चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया। बात Kannappa की हो रही है, जिसको 100 सेकंड का छोटा सा टीजर रिलीज किया गया है। टीजर से मतलब है जिसको लोग तो किसी और को ढूंढ रहे थे, मार्केटिंग की है Kannappa की टीम ने पास को रिवील कर दिया है। चारों तरफ लोग इसकी बातें कर रहे हैं। वैसे पता है आपको Kannappa टीजर चाहे कैसा हो पर कलेक्शन इसका नंबर वन रहता है। यह हड़प्पा की कहानी है, जिसको दुनिया आई डोनर बोला जाता है। वह उन्होंने अपने आँखें खुद भगवान शिव को दान कर दी थी। इस तीन घंटे की मूवी में बहुत ही अच्छी कहानी है। अभी तो खाली टीजर आया है। इंटरेस्टिंग सी कहानी है और एक्चुअली में इसके बारे में काफ़ी कम लोग जानते हैं। इसलिए जब उनका टीजर आया साउथ के कंपैरिजन में नोट थिएटर्स में ज़्यादा बॉक्स ऑफ़िस कलेक्शन कर, करा जाए, इसके पीछे बहुत सॉलिड रीजन है। कार्तिकेय टू या हनुमान इन सभी मूवियों में इनका बजट नहीं देखते लोग, इनका ट्रॉफी काफ़ी होता है। थिएटर में हाउसफुल बोर्ड लगाने के लिए Kannappa भी उसी रास्ते पर चल सकती है। फ्यूचर में आने वाला ट्रेलर टीजर के कंपैरिजन में क्यों प्रभास और अक्षय एक साइड है, लेकिन और आप लोग सभी जानते हैं कि Kannappa का रिजल्ट इतना ज़्यादा परफेक्ट नहीं है। काफ़ी सारी गलतियाँ ढूँढने पर मिल जाएँगी, इसलिए सौ करोड़ का बजट फ़िल्म का बताया जा रहा है, यह बात सच है। टीजर के सीन देखकर फ़िल्म कुछ खास नहीं है, ऐसा लग रहा है पूरा टीजर एक गार्ड में शूट किया गया है। वह बी एफ़ वाला आसमान पर कुछ इग्नोर हो गया है, जैसे अक्षय कुमार का ओ एम जी टू वाली यादें एकदम वापस आ गई। बॉलीवुड की स्मार्ट मूवी में नाम आता है ओ एम जी टू का, लेकिन अक्षय कुमार का स्क्रीन प्रेजेंट दोबारा फील हो रहा है। लेकिन टीजर में आने वाले अगले शॉट के लिए हम लोग बिल्कुल तैयार नहीं थे। पूरे प्रभास में सिर्फ उनकी आँखें काफ़ी हैं। किसी फ़िल्म का हाइट क्रॉस करने के लिए Kannappa की कहानी भगवान शिव के अराउंड घूमती है और वह तो अक्षय कुमार हैं, तो फिर प्रभास फ़िल्म में क्या कर रहे हैं? अपनी फ़िल्म ट्रिनिटी मतलब त्रिमूर्ति ब्रह्मा विष्णु महेश तीनों दिखने वाले हैं और सॉलिड चांस विष्णु का कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं। भगवान शिव विष्णु की पूजा करते हैं तो भगवान विष्णु खुद शिव के सबसे बड़े भक्त हैं, तो बस प्रभास का वही लॉर्ड Shiva के devotee की तरह इंट्रोडक्शन होने वाला है Kannappa में, जबकि बाद में फ़िल्म के अंदर ही अपने असली रूप में आ जाएँगे। वैसे इन दोनों एक्ट्रेस के बीच में अपने तीसरा कैमरा कंप्लीटली मिस कर दिया था। लीजेंड मोहनलाल इन कैरेक्टर सबसे इंटरेस्टिंग फ़िल्म में हैं। वैसे मेरे हिसाब से भगवान ब्रह्मा के रूप में नजर आएँगे, लेकिन टीजर में इनका ट्रांसपोर्टेशन तो कुछ और ही बोल रहा है। फ़िल्म का मोमेंट सबसे अलग होगा। यह तीनों एक्टर अपने ओरिजिनल लोक में एक साथ त्रिमूर्ति वाले सीन में प्रेजेंट किए जाएँगे। गूसे बम्स। लेकिन यहाँ पर एक छोटी सी एडवाइस मैं ज़रूर देना चाहूँगा सुन के मेकअप को, क्योंकि सौ करोड़ दांव पर लगे हैं और पब्लिक इतनी आसानी से पैसा खर्च नहीं करती। फिर उनके लीड एक्टर्स को थोड़ा और इम्पैक्ट लाना पड़ेगा, क्योंकि कमियों के सहारे फ़िल्म का हाइट ज़रूर बन सकता है लेकिन पिक्चर नहीं चल सकती। Kannappa टीजर के लास्ट सीन में डायलॉग है जिसमें डायरेक्टली भगवान शिव को बुलाया गया है। कितना इंपॉर्टेंट सीन है वह कहानी वाई शिव और Kannappa के कनेक्शन प्रोजेक्ट करता है, लेकिन वहाँ पर डायलॉग डिलीवरी सीरियस कम और फनी ज़्यादा लगती है। मूड ख़राब हो गया।
आप टीवी सीरियल नहीं बना रहे हो, आप टीवी सीरियल नहीं बना रहे हो, हमें ड्रामा नहीं चाहिए और ना ही कार्टून शो देखना चाहते हैं, बस रिस्पेक्टफुली कहानी को प्रेजेंट कर देना है। बिना ओवर एक्टिंग या फिर लाउड डायलॉग और ओवरडेज बचकानी वीएफएक्स का Kannappa के टीजर में सबसे बड़ा ड्रॉबैक है। इमोशंस का मिसिंग हो रहा है, जबकि स्क्रीन पर खुद भगवान को उतारा उतार दिया गया है। अब मैं ज़्यादा ओवरसीज नहीं करूँगा, ट्रेलर का वेट करते हैं। Kannappa के पास मौका है, चौक लगेगा या फिर सिर्फ पैकेट वह देखना पड़ेगा। जल्दी बताओ अक्षय कुमार वर्सेस प्रभास वर्सेस मोहनलाल, जिसकी एंट्री पर सबसे ज़्यादा तालियाँ पीटने पर दिल किया।
तो मैंने अभी Kannappa मूवी का टीजर देखा और टीजर देखने के बाद मेरे दिमाग में पहली बात यही आई कि आखिर इस मूवी का कोई सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है तो वो है प्रभास सर और उनके अलावा अक्षय कुमार हैं। कुल मिलाकर जो भी चीज़ें मैंने इस टीजर में देखी वो क्वालिटी के मामले में बहुत ही घटिया हैं। सच कहूँ तो ये नकली लग रहा है या फिर जिस तरह से फाइट सीक्वेंस कोरियोग्राफ किए गए हैं, इसके अलावा काली माता की मूर्ति स्थापित की गई है और लोग उसके सामने पूजा कर रहे हैं, वो बिल्कुल भी नकली लग रहा है। ऐसा लग रहा है कि हाँ एक सेट बनाया गया है और इस तरह से मूवी की शूटिंग वहाँ हो रही है। दाएँ बाएँ दाएँ या यहाँ वहाँ प्रभावित नहीं किया। मुझे वाकई इस मूवी से उम्मीदें थी। मुझे लगा कि शायद ये मूवी अच्छी निकलेगी, लेकिन मुझे लगा कि शायद अगर प्रभास सर ये मूवी करने के लिए तैयार हो जाएं तो इस मूवी की संभावना बढ़ जाएगी। इसके बाद मुझे पता चला कि अक्षय कुमार भी ये फिल्म कर रहे हैं। तब मुझे भरोसा हो गया कि अगर दो बड़े एक्टर एक फिल्म करने के लिए राज़ी हो गए हैं तो इसका मतलब है कि फिल्म में कुछ खास होगा। लेकिन जब मैंने टीजर देखा तो उससे बहुत ही गहरे लेवल पर कसा गया है। मुझे कहीं से भी कुछ अच्छा नहीं लगा। हाँ, बस मुझे सब फिल्म का टीजर थोड़ा सा दिखने में अच्छा लगा, बाकी ओवरऑल ये बहुत ही ज़्यादा फेंक लग रहा है। किस तरह से इस फिल्म पर करोड़ों खर्चा किए गए हैं ये बातें मुझे समझ नहीं आ रही हैं। और इसके अलावा मुझे पहले ही से ही डर था कि इस फिल्म को देखने के बाद प्रभास सर और अक्षय कुमार के फैंस नाराज़ ना होने लगे कि असल में प्रभास सर और अक्षय कुमार ऐसी फिल्में क्यों कर रहे हैं। मुझे पता है प्रभास सर ने दोस्ती आरी की है, लेकिन अक्षय कुमार क्यों कर रहे हैं। अब बहुत से लोग कहेंगे कि अक्षय कुमार पैसों के लिए कर रहे हैं, तो भाई जब कुछ भी हो सकता है, लेकिन दोस्त मुझे मज़ा नहीं आया। यार सच कहूँ तो मुझे मज़ा नहीं आया और ये कंफर्म हो गया कि भगवान सावा के किरदार में अक्षय कुमार नजर आएंगे, लेकिन प्रभास सर किस किरदार में होंगे ये अभी क्लियर नहीं है। मुझे टीजर सीरियसली बहुत ख़राब लगा और जब भी मैंने टीजर देख रहा था तो पता नहीं क्यों मुझे सिर्फ नेगेटिव चीज़ें ही नज़र आ रही थी। मुझे उम्मीद थी कि मेकर्स इस पर काम और काम करेंगे, इसके वीएफएक्स डायरेक्शन पर काम करेंगे, एडिटिंग पर काम करेंगे, क्योंकि जब तक आप क्वालिटी नहीं देंगे तब तक आप कितने भी बड़े एक्टर्स को ले आओ और उनसे अपनी फिल्म में कैमियो करवा लो, आपका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला।
बाकी आप लोग मुझे बताएँ कि आपको इस पर क्या कहना है या आपको इस फिल्म का टीजर कैसा लगा। यह मूवी भी जुलाई और सितंबर के बीच ही रिलीज कर दी जाएगी। वैसे इसकी कोई एकदम सही जानकारी अभी तक तो नहीं मिली है, लेकिन जैसे ही मिल जाएगी आपको पता चल जाएगा। Kannappa एक आगामी भारतीय पौराणिक नाटक फिल्म है जो मुख्य रूप से तेलुगु में है। यह हिंदू देवता शिव के एक महान भक्त Kannappa नयनार की पूजनीय कहानी पर आधारित है। होनहार Mukesh Kumar Singh द्वारा निर्देशित Kannappa का निर्माण अनुभवी अभिनेता Mohan Babu ने अपनी प्रोडक्शन कंपनियों AVA Entertainment और 24 Frames Factory के प्रतिष्ठित बैनर के तहत किया है। Kannappa की आधिकारिक रिलीज की तारीख की घोषणा अभी बाकी है। हालाँकि इसके वर्तमान उत्पाद चरण को देखते हुए 2024 में रिलीज होने की प्रबल संभावना है। Kannappa भारतीय फिल्म संगीत की दो प्रमुख हस्तियों के बीच सहयोग से एक आकर्षक संगीतमय अनुभव का वादा करता है। मलयालम सिनेमा में अपने योगदान के लिए जाने जाने वाले प्रतिष्ठित स्टीफन देवसी और तेलुगु फिल्मों के प्रमुख संगीतकार मणि शर्मा मिलकर साउंड ट्रैक बना रहे हैं।
आगामी तेलुगु महाकाव्य फंतासी कटप्पा का टीजर शुक्रवार को जारी किया गया था। इस फिल्म को Vishnu Manchu के करियर की सबसे महत्वाकांक्षी फिल्म कहा जा सकता है। भारत में पौराणिक फिल्मों को सिनेमा देखने वाले दर्शकों के बीच बड़ी सफलता मिल रही है। ऐसे में Vishnu Manchu को भरोसा है कि Kannappa लोगों के दिलों में जगह बनाएगी। Kannappa का टीजर पूरी तरह से संपादित किया गया है ताकि दर्शकों को इसकी स्टार कास्ट के मामले में फिल्म के पैमाने की एक झलक मिल सके। फिल्म में सभी स्टार सहायक कलाकार हैं और इसमें भारत के कुछ सबसे बड़े सुपरस्टार के कैमियो भी शामिल हैं। टीजर से एक बात स्पष्ट हो जाती है, यह पूरी तरह से Kannappa की किंवदंती पर आधारित है। जो लोग नहीं जानते उनके लिए यह पौराणिक कहानी एक धनुर्धर की कहानी है जो एक दिन शिवलिंग के छिपे हुए मंदिर पर ठोकर खाता है और उसका भक्त बन जाता है। पारंपरिक उपासकों के विपरीत Kannappa को उचित अनुष्ठानों का ज्ञान नहीं था। वह वही अर्पित करता था जो वह जानता था, अपने शिकार से मांस और अपने मुंह से पानी, और जब जरूरत होती तो वह भगवान शिव की भक्ति में अपनी आंखें भी बलिदान कर देता था। इस प्रकार वह Kannappa के रूप में प्रसिद्ध हो जाता है। हालाँकि फिल्म Kannappa किंवदंती से कुछ विचार लेती है, लेकिन एक अलग शक्ति कहानी बताती है। टीजर की शुरुआत भगवान शिव के प्रतीक वायुलिंग के लिए युद्ध से होती है। वायुलिंग पर नियंत्रण पाने के लिए एक जनजाति दूसरे पर युद्ध करती है, लेकिन अंत में Vishnu Manchu द्वारा निभाए गए Kannappa के युद्ध कौशल से प्रभावित हो जाती हैं। प्रतिद्वंदी जनजाति वायुलिंग पर नियंत्रण पाने के अपने दृढ़ संकल्प में अडिग हैं और पूरी ताकत से हमला करती हैं। कहानी में Kannappa की आस्था को एक से अधिक तरीकों से परखा गया है। फिल्म का मुख्य आकर्षण इसके एक्शन सीक्वेंस और सुपरस्टार कैमियो हैं। हमें मलयालम सुपरस्टार मोहनलाल, बॉलीवुड स्टार अक्षय कुमार और तेलुगु सुपरस्टार प्रभास की झलक मिलती है। सभी भगवान शिव के अवतार में नजर आते हैं। कान फिल्म फेस्टिवल में अपने प्रतिष्ठित प्रदर्शन के बाद महाकाव्य एक्शन फिल्म Kannappa का बहुप्रतीक्षित टीजर जारी किया गया है। फिल्म के टीजर को कुल पाँच भाषाओं में रिलीज किया गया है। दुनिया भर के दर्शकों को आखिरकार Vishnu Manchu के ड्रीम प्रोजेक्ट की एक झलक देखने को मिल गई है। Kannappa के विजुअल मंचू ने भक्त Kannappa की कहानी निभाई है। फिल्म को Mukesh Kumar Singh ने निर्देशित किया है। यह फिल्म एक भक्ति और बलिदान की पौराणिक कहानी को जीवंत करती है। Mohan Babu, मोहनलाल, प्रभास, अक्षय कुमार, शरद कुमार, काजल अग्रवाल सहित अन्य कलाकारों से सजी इस फिल्म के टीजर रिलीज के बाद से ही प्रशंसक फिल्म की रिलीज का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। Vishnu Manchu के ड्रीम प्रोजेक्ट Kannappa का शानदार टीजर रिलीज हो चुका है। इस फिल्म का टीजर कुल पाँच भाषाओं में रिलीज किया गया है। फिल्म में प्रभास, अक्षय कुमार, काजल अग्रवाल, मोहनलाल के अलावा कई अभिनेताओं ने अहम भूमिका निभाई है। फिल्म के टीजर में साउथ के अलावा बॉलीवुड के भी कई सितारे नजर आए हैं। फिल्म का टीजर कुल पाँच भाषाओं में जारी किया गया है, जिसमें तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ और हिंदी भाषा शामिल है। इस महाकाव्य की कहानी को अब दुनिया भर के दर्शक पाँच भाषाओं में देख सकेंगे। यह फिल्म हमारे इतिहास का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है और हमें इसे सबसे आगे लाने पर गर्व है। कुछ सालों में हमने देखा है कि कैसे स्थानीय कहानियाँ विश्व स्तर पर गूंजती हैं और Kannappa एक ऐसी कहानी है जो हमारी समृद्ध संस्कृति में निहित है। यह फिल्म हर जगह के दर्शकों से जुड़ेगी। फिल्म के निर्माण में कई दिग्गज शामिल हैं, जिनमें Hollywood cinematographer Golden Chow, action निर्देशक केचा खमकड़ी, कोरियोग्राफर प्रभुदेवा और बृंदा हैं। यह भारत में आने वाली सबसे महत्वाकांक्षी फिल्मों से एक है। फिल्म की ज़्यादातर शूटिंग न्यूजीलैंड में हुई है। फिल्म की रिलीज डेट की कोई जानकारी अभी तक सामने नहीं आई है। कुछ टाइम पहले न्यूज आई थी, साउथ में एक ऐसी फिल्म बन रही है जिसमें अक्षय कुमार और प्रभास दोनों एक साथ आने वाले हैं। सब लोग मान नहीं रहे थे क्योंकि इतने बड़े एक्टर्स मतलब उनका बजट हज़ार करोड़ पार कर जाएगा। तो आप एक जीरो कम कर लीजिए, सिर्फ सौ करोड़ में यह काम हो चुका है। इधर हम लोग बिजी हैं चंदू चैंपियन में, स्त्री टू के सीजन में, उधर साउथ को इंडस्ट्री में चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया है। उधर साउथ ने इंडस्ट्री में चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया है। चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया। बात Kannappa की हो रही है, जिसको 100 सेकंड का छोटा सा टीजर रिलीज किया गया है। टीजर से मतलब है जिसको लोग तो किसी और को ढूंढ रहे थे, मार्केटिंग की है Kannappa की टीम ने पास को रिवील कर दिया है। चारों तरफ लोग इसकी बातें कर रहे हैं। वैसे पता है आपको Kannappa टीजर चाहे कैसा हो पर कलेक्शन इसका नंबर वन रहता है। यह हड़प्पा की कहानी है जिसको दुनिया आई डोनर बोला जाता है। वह उन्होंने अपने आँखें खुद भगवान शिव को दान कर दी थी। इस तीन घंटे की मूवी में बहुत ही अच्छी कहानी है। अभी तो खाली टीजर आया है, इंटरेस्टिंग सी कहानी है और एक्चुअली में इसके बारे में काफ़ी कम लोग जानते हैं। इसलिए जब उनका टीजर आया साउथ के कंपैरिजन में नोट थिएटर्स में ज़्यादा बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कर करा जाए, इसके पीछे बहुत सॉलिड रीजन है। कार्तिकेय टू या हनुमान, इन सभी मूवियों में इनका बजट नहीं देखते लोग, इनका ट्रॉफी काफ़ी होता है। थिएटर में हाउसफुल बोर्ड लगाने के लिए Kannappa भी उसी रास्ते पर चल सकती है। फ्यूचर में आने वाला ट्रेलर टीजर के कंपैरिजन में क्यों प्रभास और अक्षय एक साइड है, लेकिन और आप लोग सभी जानते हैं कि Kannappa का रिजल्ट इतना ज़्यादा परफेक्ट नहीं है। काफ़ी सारी गलतियां ढूंढने पर मिल जाएंगी, इसलिए 100 करोड़ का बजट फिल्म का बताया जा रहा है। यह बात सच है। टीजर के सीन देखकर फिल्म कुछ खास नहीं है, ऐसा लग रहा है पूरा टीजर एक गार्ड में शूट किया गया है। वह बी एफ वाला आसमान पर कुछ इग्नोर हो गया है, जैसे अक्षय कुमार का ओ एम जी टू वाली याद एकदम वापस आ गई। बॉलीवुड की स्मार्ट मूवी में नाम आता है ओ एम जी टू का, लेकिन अक्षय कुमार का स्क्रीन प्रेजेंट दोबारा फील हो रहा है। लेकिन टीजर में आने वाले अगले शॉट के लिए हम लोग बिल्कुल तैयार नहीं थे। पूरे प्रभास में सिर्फ उनकी आंखें काफ़ी हैं। किसी फिल्म का हाइट क्रॉस करने के लिए Kannappa की कहानी भगवान शिव के अराउंड घूमती है और वह तो अक्षय कुमार हैं, तो फिर प्रभास फिल्म में क्या कर रहे हैं? अपनी फिल्म ट्रिनिटी मतलब त्रिमूर्ति ब्रह्मा विष्णु महेश तीनों दिखने वाले हैं और सॉलिड चांस विष्णु का कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं। भगवान शिव विष्णु की पूजा करते हैं तो भगवान विष्णु खुद शिव के सबसे बड़े भक्त हैं, तो बस प्रभास का वही लॉर्ड Shiva के devotee की तरह इंट्रोडक्शन होने वाला है Kannappa में, जबकि बाद में फिल्म के अंदर ही अपने असली रूप में आ जाएंगे। वैसे इन दोनों एक्ट्रेस के बीच में अपने तीसरा कैमरा कंप्लीटली मिस कर दिया था। लीजेंड मोहनलाल इन कैरेक्टर सबसे इंटरेस्टिंग फिल्म में हैं। वैसे मेरे हिसाब से भगवान ब्रह्मा के रूप में नजर आएंगे, लेकिन टीजर में इनका ट्रांसपोर्टेशन तो कुछ और ही बोल रहा है। फिल्म का मोमेंट सबसे अलग होगा। यह तीनों एक्टर अपने ओरिजिनल लोक में एक साथ त्रिमूर्ति वाले सीन में प्रेजेंट किए जाएंगे। गूसे बम्स। लेकिन यहाँ पर एक छोटी सी एडवाइस मैं ज़रूर देना चाहूँगा सुन के मेकअप को, क्योंकि 100 करोड़ दांव पर लगे हैं और पब्लिक इतनी आसानी से पैसा खर्च नहीं करती। फिर उनके लीड एक्ट्रेस को थोड़ा और इम्पैक्ट लाना पड़ेगा, क्योंकि कमियों के सहारे फिल्म का हाइट ज़रूर बन सकता है लेकिन पिक्चर नहीं चल सकती। Kannappa टीजर के लास्ट सीन में डायलॉग है जिसमें डायरेक्टली भगवान शिव को बुलाया गया है। कितना इंपॉर्टेंट सीन है वह कहानी वाई शिव और Kannappa के कनेक्शन प्रोजेक्ट करता है, लेकिन वहाँ पर डायलॉग डिलीवरी सीरियस कम और फनी ज़्यादा लगती है। मूड ख़राब हो गया।
आप टीवी सीरियल नहीं बना रहे हो, आप टीवी सीरियल नहीं बना रहे हो, हमें ड्रामा नहीं चाहिए और ना ही कार्टून शो देखना चाहते हैं, बस रिस्पेक्टफुली कहानी को प्रेजेंट कर देना है, बिना ओवर एक्टिंग या फिर लाउड डायलॉग और ओवरडेज बचकानी वीएफएक्स का। Kannappa के टीजर में सबसे बड़ा ड्रॉबैक है इमोशंस का मिसिंग हो रहा है, जबकि स्क्रीन पर खुद भगवान को उतारा उतार दिया गया है। अब मैं ज़्यादा ओवरसीज नहीं करूँगा, ट्रेलर का वेट करते हैं। Kannappa के पास मौका है, चौक लगेगा या फिर सिर्फ पैकेट वह देखना पड़ेगा, जल्दी बताओ। अक्षय कुमार वर्सेस प्रभास वर्सेस मोहनलाल, जिसकी एंट्री पर सबसे ज़्यादा तालियाँ पीटने पर दिल किया।
तो मैंने अभी Kannappa मूवी का टीजर देखा और टीजर देखने के बाद मेरे दिमाग में पहली बात यही आई कि आखिर इस मूवी का कोई सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है तो वो है प्रभास सर और उनके अलावा अक्षय कुमार हैं। कुल मिलाकर जो भी चीज़ें मैंने इस टीजर में देखी वो क्वालिटी के मामले में बहुत ही घटिया हैं। सच कहूँ तो ये नकली लग रहा है या फिर जिस तरह से फाइट सीक्वेंस कोरियोग्राफ किए गए हैं, इसके अलावा काली माता की मूर्ति स्थापित की गई है और लोग उसके सामने पूजा कर रहे हैं, वो बिल्कुल भी नकली लग रहा है। ऐसा लग रहा है कि हाँ एक सेट बनाया गया है और इस तरह से मूवी की शूटिंग वहाँ हो रही है। दाएँ बाएँ दाएँ या यहाँ वहाँ प्रभावित नहीं किया। मुझे वाकई इस मूवी से उम्मीदें थी। मुझे लगा कि शायद ये मूवी अच्छी निकलेगी, लेकिन मुझे लगा कि शायद अगर प्रभास सर ये मूवी करने के लिए तैयार हो जाएं तो इस मूवी की संभावना बढ़ जाएगी। इसके बाद मुझे पता चला कि अक्षय कुमार भी ये फिल्म कर रहे हैं। तब मुझे भरोसा हो गया कि अगर दो बड़े एक्टर एक फिल्म करने के लिए राज़ी हो गए हैं तो इसका मतलब है कि फिल्म में कुछ खास होगा। लेकिन जब मैंने टीजर देखा तो उससे बहुत ही गहरे लेवल पर कसा गया है। मुझे कहीं से भी कुछ अच्छा नहीं लगा। हाँ, बस मुझे सब फिल्म का टीजर थोड़ा सा दिखने में अच्छा लगा, बाकी ओवरऑल ये बहुत ही ज़्यादा फेंक लग रहा है। किस तरह से इस फिल्म पर करोड़ों खर्चा किए गए हैं ये बातें मुझे समझ नहीं आ रही हैं। और इसके अलावा मुझे पहले ही से ही डर था कि इस फिल्म को देखने के बाद प्रभास सर और अक्षय कुमार के फैंस नाराज़ ना होने लगे कि असल में प्रभास सर और अक्षय कुमार ऐसी फिल्में क्यों कर रहे हैं। मुझे पता है प्रभास सर ने दोस्ती आरी की है, लेकिन अक्षय कुमार क्यों कर रहे हैं। अब बहुत से लोग कहेंगे कि अक्षय कुमार पैसों के लिए कर रहे हैं, तो भाई जब कुछ भी हो सकता है, लेकिन दोस्त मुझे मज़ा नहीं आया। यार सच कहूँ तो मुझे मज़ा नहीं आया और ये कंफर्म हो गया कि भगवान सावा के किरदार में अक्षय कुमार नजर आएंगे, लेकिन प्रभास सर किस किरदार में होंगे ये अभी क्लियर नहीं है। मुझे टीजर सीरियसली बहुत ख़राब लगा और जब भी मैंने टीजर देख रहा था तो पता नहीं क्यों मुझे सिर्फ नेगेटिव चीज़ें ही नज़र आ रही थी। मुझे उम्मीद थी कि मेकर्स इस पर काम और काम करेंगे, इसके वीएफएक्स डायरेक्शन पर काम करेंगे, एडिटिंग पर काम करेंगे, क्योंकि जब तक आप क्वालिटी नहीं देंगे तब तक आप कितने भी बड़े एक्टर्स को ले आओ और उनसे अपनी फिल्म में कैमियो करवा लो, आपका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला।
बाकी आप लोग मुझे बताएँ कि आपको इस पर क्या कहना है या आपको इस फिल्म का टीजर कैसा लगा। यह मूवी भी जुलाई और सितंबर के बीच ही रिलीज कर दी जाएगी। वैसे इसकी कोई एकदम सही जानकारी अभी तक तो नहीं मिली है, लेकिन जैसे ही मिल जाएगी आपको पता चल जाएगा। Kannappa एक आगामी भारतीय पौराणिक नाटक फिल्म है जो मुख्य रूप से तेलुगु में है। यह हिंदू देवता शिव के एक महान भक्त Kannappa नयनार की पूजनीय कहानी पर आधारित है। होनहार Mukesh Kumar Singh द्वारा निर्देशित Kannappa का निर्माण अनुभवी अभिनेता Mohan Babu ने अपनी प्रोडक्शन कंपनियों AVA Entertainment और 24 Frames Factory के प्रतिष्ठित बैनर के तहत किया है। Kannappa की आधिकारिक रिलीज की तारीख की घोषणा अभी बाकी है। हालाँकि इसके वर्तमान उत्पाद चरण को देखते हुए 2024 में रिलीज होने की प्रबल संभावना है। Kannappa भारतीय फिल्म संगीत की दो प्रमुख हस्तियों के बीच सहयोग से एक आकर्षक संगीतमय अनुभव का वादा करता है। मलयालम सिनेमा में अपने योगदान के लिए जाने जाने वाले प्रतिष्ठित स्टीफन देवसी और तेलुगु फिल्मों के प्रमुख संगीतकार मणि शर्मा मिलकर साउंड ट्रैक बना रहे हैं।
आगामी तेलुगु महाकाव्य फंतासी कटप्पा का टीजर शुक्रवार को जारी किया गया था। इस फिल्म को Vishnu Manchu के करियर की सबसे महत्वाकांक्षी फिल्म कहा जा सकता है। भारत में पौराणिक फिल्मों को सिनेमा देखने वाले दर्शकों के बीच बड़ी सफलता मिल रही है। ऐसे में Vishnu Manchu को भरोसा है कि Kannappa लोगों के दिलों में जगह बनाएगी। Kannappa का टीजर पूरी तरह से संपादित किया गया है ताकि दर्शकों को इसकी स्टारकास्ट के मामले में फिल्म के पैमाने की एक झलक मिल सके। फिल्म में सभी स्टार सहायक कलाकार हैं और इसमें भारत के कुछ सबसे बड़े सुपरस्टार के कैमियो भी शामिल हैं। टीजर से एक बात स्पष्ट हो जाती है, यह पूरी तरह से Kannappa की किंवदंती पर आधारित है। जो लोग नहीं जानते उनके लिए यह पौराणिक कहानी एक धनुर्धर की कहानी है जो एक दिन शिवलिंग के छिपे हुए मंदिर पर ठोकर खाता है और उसका भक्त बन जाता है। पारंपरिक उपासकों के विपरीत Kannappa को उचित अनुष्ठानों का ज्ञान नहीं था। वह वही अर्पित करता था जो वह जानता था, अपने शिकार से मांस और अपने मुंह से पानी, और जब जरूरत होती तो वह भगवान शिव की भक्ति में अपनी आंखें भी बलिदान कर देता था। इस प्रकार वह Kannappa के रूप में प्रसिद्ध हो जाता है। हालाँकि फिल्म Kannappa किंवदंती से कुछ विचार लेती है, लेकिन एक अलग शक्ति कहानी बताती है। टीजर की शुरुआत भगवान शिव के प्रतीक वायुलिंग के लिए युद्ध से होती है। वायुलिंग पर नियंत्रण पाने के लिए एक जनजाति दूसरे पर युद्ध करती है, लेकिन अंत में Vishnu Manchu द्वारा निभाए गए Kannappa के युद्ध कौशल से प्रभावित हो जाती हैं। प्रतिद्वंदी जनजाति वायुलिंग पर नियंत्रण पाने के अपने दृढ़ संकल्प में अडिग हैं और पूरी ताकत से हमला करती हैं। कहानी में Kannappa की
आस्था को एक से अधिक तरीकों से परखा गया है। फिल्म का मुख्य आकर्षण इसके एक्शन सीक्वेंस और सुपरस्टार कैमियो हैं। हमें मलयालम सुपरस्टार मोहनलाल, बॉलीवुड स्टार अक्षय कुमार और तेलुगु सुपरस्टार प्रभास की झलक मिलती है। सभी भगवान शिव के अवतार में नजर आते हैं। कान फिल्म फेस्टिवल में अपने प्रतिष्ठित प्रदर्शन के बाद महाकाव्य एक्शन फिल्म Kannappa का बहुप्रतीक्षित टीजर जारी किया गया है। फिल्म के टीजर को कुल पाँच भाषाओं में रिलीज किया गया है। दुनिया भर के दर्शकों को आखिरकार Vishnu Manchu के ड्रीम प्रोजेक्ट की एक झलक देखने को मिल गई है। Kannappa के विजुअल मंचू ने भक्त Kannappa की कहानी निभाई है। फिल्म को मुकेश द्वारा सिंह ने निर्देशित किया है। यह फिल्म एक भक्ति और बलिदान की पौराणिक कहानी को जीवंत करती है। Mohan Babu, मोहनलाल, प्रभास, अक्षय कुमार, शरद कुमार, काजल अग्रवाल सहित अन्य कलाकारों से सजी इस फिल्म के टीजर रिलीज के बाद से ही प्रशंसक फिल्म की रिलीज का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। Vishnu Manchu के ड्रीम प्रोजेक्ट Kannappa का शानदार टीजर रिलीज हो चुका है। इस फिल्म का टीजर कुल पाँच भाषाओं में रिलीज किया गया है। फिल्म में प्रभास, अक्षय कुमार, काजल अग्रवाल, मोहनलाल के अलावा कई अभिनेताओं ने अहम भूमिका निभाई है। फिल्म के टीजर में साउथ के अलावा बॉलीवुड के भी कई सितारे नजर आए हैं। फिल्म का टीजर कुल पाँच भाषाओं में जारी किया गया है, जिसमें तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ और हिंदी भाषा शामिल है। इस महाकाव्य की कहानी को अब दुनिया भर के दर्शक पाँच भाषाओं में देख सकेंगे। यह फिल्म हमारे इतिहास का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है और हमें इसे सबसे आगे लाने पर गर्व है। कुछ सालों में हमने देखा है कि कैसे स्थानीय कहानियाँ विश्व स्तर पर गूंजती हैं और Kannappa एक ऐसी कहानी है जो हमारी समृद्ध संस्कृति में निहित है। यह फिल्म हर जगह के दर्शकों से जुड़ेगी। फिल्म के निर्माण में कई दिग्गज शामिल हैं, जिनमें Hollywood cinematographer Golden Chow, action निर्देशक केचा खमकड़ी, कोरियोग्राफर प्रभुदेवा और बृंदा हैं। यह भारत में आने वाली सबसे महत्वाकांक्षी फिल्मों से एक है। फिल्म की ज़्यादातर शूटिंग न्यूजीलैंड में हुई है। फिल्म की रिलीज डेट की कोई जानकारी अभी तक सामने नहीं आई है। कुछ टाइम पहले न्यूज आई थी, साउथ में एक ऐसी फिल्म बन रही है जिसमें अक्षय कुमार और प्रभास दोनों एक साथ आने वाले हैं। सब लोग मान नहीं रहे थे क्योंकि इतने बड़े एक्टर्स मतलब उनका बजट हज़ार करोड़ पार कर जाएगा। तो आप एक जीरो कम कर लीजिए, सिर्फ सौ करोड़ में यह काम हो चुका है। इधर हम लोग बिजी हैं चंदू चैंपियन में, स्त्री टू के सीजन में, उधर साउथ को इंडस्ट्री में चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया है। उधर साउथ ने इंडस्ट्री में चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया है। चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया। बात Kannappa की हो रही है, जिसको 100 सेकंड का छोटा सा टीजर रिलीज किया गया है। टीजर से मतलब है जिसको लोग तो किसी और को ढूंढ रहे थे, मार्केटिंग की है Kannappa की टीम ने पास को रिवील कर दिया है। चारों तरफ लोग इसकी बातें कर रहे हैं। वैसे पता है आपको Kannappa टीजर चाहे कैसा हो पर कलेक्शन इसका नंबर वन रहता है। यह हड़प्पा की कहानी है जिसको दुनिया आई डोनर बोला जाता है। वह उन्होंने अपने आँखें खुद भगवान शिव को दान कर दी थी। इस तीन घंटे की मूवी में बहुत ही अच्छी कहानी है। अभी तो खाली टीजर आया है। इंटरेस्टिंग सी कहानी है और एक्चुअली में इसके बारे में काफ़ी कम लोग जानते हैं, इसलिए जब उनका टीजर आया साउथ के कंपैरिजन में नोट थिएटर्स में ज़्यादा बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कर करा जाए, इसके पीछे बहुत सॉलिड रीजन है। कार्तिकेय टू या हनुमान, इन सभी मूवियों में इनका बजट नहीं देखते लोग, इनका ट्रॉफी काफ़ी होता है। थिएटर में हाउसफुल बोर्ड लगाने के लिए Kannappa भी उसी रास्ते पर चल सकती है। फ्यूचर में आने वाला ट्रेलर टीजर के कंपैरिजन में क्यों प्रभास और अक्षय एक साइड है, लेकिन और आप लोग सभी जानते हैं कि Kannappa का रिजल्ट इतना ज़्यादा परफेक्ट नहीं है, काफ़ी सारी गलतियां ढूंढने पर मिल जाएंगी, इसलिए 100 करोड़ का बजट फिल्म का बताया जा रहा है, यह बात सच है। टीजर के सीन देखकर फिल्म कुछ खास नहीं है, ऐसा लग रहा है पूरा टीजर एक गार्ड में शूट किया गया है। वह बी एफ वाला आसमान पर कुछ इग्नोर हो गया है, जैसे अक्षय कुमार का ओ एम जी टू वाली यादें एकदम वापस आ गई। बॉलीवुड की स्मार्ट मूवी में नाम आता है ओ एम जी टू का, लेकिन अक्षय कुमार का स्क्रीन प्रेजेंट दोबारा फील हो रहा है। लेकिन टीजर में आने वाले अगले शॉट के लिए हम लोग बिल्कुल तैयार नहीं थे। पूरे प्रभास में सिर्फ उनकी आंखें काफ़ी हैं। किसी फिल्म का हाइट क्रॉस करने के लिए Kannappa की कहानी भगवान शिव के अराउंड घूमती है और वह तो अक्षय कुमार हैं, तो फिर प्रभास फिल्म में क्या कर रहे हैं? अपनी फिल्म ट्रिनिटी मतलब त्रिमूर्ति ब्रह्मा विष्णु महेश तीनों दिखने वाले हैं और सॉलिड चांस विष्णु का कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं। भगवान शिव विष्णु की पूजा करते हैं तो भगवान विष्णु खुद शिव के सबसे बड़े भक्त हैं, तो बस प्रभास का वही लॉर्ड Shiva के devotee की तरह इंट्रोडक्शन होने वाला है Kannappa में, जबकि बाद में फिल्म के अंदर ही अपने असली रूप में आ जाएंगे। वैसे इन दोनों एक्ट्रेस के बीच में अपने तीसरा कैमरा कंप्लीटली मिस कर दिया था। लीजेंड मोहनलाल इन कैरेक्टर सबसे इंटरेस्टिंग फिल्म में हैं। वैसे मेरे हिसाब से भगवान ब्रह्मा के रूप में नजर आएंगे, लेकिन टीजर में इनका ट्रांसपोर्टेशन तो कुछ और ही बोल रहा है। फिल्म का मोमेंट सबसे अलग होगा। यह तीनों एक्टर अपने ओरिजिनल लोक में एक साथ त्रिमूर्ति वाले सीन में प्रेजेंट किए जाएंगे। गूसे बम्स। लेकिन यहाँ पर एक छोटी सी एडवाइस मैं ज़रूर देना चाहूँगा सुन के मेकअप को, क्योंकि 100 करोड़ दांव पर लगे हैं और पब्लिक इतनी आसानी से पैसा खर्च नहीं करती। फिर उनके लीड एक्ट्रेस को थोड़ा और इम्पैक्ट लाना पड़ेगा, क्योंकि कमियों के सहारे फिल्म का हाइट ज़रूर बन सकता है, लेकिन पिक्चर नहीं चल सकती। Kannappa टीजर के लास्ट सीन में डायलॉग है जिसमें डायरेक्टली भगवान शिव को बुलाया गया है। कितना इंपॉर्टेंट सीन है वह कहानी वाई शिव और Kannappa के कनेक्शन प्रोजेक्ट करता है, लेकिन वहाँ पर डायलॉग डिलीवरी सीरियस कम और फनी ज़्यादा लगती है। मूड ख़राब हो गया।
आप टीवी सीरियल नहीं बना रहे हो, आप टीवी सीरियल नहीं बना रहे हो, हमें ड्रामा नहीं चाहिए और ना ही कार्टून शो देखना चाहते हैं, बस रिस्पेक्टफुली कहानी को प्रेजेंट कर देना है, बिना ओवर एक्टिंग या फिर लाउड डायलॉग और ओवरडेज बचकानी वीएफएक्स का Kannappa के टीजर में सबसे बड़ा ड्रॉबैक है। इमोशंस का मिसिंग हो रहा है, जबकि स्क्रीन पर खुद भगवान को उतारा उतार दिया गया है। अब मैं ज़्यादा ओवरसीज नहीं करूँगा, ट्रेलर का वेट करते हैं। Kannappa के पास मौका है, चौक लगेगा या फिर सिर्फ पैकेट वह देखना पड़ेगा। जल्दी बताओ अक्षय कुमार वर्सेस प्रभास वर्सेस मोहनलाल, जिसकी एंट्री पर सबसे ज़्यादा तालियाँ पीटने पर दिल किया।
तो मैंने अभी Kannappa मूवी का टीजर देखा और टीजर देखने के बाद मेरे दिमाग में पहली बात यही आई कि आखिर इस मूवी का कोई सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है तो वो है प्रभास सर और उनके अलावा अक्षय कुमार हैं। कुल मिलाकर जो भी चीज़ें मैंने इस टीजर में देखी वो क्वालिटी के मामले में बहुत ही घटिया हैं। सच कहूँ तो ये नकली लग रहा है या फिर जिस तरह से फाइट सीक्वेंस कोरियोग्राफ किए गए हैं, इसके अलावा काली माता की मूर्ति स्थापित की गई है और लोग उसके सामने पूजा कर रहे हैं, वो बिल्कुल भी नकली लग रहा है। ऐसा लग रहा है कि हाँ एक सेट बनाया गया है और इस तरह से मूवी की शूटिंग वहाँ हो रही है। दाएँ बाएँ दाएँ या यहाँ वहाँ प्रभावित नहीं किया। मुझे वाकई इस मूवी से उम्मीदें थी। मुझे लगा कि शायद ये मूवी अच्छी निकलेगी, लेकिन मुझे लगा कि शायद अगर प्रभास सर ये मूवी करने के लिए तैयार हो जाएं तो इस मूवी की संभावना बढ़ जाएगी। इसके बाद मुझे पता चला कि अक्षय कुमार भी ये फिल्म कर रहे हैं। तब मुझे भरोसा हो गया कि अगर दो बड़े एक्टर एक फिल्म करने के लिए राज़ी हो गए हैं तो इसका मतलब है कि फिल्म में कुछ खास होगा। लेकिन जब मैंने टीजर देखा तो उससे बहुत ही गहरे लेवल पर कसा गया है। मुझे कहीं से भी कुछ अच्छा नहीं लगा। हाँ, बस मुझे सब फिल्म का टीजर थोड़ा सा दिखने में अच्छा लगा, बाकी ओवरऑल ये बहुत ही ज़्यादा फेंक लग रहा है। किस तरह से इस फिल्म पर करोड़ों खर्चा किए गए हैं, ये बातें मुझे समझ नहीं आ रही हैं। और इसके अलावा मुझे पहले ही से ही डर था कि इस फिल्म को देखने के बाद प्रभास सर और अक्षय कुमार के फैंस नाराज़ ना होने लगे कि असल में प्रभास सर और अक्षय कुमार ऐसी फिल्में क्यों कर रहे हैं। मुझे पता है प्रभास सर ने दोस्ती आरी की है, लेकिन अक्षय कुमार क्यों कर रहे हैं। अब बहुत से लोग कहेंगे कि अक्षय कुमार पैसों के लिए कर रहे हैं, तो भाई जब कुछ भी हो सकता है, लेकिन दोस्त मुझे मज़ा नहीं आया। यार सच कहूँ तो मुझे मज़ा नहीं आया और ये कंफर्म हो गया कि भगवान सावा के किरदार में अक्षय कुमार नजर आएंगे, लेकिन प्रभास सर किस किरदार में होंगे ये अभी क्लियर नहीं है। मुझे टीजर सीरियसली बहुत ख़राब लगा और जब भी मैंने टीजर देख रहा था तो पता नहीं क्यों मुझे सिर्फ नेगेटिव चीज़ें ही नज़र आ रही थी। मुझे उम्मीद थी कि मेकर्स इस पर काम और काम करेंगे, इसके वीएफएक्स डायरेक्शन पर काम करेंगे, एडिटिंग पर काम करेंगे, क्योंकि जब तक आप क्वालिटी नहीं देंगे तब तक आप कितने भी बड़े एक्टर्स को ले आओ और उनसे अपनी फिल्म में कैमियो करवा लो, आपका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला।
बाकी आप लोग मुझे बताएँ कि आपको इस पर क्या कहना है या आपको इस फिल्म का टीजर कैसा लगा। यह मूवी भी जुलाई और सितंबर के बीच से ही रिलीज कर दी जाएगी। वैसे इसकी कोई एकदम सही जानकारी अभी तक तो नहीं मिली है, लेकिन जैसे ही मिल जाएगी आपको पता चल जाएगा। Kannappa एक आगामी भारतीय पौराणिक नाटक फिल्म है जो मुख्य रूप से तेलुगु में है। यह हिंदू देवता शिव के एक महान भक्त Kannappa नयनार की पूजनीय कहानी पर आधारित है। होनहार Mukesh Kumar Singh द्वारा निर्देशित Kannappa का निर्माण अनुभवी अभिनेता Mohan Babu ने अपनी प्रोडक्शन कंपनियों AVA Entertainment और 24 Frames Factory के प्रतिष्ठित बैनर के तहत किया है। Kannappa की आधिकारिक रिलीज की तारीख की घोषणा अभी बाकी है। हालाँकि इसके वर्तमान उत्पाद चरण को देखते हुए 2024 में रिलीज होने की प्रबल संभावना है। Kannappa भारतीय फिल्म संगीत की दो प्रमुख हस्तियों के बीच सहयोग से एक आकर्षक संगीतमय अनुभव का वादा करता है। मलयालम सिनेमा में अपने योगदान के लिए जाने जाने वाले प्रतिष्ठित स्टीफन देवसी और तेलुगु फिल्मों के प्रमुख संगीतकार मणि शर्मा मिलकर साउंड ट्रैक बना रहे हैं।
आगामी तेलुगु महाकाव्य फंतासी कटप्पा का टीजर शुक्रवार को जारी किया गया था। इस फिल्म को Vishnu Manchu के करियर की सबसे महत्वाकांक्षी फिल्म कहा जा सकता है। भारत में पौराणिक फिल्मों को सिनेमा देखने वाले दर्शकों के बीच बड़ी सफलता मिल रही है। ऐसे में Vishnu Manchu को भरोसा है कि Kannappa लोगों के दिलों में जगह बनाएगी। Kannappa का टीजर पूरी तरह से संपादित किया गया है, ताकि दर्शकों को इसकी स्टारकास्ट के मामले में फिल्म के पैमाने की एक झलक मिल सके। फिल्म में सभी स्टार सहायक कलाकार हैं और इसमें भारत के कुछ सबसे बड़े सुपरस्टार के कैमियो भी शामिल हैं। टीजर से एक बात स्पष्ट हो जाती है, यह पूरी तरह से Kannappa की किंवदंती पर आधारित है। जो लोग नहीं जानते उनके लिए यह पौराणिक कहानी एक धनुर्धर की कहानी है, जो एक दिन शिवलिंग के छिपे हुए मंदिर पर ठोकर खाता है और उसका भक्त बन जाता है। पारंपरिक उपासकों के विपरीत Kannappa को उचित अनुष्ठानों का ज्ञान नहीं था। वह वही अर्पित करता था जो वह जानता था, अपने शिकार से मांस और अपने मुंह से पानी, और जब जरूरत होती तो वह भगवान शिव की भक्ति में अपनी आंखें भी बलिदान कर देता था। इस प्रकार वह Kannappa के रूप में प्रसिद्ध हो जाता है। हालाँकि फिल्म Kannappa किंवदंती से कुछ विचार लेती है, लेकिन एक अलग शक्ति कहानी बताती है। टीजर की शुरुआत भगवान शिव के प्रतीक वायुलिंग के लिए युद्ध से होती है। वायुलिंग पर नियंत्रण पाने के लिए एक जनजाति दूसरे पर युद्ध करती है, लेकिन अंत में Vishnu Manchu द्वारा निभाए गए Kannappa के युद्ध कौशल से प्रभावित हो जाती हैं। प्रतिद्वंदी जनजाति वायुलिंग पर नियंत्रण पाने के अपने दृढ़ संकल्प में अडिग हैं और पूरी ताकत से हमला करती हैं। कहानी में Kannappa की आस्था को एक से अधिक तरीकों से परखा गया है। फिल्म का मुख्य आकर्षण इसके एक्शन सीक्वेंस और सुपरस्टार कैमियो हैं। हमें Malayalam superstar Mohanlal, Bollywood star Akshay Kumar और तेलुगु सुपरस्टार प्रभास की झलक मिलती है। सभी भगवान शिव के अवतार में नजर आते हैं। कान फिल्म फेस्टिवल में अपने प्रतिष्ठित प्रदर्शन के बाद महाकाव्य एक्शन फिल्म Kannappa का बहुप्रतीक्षित टीजर जारी किया गया है। फिल्म के टीजर को कुल पाँच भाषाओं में रिलीज किया गया है। दुनिया भर के दर्शकों को आखिरकार Vishnu Manchu के ड्रीम प्रोजेक्ट की एक झलक देखने को मिल गई है। Kannappa के विजुअल मंचू ने भक्त Kannappa की कहानी निभाई है। फिल्म को मुकेश द्वारा सिंह ने निर्देशित किया है। यह फिल्म एक भक्ति और बलिदान की पौराणिक कहानी को जीवंत करती है। Mohan Babu, मोहनलाल, प्रभास, अक्षय कुमार, शरद कुमार, काजल अग्रवाल सहित अन्य कलाकारों से सजी इस फिल्म के टीजर रिलीज के बाद से ही प्रशंसक फिल्म की रिलीज का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। Vishnu Manchu के ड्रीम प्रोजेक्ट Kannappa का शानदार टीजर रिलीज हो चुका है। इस फिल्म का टीजर कुल पाँच भाषाओं में रिलीज किया गया है। फिल्म में प्रभास, अक्षय कुमार, काजल अग्रवाल, मोहनलाल के अलावा कई अभिनेताओं ने अहम भूमिका निभाई है। फिल्म के टीजर में साउथ के अलावा बॉलीवुड के भी कई सितारे नजर आए हैं। फिल्म का टीजर कुल पाँच भाषाओं में जारी किया गया है, जिसमें तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ और हिंदी भाषा शामिल है। इस महाकाव्य की कहानी को अब दुनिया भर के दर्शक पाँच भाषाओं में देख सकेंगे। यह फिल्म हमारे इतिहास का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है और हमें इसे सबसे आगे लाने पर गर्व है। कुछ सालों में हमने देखा है कि कैसे स्थानीय कहानियाँ विश्व स्तर पर गूंजती हैं और Kannappa एक ऐसी कहानी है जो हमारी समृद्ध संस्कृति में निहित है। यह फिल्म हर जगह के दर्शकों से जुड़ेगी। फिल्म के निर्माण में कई दिग्गज शामिल हैं, जिनमें Hollywood cinematographer Golden Chow, action निर्देशक केचा खमकड़ी, कोरियोग्राफर प्रभुदेवा और बृंदा हैं। यह भारत में आने वाली सबसे महत्वाकांक्षी फिल्मों से एक है। फिल्म की ज़्यादातर शूटिंग न्यूजीलैंड में हुई है। फिल्म की रिलीज डेट की कोई जानकारी अभी तक सामने नहीं आई है। कुछ टाइम पहले न्यूज आई थी, साउथ में एक ऐसी फिल्म बन रही है जिसमें अक्षय कुमार और प्रभास दोनों एक साथ आने वाले हैं। सब लोग मान नहीं रहे थे क्योंकि इतने बड़े एक्टर्स मतलब उनका बजट हज़ार करोड़ पार कर जाएगा। तो आप एक जीरो कम कर लीजिए, सिर्फ सौ करोड़ में यह काम हो चुका है। इधर हम लोग बिजी हैं चंदू चैंपियन में, स्त्री टू के सीजन में, उधर साउथ को इंडस्ट्री में चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया है। उधर साउथ ने इंडस्ट्री में चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया है। चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया। बात Kannappa की हो रही है, जिसको 100 सेकंड का छोटा सा टीजर रिलीज किया गया है। टीजर से मतलब है जिसको लोग तो किसी और को ढूंढ रहे थे, मार्केटिंग की है Kannappa की टीम ने पास को रिवील कर दिया है। चारों तरफ लोग इसकी बातें कर रहे हैं। वैसे पता है आपको Kannappa टीजर चाहे कैसा हो पर कलेक्शन इसका नंबर वन रहता है। यह हड़प्पा की कहानी है, जिसको दुनिया आई डोनर बोला जाता है। वह उन्होंने अपने आँखें खुद भगवान शिव को दान कर दी थी। इस तीन घंटे की मूवी में बहुत ही अच्छी कहानी है। अभी तो खाली टीजर आया है। इंटरेस्टिंग सी कहानी है और एक्चुअली में इसके बारे में काफ़ी कम लोग जानते हैं। इसलिए जब उनका टीजर आया साउथ के कंपैरिजन में नोट थिएटर्स में ज़्यादा बॉक्स ऑफ़िस कलेक्शन कर, करा जाए, इसके पीछे बहुत सॉलिड रीजन है। कार्तिकेय टू या हनुमान इन सभी मूवियों में इनका बजट नहीं देखते लोग, इनका ट्रॉफी काफ़ी होता है। थिएटर में हाउसफुल बोर्ड लगाने के लिए Kannappa भी उसी रास्ते पर चल सकती है। फ्यूचर में आने वाला ट्रेलर टीजर के कंपैरिजन में क्यों प्रभास और अक्षय एक साइड है, लेकिन और आप लोग सभी जानते हैं कि Kannappa का रिजल्ट इतना ज़्यादा परफेक्ट नहीं है। काफ़ी सारी गलतियाँ ढूँढने पर मिल जाएँगी, इसलिए सौ करोड़ का बजट फ़िल्म का बताया जा रहा है, यह बात सच है। टीजर के सीन देखकर फ़िल्म कुछ खास नहीं है, ऐसा लग रहा है पूरा टीजर एक गार्ड में शूट किया गया है। वह बी एफ़ वाला आसमान पर कुछ इग्नोर हो गया है, जैसे अक्षय कुमार का ओ एम जी टू वाली यादें एकदम वापस आ गई। बॉलीवुड की स्मार्ट मूवी में नाम आता है ओ एम जी टू का, लेकिन अक्षय कुमार का स्क्रीन प्रेजेंट दोबारा फील हो रहा है। लेकिन टीजर में आने वाले अगले शॉट के लिए हम लोग बिल्कुल तैयार नहीं थे। पूरे प्रभास में सिर्फ उनकी आँखें काफ़ी हैं। किसी फ़िल्म का हाइट क्रॉस करने के लिए Kannappa की कहानी भगवान शिव के अराउंड घूमती है और वह तो अक्षय कुमार हैं, तो फिर प्रभास फ़िल्म में क्या कर रहे हैं? अपनी फ़िल्म ट्रिनिटी मतलब त्रिमूर्ति ब्रह्मा विष्णु महेश तीनों दिखने वाले हैं और सॉलिड चांस विष्णु का कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं। भगवान शिव विष्णु की पूजा करते हैं तो भगवान विष्णु खुद शिव के सबसे बड़े भक्त हैं, तो बस प्रभास का वही लॉर्ड Shiva के devotee की तरह इंट्रोडक्शन होने वाला है Kannappa में, जबकि बाद में फ़िल्म के अंदर ही अपने असली रूप में आ जाएँगे। वैसे इन दोनों एक्ट्रेस के बीच में अपने तीसरा कैमरा कंप्लीटली मिस कर दिया था। लीजेंड मोहनलाल इन कैरेक्टर सबसे इंटरेस्टिंग फ़िल्म में हैं। वैसे मेरे हिसाब से भगवान ब्रह्मा के रूप में नजर आएँगे, लेकिन टीजर में इनका ट्रांसपोर्टेशन तो कुछ और ही बोल रहा है। फ़िल्म का मोमेंट सबसे अलग होगा। यह तीनों एक्टर अपने ओरिजिनल लोक में एक साथ त्रिमूर्ति वाले सीन में प्रेजेंट किए जाएँगे। गूसे बम्स लेकिन यहाँ पर एक छोटी सी एडवाइस मैं ज़रूर देना चाहूँगा सुन के मेकअप को, क्योंकि सौ करोड़ दांव पर लगे हैं और पब्लिक इतनी आसानी से पैसा खर्च नहीं करती। फिर उनके लीड एक्टर्स को थोड़ा और इम्पैक्ट लाना पड़ेगा, क्योंकि कमियों के सहारे फ़िल्म का हाइट ज़रूर बन सकता है लेकिन पिक्चर नहीं चल सकती। Kannappa टीजर के लास्ट सीन में डायलॉग है जिसमें डायरेक्टली भगवान शिव को बुलाया गया है। कितना इंपॉर्टेंट सीन है वह कहानी वाई शिव और Kannappa के कनेक्शन प्रोजेक्ट करता है, लेकिन वहाँ पर डायलॉग डिलीवरी सीरियस कम और फनी ज़्यादा लगती है। मूड ख़राब हो गया।
आप टीवी सीरियल नहीं बना रहे हो, आप टीवी सीरियल नहीं बना रहे हो, हमें ड्रामा नहीं चाहिए और ना ही कार्टून शो देखना चाहते हैं, बस रिस्पेक्टफुली कहानी को प्रेजेंट कर देना है। बिना ओवर एक्टिंग या फिर लाउड डायलॉग और ओवरडेज बचकानी वीएफएक्स का। Kannappa के टीजर में सबसे बड़ा ड्रॉबैक है इमोशंस का मिसिंग हो रहा है, जबकि स्क्रीन पर खुद भगवान को उतारा उतार दिया गया है। अब मैं ज़्यादा ओवरसीज नहीं करूँगा, ट्रेलर का वेट करते हैं। Kannappa के पास मौका है, चौक लगेगा या फिर सिर्फ पैकेट वह देखना पड़ेगा। जल्दी बताओ अक्षय कुमार वर्सेस प्रभास वर्सेस मोहनलाल, जिसकी एंट्री पर सबसे ज़्यादा तालियाँ पीटने पर दिल किया।
तो मैंने अभी Kannappa मूवी का टीजर देखा और टीजर देखने के बाद मेरे दिमाग में पहली बात यही आई कि आखिर इस मूवी का कोई सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है तो वो है प्रभास सर और उनके अलावा अक्षय कुमार हैं। कुल मिलाकर जो भी चीज़ें मैंने इस टीजर में देखी वो क्वालिटी के मामले में बहुत ही घटिया हैं। सच कहूँ तो ये नकली लग रहा है या फिर जिस तरह से फाइट सीक्वेंस कोरियोग्राफ किए गए हैं, इसके अलावा काली माता की मूर्ति स्थापित की गई है और लोग उसके सामने पूजा कर रहे हैं, वो बिल्कुल भी नकली लग रहा है। ऐसा लग रहा है कि हाँ एक सेट बनाया गया है और इस तरह से मूवी की शूटिंग वहाँ हो रही है। दाएँ बाएँ दाएँ या यहाँ वहाँ प्रभावित नहीं किया। मुझे वाकई इस मूवी से उम्मीदें थी। मुझे लगा कि शायद ये मूवी अच्छी निकलेगी, लेकिन मुझे लगा कि शायद अगर प्रभास सर ये मूवी करने के लिए तैयार हो जाएं तो इस मूवी की संभावना बढ़ जाएगी। इसके बाद मुझे पता चला कि अक्षय कुमार भी ये फिल्म कर रहे हैं। तब मुझे भरोसा हो गया कि अगर दो बड़े एक्टर एक फिल्म करने के लिए राज़ी हो गए हैं तो इसका मतलब है कि फिल्म में कुछ खास होगा। लेकिन जब मैंने टीजर देखा तो उससे बहुत ही गहरे लेवल पर कसा गया है। मुझे कहीं से भी कुछ अच्छा नहीं लगा। हाँ, बस मुझे सब फिल्म का टीजर थोड़ा सा दिखने में अच्छा लगा, बाकी ओवरऑल ये बहुत ही ज़्यादा फेंक लग रहा है। किस तरह से इस फिल्म पर करोड़ों खर्चा किए गए हैं ये बातें मुझे समझ नहीं आ रही हैं। और इसके अलावा मुझे पहले ही से ही डर था कि इस फिल्म को देखने के बाद प्रभास सर और अक्षय कुमार के फैंस नाराज़ ना होने लगे कि असल में प्रभास सर और अक्षय कुमार ऐसी फिल्में क्यों कर रहे हैं। मुझे पता है प्रभास सर ने दोस्ती आरी की है, लेकिन अक्षय कुमार क्यों कर रहे हैं। अब बहुत से लोग कहेंगे कि अक्षय कुमार पैसों के लिए कर रहे हैं, तो भाई जब कुछ भी हो सकता है, लेकिन दोस्त मुझे मज़ा नहीं आया। यार सच कहूँ तो मुझे मज़ा नहीं आया और ये कंफर्म हो गया कि भगवान सावा के किरदार में अक्षय कुमार नजर आएंगे, लेकिन प्रभास सर किस किरदार में होंगे ये अभी क्लियर नहीं है। मुझे टीजर सीरियसली बहुत ख़राब लगा और जब भी मैंने टीजर देख रहा था तो पता नहीं क्यों मुझे सिर्फ नेगेटिव चीज़ें ही नज़र आ रही थी। मुझे उम्मीद थी कि मेकर्स इस पर काम और काम करेंगे, इसके वीएफएक्स डायरेक्शन पर काम करेंगे, एडिटिंग पर काम करेंगे, क्योंकि जब तक आप क्वालिटी नहीं देंगे तब तक आप कितने भी बड़े एक्टर्स को ले आओ और उनसे अपनी फिल्म में कैमियो करवा लो, आपका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला।
बाकी आप लोग मुझे बताएँ कि आपको इस पर क्या कहना है या आपको इस फिल्म का टीजर कैसा लगा। यह मूवी भी जुलाई और सितंबर के बीच ही रिलीज कर दी जाएगी। वैसे इसकी कोई एकदम सही जानकारी अभी तक तो नहीं मिली है, लेकिन जैसे ही मिल जाएगी आपको पता चल जाएगा। Kannappa एक आगामी भारतीय पौराणिक नाटक फिल्म है जो मुख्य रूप से तेलुगु में है। यह हिंदू देवता शिव के एक महान भक्त Kannappa नयनार की पूजनीय कहानी पर आधारित है। होनहार Mukesh Kumar Singh द्वारा निर्देशित Kannappa का निर्माण अनुभवी अभिनेता Mohan Babu ने अपनी प्रोडक्शन कंपनियों AVA Entertainment और 24 Frames Factory के प्रतिष्ठित बैनर के तहत किया है। Kannappa की आधिकारिक रिलीज की तारीख की घोषणा अभी बाकी है। हालाँकि इसके वर्तमान उत्पाद चरण को देखते हुए 2024 में रिलीज होने की प्रबल संभावना है। Kannappa भारतीय फिल्म संगीत की दो प्रमुख हस्तियों के बीच सहयोग से एक आकर्षक संगीतमय अनुभव का वादा करता है। मलयालम सिनेमा में अपने योगदान के लिए जाने जाने वाले प्रतिष्ठित स्टीफन देवसी और तेलुगु फिल्मों के प्रमुख संगीतकार मणि शर्मा मिलकर साउंड ट्रैक बना रहे हैं।
आगामी तेलुगु महाकाव्य फंतासी कटप्पा का टीजर शुक्रवार को जारी किया गया था। इस फिल्म को Vishnu Manchu के करियर की सबसे महत्वाकांक्षी फिल्म कहा जा सकता है। भारत में पौराणिक फिल्मों को सिनेमा देखने वाले दर्शकों के बीच बड़ी सफलता मिल रही है। ऐसे में Vishnu Manchu को भरोसा है कि Kannappa लोगों के दिलों में जगह बनाएगी। Kannappa का टीजर पूरी तरह से संपादित किया गया है ताकि दर्शकों को इसकी स्टार कास्ट के मामले में फिल्म के पैमाने की एक झलक मिल सके। फिल्म में सभी स्टार सहायक कलाकार हैं और इसमें भारत के कुछ सबसे बड़े सुपरस्टार के कैमियो भी शामिल हैं। टीजर से एक बात स्पष्ट हो जाती है, यह पूरी तरह से Kannappa की किंवदंती पर आधारित है। जो लोग नहीं जानते उनके लिए यह पौराणिक कहानी एक धनुर्धर की कहानी है जो एक दिन शिवलिंग के छिपे हुए मंदिर पर ठोकर खाता है और उसका भक्त बन जाता है। पारंपरिक उपासकों के विपरीत Kannappa को उचित अनुष्ठानों का ज्ञान नहीं था। वह वही अर्पित करता था जो वह जानता था, अपने शिकार से मांस और अपने मुंह से पानी, और जब जरूरत होती तो वह भगवान शिव की भक्ति में अपनी आंखें भी बलिदान कर देता था। इस प्रकार वह Kannappa के रूप में प्रसिद्ध हो जाता है। हालाँकि फिल्म Kannappa किंवदंती से कुछ विचार लेती है, लेकिन एक अलग शक्ति कहानी बताती है। टीजर की शुरुआत भगवान शिव के प्रतीक वायुलिंग के लिए युद्ध से होती है। वायुलिंग पर नियंत्रण पाने के लिए एक जनजाति दूसरे पर युद्ध करती है, लेकिन अंत में Vishnu Manchu द्वारा निभाए गए Kannappa के युद्ध कौशल से प्रभावित हो जाती हैं। प्रतिद्वंदी जनजाति वायुलिंग पर नियंत्रण पाने के अपने दृढ़ संकल्प में अडिग हैं और पूरी ताकत से हमला करती हैं। कहानी में Kannappa की आस्था को एक से अधिक तरीकों से परखा गया है। फिल्म का मुख्य आकर्षण इसके एक्शन सीक्वेंस और सुपरस्टार कैमियो हैं। हमें मलयालम सुपरस्टार मोहनलाल, बॉलीवुड स्टार अक्षय कुमार और तेलुगु सुपरस्टार प्रभास की झलक मिलती है। सभी भगवान शिव के अवतार में नजर आते हैं। कान फिल्म फेस्टिवल में अपने प्रतिष्ठित प्रदर्शन के बाद महाकाव्य एक्शन फिल्म Kannappa का बहुप्रतीक्षित टीजर जारी किया गया है। फिल्म के टीजर को कुल पाँच भाषाओं में रिलीज किया गया है। दुनिया भर के दर्शकों को आखिरकार Vishnu Manchu के ड्रीम प्रोजेक्ट की एक झलक देखने को मिल गई है। Kannappa के विजुअल मंचू ने भक्त Kannappa की कहानी निभाई है। फिल्म को Mukesh Kumar Singh ने निर्देशित किया है। यह फिल्म एक भक्ति और बलिदान की पौराणिक कहानी को जीवंत करती है। Mohan Babu, मोहनलाल, प्रभास, अक्षय कुमार, शरद कुमार, काजल अग्रवाल सहित अन्य कलाकारों से सजी इस फिल्म के टीजर रिलीज के बाद से ही प्रशंसक फिल्म की रिलीज का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। Vishnu Manchu के ड्रीम प्रोजेक्ट Kannappa का शानदार टीजर रिलीज हो चुका है। इस फिल्म का टीजर कुल पाँच भाषाओं में रिलीज किया गया है। फिल्म में प्रभास, अक्षय कुमार, काजल अग्रवाल, मोहनलाल के अलावा कई अभिनेताओं ने अहम भूमिका निभाई है। फिल्म के टीजर में साउथ के अलावा बॉलीवुड के भी कई सितारे नजर आए हैं। फिल्म का टीजर कुल पाँच भाषाओं में जारी किया गया है, जिसमें तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ और हिंदी भाषा शामिल है। इस महाकाव्य की कहानी को अब दुनिया भर के दर्शक पाँच भाषाओं में देख सकेंगे। यह फिल्म हमारे इतिहास का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है और हमें इसे सबसे आगे लाने पर गर्व है। कुछ सालों में हमने देखा है कि कैसे स्थानीय कहानियाँ विश्व स्तर पर गूंजती हैं और Kannappa एक ऐसी कहानी है जो हमारी समृद्ध संस्कृति में निहित है। यह फिल्म हर जगह के दर्शकों से जुड़ेगी। फिल्म के निर्माण में कई दिग्गज शामिल हैं, जिनमें Hollywood cinematographer Golden Chow, action निर्देशक केचा खमकड़ी, कोरियोग्राफर प्रभुदेवा और बृंदा हैं। यह भारत में आने वाली सबसे महत्वाकांक्षी फिल्मों से एक है। फिल्म की ज़्यादातर शूटिंग न्यूजीलैंड में हुई है। फिल्म की रिलीज डेट की कोई जानकारी अभी तक सामने नहीं आई है। कुछ टाइम पहले न्यूज आई थी, साउथ में एक ऐसी फिल्म बन रही है जिसमें अक्षय कुमार और प्रभास दोनों एक साथ आने वाले हैं। सब लोग मान नहीं रहे थे क्योंकि इतने बड़े एक्टर्स मतलब उनका बजट हज़ार करोड़ पार कर जाएगा। तो आप एक जीरो कम कर लीजिए, सिर्फ सौ करोड़ में यह काम हो चुका है। इधर हम लोग बिजी हैं चंदू चैंपियन में, स्त्री टू के सीजन में, उधर साउथ को इंडस्ट्री में चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया है। उधर साउथ ने इंडस्ट्री में चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया है। चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया। बात Kannappa की हो रही है, जिसको 100 सेकंड का छोटा सा टीजर रिलीज किया गया है। टीजर से मतलब है जिसको लोग तो किसी और को ढूंढ रहे थे, मार्केटिंग की है Kannappa की टीम ने पास को रिवील कर दिया है। चारों तरफ लोग इसकी बातें कर रहे हैं। वैसे पता है आपको Kannappa टीजर चाहे कैसा हो पर कलेक्शन इसका नंबर वन रहता है। यह हड़प्पा की कहानी है जिसको दुनिया आई डोनर बोला जाता है। वह उन्होंने अपने आँखें खुद भगवान शिव को दान कर दी थी। इस तीन घंटे की मूवी में बहुत ही अच्छी कहानी है। अभी तो खाली टीजर आया है, इंटरेस्टिंग सी कहानी है और एक्चुअली में इसके बारे में काफ़ी कम लोग जानते हैं। इसलिए जब उनका टीजर आया साउथ के कंपैरिजन में नोट थिएटर्स में ज़्यादा बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कर करा जाए, इसके पीछे बहुत सॉलिड रीजन है। कार्तिकेय टू या हनुमान, इन सभी मूवियों में इनका बजट नहीं देखते लोग, इनका ट्रॉफी काफ़ी होता है। थिएटर में हाउसफुल बोर्ड लगाने के लिए Kannappa भी उसी रास्ते पर चल सकती है। फ्यूचर में आने वाला ट्रेलर टीजर के कंपैरिजन में क्यों प्रभास और अक्षय एक साइड है, लेकिन और आप लोग सभी जानते हैं कि Kannappa का रिजल्ट इतना ज़्यादा परफेक्ट नहीं है। काफ़ी सारी गलतियां ढूंढने पर मिल जाएंगी, इसलिए 100 करोड़ का बजट फिल्म का बताया जा रहा है। यह बात सच है। टीजर के सीन देखकर फिल्म कुछ खास नहीं है, ऐसा लग रहा है पूरा टीजर एक गार्ड में शूट किया गया है। वह बी एफ वाला आसमान पर कुछ इग्नोर हो गया है, जैसे अक्षय कुमार का ओ एम जी टू वाली याद एकदम वापस आ गई। बॉलीवुड की स्मार्ट मूवी में नाम आता है ओ एम जी टू का, लेकिन अक्षय कुमार का स्क्रीन प्रेजेंट दोबारा फील हो रहा है। लेकिन टीजर में आने वाले अगले शॉट के लिए हम लोग बिल्कुल तैयार नहीं थे। पूरे प्रभास में सिर्फ उनकी आंखें काफ़ी हैं। किसी फिल्म का हाइट क्रॉस करने के लिए Kannappa की कहानी भगवान शिव के अराउंड घूमती है और वह तो अक्षय कुमार हैं, तो फिर प्रभास फिल्म में क्या कर रहे हैं? अपनी फिल्म ट्रिनिटी मतलब त्रिमूर्ति ब्रह्मा विष्णु महेश तीनों दिखने वाले हैं और सॉलिड चांस विष्णु का कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं। भगवान शिव विष्णु की पूजा करते हैं तो भगवान विष्णु खुद शिव के सबसे बड़े भक्त हैं, तो बस प्रभास का वही लॉर्ड Shiva के devotee की तरह इंट्रोडक्शन होने वाला है Kannappa में, जबकि बाद में फिल्म के अंदर ही अपने असली रूप में आ जाएंगे। वैसे इन दोनों एक्ट्रेस के बीच में अपने तीसरा कैमरा कंप्लीटली मिस कर दिया था। लीजेंड मोहनलाल इन कैरेक्टर सबसे इंटरेस्टिंग फिल्म में हैं। वैसे मेरे हिसाब से भगवान ब्रह्मा के रूप में नजर आएंगे, लेकिन टीजर में इनका ट्रांसपोर्टेशन तो कुछ और ही बोल रहा है। फिल्म का मोमेंट सबसे अलग होगा। यह तीनों एक्टर अपने ओरिजिनल लोक में एक साथ त्रिमूर्ति वाले सीन में प्रेजेंट किए जाएंगे। गूसे बम्स। लेकिन यहाँ पर एक छोटी सी एडवाइस मैं ज़रूर देना चाहूँगा सुन के मेकअप को, क्योंकि 100 करोड़ दांव पर लगे हैं और पब्लिक इतनी आसानी से पैसा खर्च नहीं करती। फिर उनके लीड एक्ट्रेस को थोड़ा और इम्पैक्ट लाना पड़ेगा, क्योंकि कमियों के सहारे फिल्म का हाइट ज़रूर बन सकता है लेकिन पिक्चर नहीं चल सकती। Kannappa टीजर के लास्ट सीन में डायलॉग है जिसमें डायरेक्टली भगवान शिव को बुलाया गया है। कितना इंपॉर्टेंट सीन है वह कहानी वाई शिव और Kannappa के कनेक्शन प्रोजेक्ट करता है, लेकिन वहाँ पर डायलॉग डिलीवरी सीरियस कम और फनी ज़्यादा लगती है। मूड ख़राब हो गया। आप टीवी सीरियल नहीं बना रहे हो, आप टीवी सीरियल नहीं बना रहे हो, हमें ड्रामा नहीं चाहिए और ना ही कार्टून शो देखना चाहते हैं, बस रिस्पेक्टफुली कहानी को प्रेजेंट कर देना है। बिना ओवर एक्टिंग या फिर लाउड डायलॉग और ओवरडेज बचकानी वीएफएक्स का Kannappa के टीजर में सबसे बड़ा ड्रॉबैक है। इमोशंस का मिसिंग हो रहा है, जबकि स्क्रीन पर खुद भगवान को उतारा उतार दिया गया है। अब मैं ज़्यादा ओवरसीज नहीं करूँगा, ट्रेलर का वेट करते हैं। Kannappa के पास मौका है, चौक लगेगा या फिर सिर्फ पैकेट वह देखना पड़ेगा। जल्दी बताओ, अक्षय कुमार वर्सेस प्रभास वर्सेस मोहनलाल, जिसकी एंट्री पर सबसे ज़्यादा तालियाँ पीटने पर दिल किया।
तो मैंने अभी Kannappa मूवी का टीजर देखा और टीजर देखने के बाद मेरे दिमाग में पहली बात यही आई कि आखिर इस मूवी का कोई सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है तो वो है प्रभास सर और उनके अलावा अक्षय कुमार हैं। कुल मिलाकर जो भी चीज़ें मैंने इस टीजर में देखी वो क्वालिटी के मामले में बहुत ही घटिया हैं। सच कहूँ तो ये नकली लग रहा है या फिर जिस तरह से फाइट सीक्वेंस कोरियोग्राफ किए गए हैं, इसके अलावा काली माता की मूर्ति स्थापित की गई है और लोग उसके सामने पूजा कर रहे हैं, वो बिल्कुल भी नकली लग रहा है। ऐसा लग रहा है कि हाँ एक सेट बनाया गया है और इस तरह से मूवी की शूटिंग वहाँ हो रही है। दाएँ बाएँ दाएँ या यहाँ वहाँ प्रभावित नहीं किया। मुझे वाकई इस मूवी से उम्मीदें थी। मुझे लगा कि शायद ये मूवी अच्छी निकलेगी, लेकिन मुझे लगा कि शायद अगर प्रभास सर ये मूवी करने के लिए तैयार हो जाएं तो इस मूवी की संभावना बढ़ जाएगी। इसके बाद मुझे पता चला कि अक्षय कुमार भी ये फिल्म कर रहे हैं। तब मुझे भरोसा हो गया कि अगर दो बड़े एक्टर एक फिल्म करने के लिए राज़ी हो गए हैं तो इसका मतलब है कि फिल्म में कुछ खास होगा। लेकिन जब मैंने टीजर देखा तो उससे बहुत ही गहरे लेवल पर कसा गया है। मुझे कहीं से भी कुछ अच्छा नहीं लगा। हाँ, बस मुझे सब फिल्म का टीजर थोड़ा सा दिखने में अच्छा लगा, बाकी ओवरऑल ये बहुत ही ज़्यादा फेंक लग रहा है। किस तरह से इस फिल्म पर करोड़ों खर्चा किए गए हैं, ये बातें मुझे समझ नहीं आ रही हैं। और इसके अलावा मुझे पहले ही से ही डर था कि इस फिल्म को देखने के बाद प्रभास सर और अक्षय कुमार के फैंस नाराज़ ना होने लगे कि असल में प्रभास सर और अक्षय कुमार ऐसी फिल्में क्यों कर रहे हैं। मुझे पता है प्रभास सर ने दोस्ती आरी की है, लेकिन अक्षय कुमार क्यों कर रहे हैं। अब बहुत से लोग कहेंगे कि अक्षय कुमार पैसों के लिए कर रहे हैं, तो भाई जब कुछ भी हो सकता है, लेकिन दोस्त मुझे मज़ा नहीं आया। यार सच कहूँ तो मुझे मज़ा नहीं आया और ये कंफर्म हो गया कि भगवान सावा के किरदार में अक्षय कुमार नजर आएंगे, लेकिन प्रभास सर किस किरदार में होंगे ये अभी क्लियर नहीं है। मुझे टीजर सीरियसली बहुत ख़राब लगा और जब भी मैंने टीजर देख रहा था तो पता नहीं क्यों मुझे सिर्फ नेगेटिव चीज़ें ही नज़र आ रही थी। मुझे उम्मीद थी कि मेकर्स इस पर काम और काम करेंगे, इसके वीएफएक्स डायरेक्शन पर काम करेंगे, एडिटिंग पर काम करेंगे, क्योंकि जब तक आप क्वालिटी नहीं देंगे तब तक आप कितने भी बड़े एक्टर्स को ले आओ और उनसे अपनी फिल्म में कैमियो करवा लो, आपका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। बाकी आप लोग मुझे बताएं कि आपको इस पर क्या कहना है या आपको इस फिल्म का टीजर कैसा लगा। यह मूवी भी जुलाई और सितंबर के बीच से ही रिलीज़ कर दी जाएगी। वैसे इसकी कोई एकदम सही जानकारी अभी तक तो नहीं मिली है, लेकिन जैसे ही मिल जाएगी आपको पता चल जाएगा। Kannappa एक आगामी भारतीय पौराणिक नाटक फिल्म है जो मुख्य रूप से तेलुगु में है। यह हिंदू देवता शिव के एक महान भक्त Kannappa नयनार की पूजनीय कहानी पर आधारित है। होनहार Mukesh Kumar Singh द्वारा निर्देशित Kannappa का निर्माण अनुभवी अभिनेता Mohan Babu ने अपनी प्रोडक्शन कंपनियों AVA Entertainment और 25 Frames Factory के प्रतिष्ठित बैनर के तहत किया है। Kannappa की आधिकारिक रिलीज की तारीख की घोषणा अभी बाकी है। हालाँकि इसके वर्तमान उत्पाद चरण को देखते हुए 2024 में रिलीज होने की प्रबल संभावना है। Kannappa भारतीय फिल्म संगीत की दो प्रमुख हस्तियों के बीच सहयोग से एक आकर्षक संगीतमय अनुभव का वादा करता है। मलयालम सिनेमा में अपने योगदान के लिए जाने जाने वाले प्रतिष्ठित स्टीफन देवसी और तेलुगु फिल्मों के प्रमुख संगीतकार मणि शर्मा मिलकर साउंड ट्रैक बना रहे हैं।
आगामी तेलुगु महाकाव्य फंतासी कटप्पा का टीजर शुक्रवार को जारी किया गया था। इस फिल्म को Vishnu Manchu के करियर की सबसे महत्वाकांक्षी फिल्म कहा जा सकता है। भारत में पौराणिक फिल्मों को सिनेमा देखने वाले दर्शकों के बीच बड़ी सफलता मिल रही है। ऐसे में Vishnu Manchu को भरोसा है कि Kannappa लोगों के दिलों में जगह बनाएगी। Kannappa का टीजर पूरी तरह से संपादित किया गया है ताकि दर्शकों को इसकी स्टारकास्ट के मामले में फिल्म के पैमाने की एक झलक मिल सके। फिल्म में सभी स्टार सहायक कलाकार हैं और इसमें भारत के कुछ सबसे बड़े सुपरस्टार के कैमियो भी शामिल हैं। टीजर से एक बात स्पष्ट हो जाती है, यह पूरी तरह से Kannappa की किंवदंती पर आधारित है। जो लोग नहीं जानते उनके लिए यह पौराणिक कहानी एक धनुर्धर की कहानी है जो एक दिन शिवलिंग के छिपे हुए मंदिर पर ठोकर खाता है और उसका भक्त बन जाता है। पारंपरिक उपासकों के विपरीत Kannappa को उचित अनुष्ठानों का ज्ञान नहीं था। वह वही अर्पित करता था जो वह जानता था, अपने शिकार से मांस और अपने मुंह से पानी, और जब जरूरत होती तो वह भगवान शिव की भक्ति में अपनी आंखें भी बलिदान कर देता था। इस प्रकार वह Kannappa के रूप में प्रसिद्ध हो जाता है। हालाँकि फिल्म Kannappa किंवदंती से कुछ विचार लेती है, लेकिन एक अलग शक्ति कहानी बताती है। टीजर की शुरुआत भगवान शिव के प्रतीक वायुलिंग के लिए युद्ध से होती है। वायुलिंग पर नियंत्रण पाने के लिए एक जनजाति दूसरे पर युद्ध करती है, लेकिन अंत में Vishnu Manchu द्वारा निभाए गए Kannappa के युद्ध कौशल से प्रभावित हो जाती हैं। प्रतिद्वंदी जनजाति वायुलिंग पर नियंत्रण पाने के अपने दृढ़ संकल्प में अडिग हैं और पूरी ताकत से हमला करती हैं। कहानी में Kannappa की आस्था को एक से अधिक तरीकों से परखा गया है। फिल्म का मुख्य आकर्षण इसके एक्शन सीक्वेंस और सुपरस्टार कैमियो हैं। हमें मलयालम सुपरस्टार मोहनलाल, बॉलीवुड स्टार अक्षय कुमार और तेलुगु सुपरस्टार प्रभास की झलक मिलती है। सभी भगवान शिव के अवतार में नजर आते हैं। कान फिल्म फेस्टिवल में अपने प्रतिष्ठित प्रदर्शन के बाद महाकाव्य एक्शन फिल्म Kannappa का बहुप्रतीक्षित टीजर जारी किया गया है।
फिल्म के टीजर को कुल पाँच भाषाओं में रिलीज किया गया है। दुनिया भर के दर्शकों को आखिरकार Vishnu Manchu के ड्रीम प्रोजेक्ट की एक झलक देखने को मिल गई है। Kannappa के विजुअल मंचू ने भक्त Kannappa की कहानी निभाई है। फिल्म को मुकेश द्वारा सिंह ने निर्देशित किया है। यह फिल्म एक भक्ति और बलिदान की पौराणिक कहानी को जीवंत करती है। Mohan Babu, मोहनलाल, प्रभास, अक्षय कुमार, शरद कुमार, काजल अग्रवाल सहित अन्य कलाकारों से सजी इस फिल्म के टीजर रिलीज के बाद से ही प्रशंसक फिल्म की रिलीज का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। Vishnu Manchu के ड्रीम प्रोजेक्ट Kannappa का शानदार टीजर रिलीज हो चुका है। इस फिल्म का टीजर कुल पाँच भाषाओं में रिलीज किया गया है। फिल्म में प्रभास, अक्षय कुमार, काजल अग्रवाल, मोहनलाल के अलावा कई अभिनेताओं ने अहम भूमिका निभाई है। फिल्म के टीजर में साउथ के अलावा बॉलीवुड के भी कई सितारे नजर आए हैं। फिल्म का टीजर कुल पाँच भाषाओं में जारी किया गया है, जिसमें तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ और हिंदी भाषा शामिल है। इस महाकाव्य की कहानी को अब दुनिया भर के दर्शक पाँच भाषाओं में देख सकेंगे। यह फिल्म हमारे इतिहास का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है और हमें इसे सबसे आगे लाने पर गर्व है। कुछ सालों में हमने देखा है कि कैसे स्थानीय कहानियाँ विश्व स्तर पर गूंजती हैं और Kannappa एक ऐसी कहानी है जो हमारी समृद्ध संस्कृति में निहित है। यह फिल्म हर जगह के दर्शकों से जुड़ेगी। फिल्म के निर्माण में कई दिग्गज शामिल हैं, जिनमें Hollywood cinematographer Golden Chow, action निर्देशक केचा खमकड़ी, कोरियोग्राफर प्रभुदेवा और बृंदा हैं। यह भारत में आने वाली सबसे महत्वाकांक्षी फिल्मों से एक है। फिल्म की ज़्यादातर शूटिंग न्यूजीलैंड में हुई है। फिल्म की रिलीज डेट की कोई जानकारी अभी तक सामने नहीं आई है। कुछ टाइम पहले न्यूज आई थी, साउथ में एक ऐसी फिल्म बन रही है जिसमें अक्षय कुमार और प्रभास दोनों एक साथ आने वाले हैं। सब लोग मान नहीं रहे थे क्योंकि इतने बड़े एक्टर्स मतलब उनका बजट हज़ार करोड़ पार कर जाएगा। तो आप एक जीरो कम कर लीजिए, सिर्फ सौ करोड़ में यह काम हो चुका है। इधर हम लोग बिजी हैं चंदू चैंपियन में, स्त्री टू के सीजन में, उधर साउथ को इंडस्ट्री में चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया है। उधर साउथ ने इंडस्ट्री में चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया है। चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया। बात Kannappa की हो रही है, जिसको 100 सेकंड का छोटा सा टीजर रिलीज किया गया है। टीजर से मतलब है जिसको लोग तो किसी और को ढूंढ रहे थे, मार्केटिंग की है Kannappa की टीम ने पास को रिवील कर दिया है। चारों तरफ लोग इसकी बातें कर रहे हैं। वैसे पता है आपको Kannappa टीजर चाहे कैसा हो पर कलेक्शन इसका नंबर वन रहता है। यह हड़प्पा की कहानी है जिसको दुनिया आई डोनर बोला जाता है। वह उन्होंने अपने आँखें खुद भगवान शिव को दान कर दी थी। इस तीन घंटे की मूवी में बहुत ही अच्छी कहानी है। अभी तो खाली टीजर आया है। इंटरेस्टिंग सी कहानी है और एक्चुअली में इसके बारे में काफ़ी कम लोग जानते हैं, इसलिए जब उनका टीजर आया साउथ के कंपैरिजन में नोट थिएटर्स में ज़्यादा बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कर करा जाए, इसके पीछे बहुत सॉलिड रीजन है।
कार्तिकेय टू या हनुमान, इन सभी मूवियों में इनका बजट नहीं देखते लोग, इनका ट्रॉफी काफ़ी होता है। थिएटर में हाउसफुल बोर्ड लगाने के लिए Kannappa भी उसी रास्ते पर चल सकती है। फ्यूचर में आने वाला ट्रेलर टीजर के कंपैरिजन में क्यों प्रभास और अक्षय एक साइड, लेकिन और आप लोग सभी जानते हैं कि Kannappa का रिजल्ट इतना ज़्यादा परफेक्ट नहीं है, काफ़ी सारी गलतियां ढूंढने पर मिल जाएंगी, इसलिए 100 करोड़ का बजट फिल्म का बताया जा रहा है, यह बात सच है। टीजर के सीन देखकर फिल्म कुछ खास नहीं है, ऐसा लग रहा है पूरा टीजर एक गार्ड में शूट किया गया है। वह बीएफ वाला आसमान पर कुछ इग्नोर हो गया है, जैसे अक्षय कुमार का ओ एम जी टू वाली यादें एकदम वापस आ गई। बॉलीवुड की स्मार्ट मूवी में नाम आता है ओ एम जी टू का, लेकिन अक्षय कुमार का स्क्रीन प्रेजेंट दोबारा फील हो रहा है। लेकिन टीजर में आने वाले अगले शॉट के लिए हम लोग बिल्कुल तैयार नहीं थे। पूरे प्रभास में सिर्फ उनकी आंखें काफ़ी हैं। किसी फिल्म का हाइट क्रॉस करने के लिए Kannappa की कहानी भगवान शिव के अराउंड घूमती है और वह तो अक्षय कुमार हैं, तो फिर प्रभास फिल्म में क्या कर रहे हैं? अपनी फिल्म ट्रिनिटी मतलब त्रिमूर्ति ब्रह्मा विष्णु महेश तीनों दिखने वाले हैं और सॉलिड चांस विष्णु का कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं। भगवान शिव विष्णु की पूजा करते हैं तो भगवान विष्णु खुद शिव के सबसे बड़े भक्त हैं, तो बस प्रभास का वही लॉर्ड Shiva के devotee की तरह इंट्रोडक्शन होने वाला है Kannappa में, जबकि बाद में फिल्म के अंदर ही अपने असली रूप में आ जाएंगे। वैसे इन दोनों एक्ट्रेस के बीच में अपने तीसरा कैमरा कंप्लीटली मिस कर दिया था। लीजेंड मोहनलाल इन कैरेक्टर सबसे इंटरेस्टिंग फिल्म में हैं। वैसे मेरे हिसाब से भगवान ब्रह्मा के रूप में नजर आएंगे, लेकिन टीजर में इनका ट्रांसपोर्टेशन तो कुछ और ही बोल रहा है। फिल्म का मोमेंट सबसे अलग होगा। यह तीनों एक्टर अपने ओरिजिनल लोक में एक साथ त्रिमूर्ति वाले सीन में प्रेजेंट किए जाएंगे। गूसे बम्स। लेकिन यहाँ पर एक छोटी सी एडवाइस मैं ज़रूर देना चाहूँगा सुन के मेकअप को, क्योंकि 100 करोड़ दांव पर लगे हैं और पब्लिक इतनी आसानी से पैसा खर्च नहीं करती। फिर उनके लीड एक्ट्रेस को थोड़ा और इम्पैक्ट लाना पड़ेगा, क्योंकि कमियों के सहारे फिल्म का हाइट ज़रूर बन सकता है, लेकिन पिक्चर नहीं चल सकती। Kannappa टीजर के लास्ट सीन में डायलॉग है जिसमें डायरेक्टली भगवान शिव को बुलाया गया है। कितना इंपॉर्टेंट सीन है वह कहानी वाई शिव और Kannappa के कनेक्शन प्रोजेक्ट करता है, लेकिन वहाँ पर डायलॉग डिलीवरी सीरियस कम और फनी ज़्यादा लगती है। मूड ख़राब हो गया। आप टीवी सीरियल नहीं बना रहे हो, आप टीवी सीरियल नहीं बना रहे हो, हमें ड्रामा नहीं चाहिए और ना ही कार्टून शो देखना चाहते हैं, बस रिस्पेक्टफुली कहानी को प्रेजेंट कर देना है।
बिना ओवर एक्टिंग या फिर लाउड डायलॉग और ओवरडेज बचकानी वीएफएक्स का Kannappa के टीजर में सबसे बड़ा ड्रॉबैक है। इमोशंस का मिसिंग हो रहा है, जबकि स्क्रीन पर खुद भगवान को उतारा उतार दिया गया है। अब मैं ज़्यादा ओवरसीज नहीं करूँगा, ट्रेलर का वेट करते हैं। Kannappa के पास मौका है, चौक लगेगा या फिर सिर्फ पैकेट वह देखना पड़ेगा। जल्दी बताओ अक्षय कुमार वर्सेस प्रभास वर्सेस मोहनलाल, जिसकी एंट्री पर सबसे ज़्यादा तालियाँ पीटने पर दिल किया।
तो मैंने अभी Kannappa मूवी का टीजर देखा और टीजर देखने के बाद मेरे दिमाग में पहली बात यही आई कि आखिर इस मूवी का कोई सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है तो वो है प्रभास सर और उनके अलावा अक्षय कुमार हैं। कुल मिलाकर जो भी चीज़ें मैंने इस टीजर में देखी वो क्वालिटी के मामले में बहुत ही घटिया हैं। सच कहूँ तो ये नकली लग रहा है या फिर जिस तरह से फाइट सीक्वेंस कोरियोग्राफ किए गए हैं, इसके अलावा काली माता की मूर्ति स्थापित की गई है और लोग उसके सामने पूजा कर रहे हैं, वो बिल्कुल भी नकली लग रहा है। ऐसा लग रहा है कि हाँ एक सेट बनाया गया है और इस तरह से मूवी की शूटिंग वहाँ हो रही है। दाएँ बाएँ दाएँ या यहाँ वहाँ प्रभावित नहीं किया। मुझे वाकई इस मूवी से उम्मीदें थी। मुझे लगा कि शायद ये मूवी अच्छी निकलेगी, लेकिन मुझे लगा कि शायद अगर प्रभास सर ये मूवी करने के लिए तैयार हो जाएं तो इस मूवी की संभावना बढ़ जाएगी। इसके बाद मुझे पता चला कि अक्षय कुमार भी ये फिल्म कर रहे हैं। तब मुझे भरोसा हो गया कि अगर दो बड़े एक्टर एक फिल्म करने के लिए राज़ी हो गए हैं तो इसका मतलब है कि फिल्म में कुछ खास होगा। लेकिन जब मैंने टीजर देखा तो उससे बहुत ही गहरे लेवल पर कसा गया है। मुझे कहीं से भी कुछ अच्छा नहीं लगा। हाँ, बस मुझे सब फिल्म का टीजर थोड़ा सा दिखने में अच्छा लगा, बाकी ओवरऑल ये बहुत ही ज़्यादा फेंक लग रहा है। किस तरह से इस फिल्म पर करोड़ों खर्चा किए गए हैं, ये बातें मुझे समझ नहीं आ रही हैं। और इसके अलावा मुझे पहले ही से ही डर था कि इस फिल्म को देखने के बाद प्रभास सर और अक्षय कुमार के फैंस नाराज़ ना होने लगे कि असल में प्रभास सर और अक्षय कुमार ऐसी फिल्में क्यों कर रहे हैं। मुझे पता है प्रभास सर ने दोस्ती आरी की है, लेकिन अक्षय कुमार क्यों कर रहे हैं। अब बहुत से लोग कहेंगे कि अक्षय कुमार पैसों के लिए कर रहे हैं, तो भाई जब कुछ भी हो सकता है, लेकिन दोस्त मुझे मज़ा नहीं आया। यार सच कहूँ तो मुझे मज़ा नहीं आया और ये कंफर्म हो गया कि भगवान सावा के किरदार में अक्षय कुमार नजर आएंगे, लेकिन प्रभास सर किस किरदार में होंगे ये अभी क्लियर नहीं है। मुझे टीजर सीरियसली बहुत ख़राब लगा और जब भी मैंने टीजर देख रहा था तो पता नहीं क्यों मुझे सिर्फ नेगेटिव चीज़ें ही नज़र आ रही थी। मुझे उम्मीद थी कि मेकर्स इस पर काम और काम करेंगे, इसके वीएफएक्स डायरेक्शन पर काम करेंगे, एडिटिंग पर काम करेंगे, क्योंकि जब तक आप क्वालिटी नहीं देंगे तब तक आप कितने भी बड़े एक्टर्स को ले आओ और उनसे अपनी फिल्म में कैमियो करवा लो, आपका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला।
बाकी आप लोग मुझे बताएँ कि आपको इस पर क्या कहना है या आपको इस फिल्म का टीजर कैसा लगा। यह मूवी भी जुलाई और सितंबर के बीच से ही रिलीज कर दी जाएगी। वैसे इसकी कोई एकदम सही जानकारी अभी तक तो नहीं मिली है, लेकिन जैसे ही मिल जाएगी आपको पता चल जाएगा। Kannappa एक आगामी भारतीय पौराणिक नाटक फिल्म है जो मुख्य रूप से तेलुगु में है। यह हिंदू देवता शिव के एक महान भक्त Kannappa नयनार की पूजनीय कहानी पर आधारित है। होनहार Mukesh Kumar Singh द्वारा निर्देशित Kannappa का निर्माण अनुभवी अभिनेता Mohan Babu ने अपनी प्रोडक्शन कंपनियों AVA Entertainment और 24 Frames Factory के प्रतिष्ठित बैनर के तहत किया है। Kannappa की आधिकारिक रिलीज की तारीख की घोषणा अभी बाकी है। हालाँकि इसके वर्तमान उत्पाद चरण को देखते हुए 2024 में रिलीज होने की प्रबल संभावना है। Kannappa भारतीय फिल्म संगीत की दो प्रमुख हस्तियों के बीच सहयोग से एक आकर्षक संगीतमय अनुभव का वादा करता है। मलयालम सिनेमा में अपने योगदान के लिए जाने जाने वाले प्रतिष्ठित स्टीफन देवसी और तेलुगु फिल्मों के प्रमुख संगीतकार मणि शर्मा मिलकर साउंड ट्रैक बना रहे हैं।
आगामी तेलुगु महाकाव्य फंतासी कटप्पा का टीजर शुक्रवार को जारी किया गया था। इस फिल्म को Vishnu Manchu के करियर की सबसे महत्वाकांक्षी फिल्म कहा जा सकता है। भारत में पौराणिक फिल्मों को सिनेमा देखने वाले दर्शकों के बीच बड़ी सफलता मिल रही है। ऐसे में Vishnu Manchu को भरोसा है कि Kannappa लोगों के दिलों में जगह बनाएगी। Kannappa का टीजर पूरी तरह से संपादित किया गया है ताकि दर्शकों को इसकी स्टारकास्ट के मामले में फिल्म के पैमाने की एक झलक मिल सके। फिल्म में सभी स्टार सहायक कलाकार हैं और इसमें भारत के कुछ सबसे बड़े सुपरस्टार के कैमियो भी शामिल हैं। टीजर से एक बात स्पष्ट हो जाती है, यह पूरी तरह से Kannappa की किंवदंती पर आधारित है। जो लोग नहीं जानते उनके लिए यह पौराणिक कहानी एक धनुर्धर की कहानी है, जो एक दिन शिवलिंग के छिपे हुए मंदिर पर ठोकर खाता है और उसका भक्त बन जाता है। पारंपरिक उपासकों के विपरीत Kannappa को उचित अनुष्ठानों का ज्ञान नहीं था। वह वही अर्पित करता था जो वह जानता था, अपने शिकार से मांस और अपने मुंह से पानी, और जब जरूरत होती तो वह भगवान शिव की भक्ति में अपनी आंखें भी बलिदान कर देता था। इस प्रकार वह Kannappa के रूप में प्रसिद्ध हो जाता है। हालाँकि फिल्म Kannappa किंवदंती से कुछ विचार लेती है, लेकिन एक अलग शक्ति कहानी बताती है। टीजर की शुरुआत भगवान शिव के प्रतीक वायुलिंग के लिए युद्ध से होती है। वायुलिंग पर नियंत्रण पाने के लिए एक जनजाति दूसरे पर युद्ध करती है, लेकिन अंत में Vishnu Manchu द्वारा निभाए गए Kannappa के युद्ध कौशल से प्रभावित हो जाती हैं। प्रतिद्वंदी जनजाति वायुलिंग पर नियंत्रण पाने के अपने दृढ़ संकल्प में अडिग हैं और पूरी ताकत से हमला करती हैं। कहानी में Kannappa की आस्था को एक से अधिक तरीकों से परखा गया है। फिल्म का मुख्य आकर्षण इसके एक्शन सीक्वेंस और सुपरस्टार कैमियो हैं। हमें Malayalam superstar Mohanlal, Bollywood star Akshay Kumar और तेलुगु सुपरस्टार प्रभास की झलक मिलती है। सभी भगवान शिव के अवतार में नजर आते हैं। कान फिल्म फेस्टिवल में अपने प्रतिष्ठित प्रदर्शन के बाद महाकाव्य एक्शन फिल्म Kannappa का बहुप्रतीक्षित टीजर जारी किया गया है। फिल्म के टीजर को कुल पाँच भाषाओं में रिलीज किया गया है। दुनिया भर के दर्शकों को आखिरकार Vishnu Manchu के ड्रीम प्रोजेक्ट की एक झलक देखने को मिल गई है। Kannappa के विजुअल मंचू ने भक्त Kannappa की कहानी निभाई है। फिल्म को मुकेश द्वारा सिंह ने निर्देशित किया है। यह फिल्म एक भक्ति और बलिदान की पौराणिक कहानी को जीवंत करती है। Mohan Babu, मोहनलाल, प्रभास, अक्षय कुमार, शरद कुमार, काजल अग्रवाल सहित अन्य कलाकारों से सजी इस फिल्म के टीजर रिलीज के बाद से ही प्रशंसक फिल्म की रिलीज का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। Vishnu Manchu के ड्रीम प्रोजेक्ट Kannappa का शानदार टीजर रिलीज हो चुका है। इस फिल्म का टीजर कुल पाँच भाषाओं में रिलीज किया गया है। फिल्म में प्रभास, अक्षय कुमार, काजल अग्रवाल, मोहनलाल के अलावा कई अभिनेताओं ने अहम भूमिका निभाई है। फिल्म के टीजर में साउथ के अलावा बॉलीवुड के भी कई सितारे नजर आए हैं। फिल्म का टीजर कुल पाँच भाषाओं में जारी किया गया है, जिसमें तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ और हिंदी भाषा शामिल है। इस महाकाव्य की कहानी को अब दुनिया भर के दर्शक पाँच भाषाओं में देख सकेंगे। यह फिल्म हमारे इतिहास का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है और हमें इसे सबसे आगे लाने पर गर्व है। कुछ सालों में हमने देखा है कि कैसे स्थानीय कहानियाँ विश्व स्तर पर गूंजती हैं और Kannappa एक ऐसी कहानी है जो हमारी समृद्ध संस्कृति में निहित है। यह फिल्म हर जगह के दर्शकों से जुड़ेगी। फिल्म के निर्माण में कई दिग्गज शामिल हैं, जिनमें Hollywood cinematographer Golden Chow, action निर्देशक केचा खमकड़ी, कोरियोग्राफर प्रभुदेवा और बृंदा हैं। यह भारत में आने वाली सबसे महत्वाकांक्षी फिल्मों से एक है। फिल्म की ज़्यादातर शूटिंग न्यूजीलैंड में हुई है। फिल्म की रिलीज डेट की कोई जानकारी अभी तक सामने नहीं आई है। कुछ टाइम पहले न्यूज आई थी, साउथ में एक ऐसी फिल्म बन रही है जिसमें अक्षय कुमार और प्रभास दोनों एक साथ आने वाले हैं। सब लोग मान नहीं रहे थे क्योंकि इतने बड़े एक्टर्स मतलब उनका बजट हज़ार करोड़ पार कर जाएगा। तो आप एक जीरो कम कर लीजिए, सिर्फ सौ करोड़ में यह काम हो चुका है। इधर हम लोग बिजी हैं चंदू चैंपियन में, स्त्री टू के सीजन में, उधर साउथ को इंडस्ट्री में चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया है। उधर साउथ ने इंडस्ट्री में चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया है। चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया। बात Kannappa की हो रही है, जिसको 100 सेकंड का छोटा सा टीजर रिलीज किया गया है। टीजर से मतलब है जिसको लोग तो किसी और को ढूंढ रहे थे, मार्केटिंग की है Kannappa की टीम ने पास को रिवील कर दिया है। चारों तरफ लोग इसकी बातें कर रहे हैं। वैसे पता है आपको Kannappa टीजर चाहे कैसा हो पर कलेक्शन इसका नंबर वन रहता है। यह हड़प्पा की कहानी है, जिसको दुनिया आई डोनर बोला जाता है। वह उन्होंने अपने आँखें खुद भगवान शिव को दान कर दी थी। इस तीन घंटे की मूवी में बहुत ही अच्छी कहानी है। अभी तो खाली टीजर आया है। इंटरेस्टिंग सी कहानी है और एक्चुअली में इसके बारे में काफ़ी कम लोग जानते हैं। इसलिए जब उनका टीजर आया साउथ के कंपैरिजन में नोट थिएटर्स में ज़्यादा बॉक्स ऑफ़िस कलेक्शन कर, करा जाए, इसके पीछे बहुत सॉलिड रीजन है। कार्तिकेय टू या हनुमान इन सभी मूवियों में इनका बजट नहीं देखते लोग, इनका ट्रॉफी काफ़ी होता है। थिएटर में हाउसफुल बोर्ड लगाने के लिए Kannappa भी उसी रास्ते पर चल सकती है। फ्यूचर में आने वाला ट्रेलर टीजर के कंपैरिजन में क्यों प्रभास और अक्षय एक साइड है, लेकिन और आप लोग सभी जानते हैं कि Kannappa का रिजल्ट इतना ज़्यादा परफेक्ट नहीं है। काफ़ी सारी गलतियाँ ढूँढने पर मिल जाएँगी, इसलिए सौ करोड़ का बजट फ़िल्म का बताया जा रहा है, यह बात सच है। टीजर के सीन देखकर फ़िल्म कुछ खास नहीं है, ऐसा लग रहा है पूरा टीजर एक गार्ड में शूट किया गया है। वह बी एफ़ वाला आसमान पर कुछ इग्नोर हो गया है, जैसे अक्षय कुमार का ओ एम जी टू वाली यादें एकदम वापस आ गई। बॉलीवुड की स्मार्ट मूवी में नाम आता है ओ एम जी टू का, लेकिन अक्षय कुमार का स्क्रीन प्रेजेंट दोबारा फील हो रहा है। लेकिन टीजर में आने वाले अगले शॉट के लिए हम लोग बिल्कुल तैयार नहीं थे। पूरे प्रभास में सिर्फ उनकी आँखें काफ़ी हैं। किसी फ़िल्म का हाइट क्रॉस करने के लिए Kannappa की कहानी भगवान शिव के अराउंड घूमती है और वह तो अक्षय कुमार हैं, तो फिर प्रभास फ़िल्म में क्या कर रहे हैं? अपनी फ़िल्म ट्रिनिटी मतलब त्रिमूर्ति ब्रह्मा विष्णु महेश तीनों दिखने वाले हैं और सॉलिड चांस विष्णु का कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं। भगवान शिव विष्णु की पूजा करते हैं तो भगवान विष्णु खुद शिव के सबसे बड़े भक्त हैं, तो बस प्रभास का वही लॉर्ड Shiva के devotee की तरह इंट्रोडक्शन होने वाला है Kannappa में, जबकि बाद में फ़िल्म के अंदर ही अपने असली रूप में आ जाएँगे। वैसे इन दोनों एक्ट्रेस के बीच में अपने तीसरा कैमरा कंप्लीटली मिस कर दिया था। लीजेंड मोहनलाल इन कैरेक्टर सबसे इंटरेस्टिंग फ़िल्म में हैं। वैसे मेरे हिसाब से भगवान ब्रह्मा के रूप में नजर आएँगे, लेकिन टीजर में इनका ट्रांसपोर्टेशन तो कुछ और ही बोल रहा है। फ़िल्म का मोमेंट सबसे अलग होगा। यह तीनों एक्टर अपने ओरिजिनल लोक में एक साथ त्रिमूर्ति वाले सीन में प्रेजेंट किए जाएँगे। गूसे बम्स। लेकिन यहाँ पर एक छोटी सी एडवाइस मैं ज़रूर देना चाहूँगा सुन के मेकअप को, क्योंकि सौ करोड़ दांव पर लगे हैं और पब्लिक इतनी आसानी से पैसा खर्च नहीं करती। फिर उनके लीड एक्टर्स को थोड़ा और इम्पैक्ट लाना पड़ेगा, क्योंकि कमियों के सहारे फ़िल्म का हाइट ज़रूर बन सकता है लेकिन पिक्चर नहीं चल सकती। Kannappa टीजर के लास्ट सीन में डायलॉग है जिसमें डायरेक्टली भगवान शिव को बुलाया गया है। कितना इंपॉर्टेंट सीन है वह कहानी वाई शिव और Kannappa के कनेक्शन प्रोजेक्ट करता है, लेकिन वहाँ पर डायलॉग डिलीवरी सीरियस कम और फनी ज़्यादा लगती है। मूड ख़राब हो गया।
आप टीवी सीरियल नहीं बना रहे हो, आप टीवी सीरियल नहीं बना रहे हो, हमें ड्रामा नहीं चाहिए और ना ही कार्टून शो देखना चाहते हैं, बस रिस्पेक्टफुली कहानी को प्रेजेंट कर देना है। बिना ओवर एक्टिंग या फिर लाउड डायलॉग और ओवरडेज बचकानी वीएफएक्स का। Kannappa के टीजर में सबसे बड़ा ड्रॉबैक है इमोशंस का मिसिंग हो रहा है, जबकि स्क्रीन पर खुद भगवान को उतारा उतार दिया गया है। अब मैं ज़्यादा ओवरसीज नहीं करूँगा, ट्रेलर का वेट करते हैं। Kannappa के पास मौका है, चौक लगेगा या फिर सिर्फ पैकेट वह देखना पड़ेगा। जल्दी बताओ अक्षय कुमार वर्सेस प्रभास वर्सेस मोहनलाल, जिसकी एंट्री पर सबसे ज़्यादा तालियाँ पीटने पर दिल किया।
तो मैंने अभी Kannappa मूवी का टीजर देखा और टीजर देखने के बाद मेरे दिमाग में पहली बात यही आई कि आखिर इस मूवी का कोई सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है तो वो है प्रभास सर और उनके अलावा अक्षय कुमार हैं। कुल मिलाकर जो भी चीज़ें मैंने इस टीजर में देखी वो क्वालिटी के मामले में बहुत ही घटिया हैं। सच कहूँ तो ये नकली लग रहा है या फिर जिस तरह से फाइट सीक्वेंस कोरियोग्राफ किए गए हैं, इसके अलावा काली माता की मूर्ति स्थापित की गई है और लोग उसके सामने पूजा कर रहे हैं, वो बिल्कुल भी नकली लग रहा है। ऐसा लग रहा है कि हाँ एक सेट बनाया गया है और इस तरह से मूवी की शूटिंग वहाँ हो रही है। दाएँ बाएँ दाएँ या यहाँ वहाँ प्रभावित नहीं किया। मुझे वाकई इस मूवी से उम्मीदें थी। मुझे लगा कि शायद ये मूवी अच्छी निकलेगी, लेकिन मुझे लगा कि शायद अगर प्रभास सर ये मूवी करने के लिए तैयार हो जाएं तो इस मूवी की संभावना बढ़ जाएगी। इसके बाद मुझे पता चला कि अक्षय कुमार भी ये फिल्म कर रहे हैं। तब मुझे भरोसा हो गया कि अगर दो बड़े एक्टर एक फिल्म करने के लिए राज़ी हो गए हैं तो इसका मतलब है कि फिल्म में कुछ खास होगा। लेकिन जब मैंने टीजर देखा तो उससे बहुत ही गहरे लेवल पर कसा गया है। मुझे कहीं से भी कुछ अच्छा नहीं लगा। हाँ, बस मुझे सब फिल्म का टीजर थोड़ा सा दिखने में अच्छा लगा, बाकी ओवरऑल ये बहुत ही ज़्यादा फेंक लग रहा है। किस तरह से इस फिल्म पर करोड़ों खर्चा किए गए हैं ये बातें मुझे समझ नहीं आ रही हैं। और इसके अलावा मुझे पहले ही से ही डर था कि इस फिल्म को देखने के बाद प्रभास सर और अक्षय कुमार के फैंस नाराज़ ना होने लगे कि असल में प्रभास सर और अक्षय कुमार ऐसी फिल्में क्यों कर रहे हैं। मुझे पता है प्रभास सर ने दोस्ती आरी की है, लेकिन अक्षय कुमार क्यों कर रहे हैं। अब बहुत से लोग कहेंगे कि अक्षय कुमार पैसों के लिए कर रहे हैं, तो भाई जब कुछ भी हो सकता है, लेकिन दोस्त मुझे मज़ा नहीं आया। यार सच कहूँ तो मुझे मज़ा नहीं आया और ये कंफर्म हो गया कि भगवान सावा के किरदार में अक्षय कुमार नजर आएंगे, लेकिन प्रभास सर किस किरदार में होंगे ये अभी क्लियर नहीं है। मुझे टीजर सीरियसली बहुत ख़राब लगा और जब भी मैंने टीजर देख रहा था तो पता नहीं क्यों मुझे सिर्फ नेगेटिव चीज़ें ही नज़र आ रही थी। मुझे उम्मीद थी कि मेकर्स इस पर काम और काम करेंगे, इसके वीएफएक्स डायरेक्शन पर काम करेंगे, एडिटिंग पर काम करेंगे, क्योंकि जब तक आप क्वालिटी नहीं देंगे तब तक आप कितने भी बड़े एक्टर्स को ले आओ और उनसे अपनी फिल्म में कैमियो करवा लो, आपका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला।
बाकी आप लोग मुझे बताएँ कि आपको इस पर क्या कहना है या आपको इस फिल्म का टीजर कैसा लगा। यह मूवी भी जुलाई और सितंबर के बीच ही रिलीज कर दी जाएगी। वैसे इसकी कोई एकदम सही जानकारी अभी तक तो नहीं मिली है, लेकिन जैसे ही मिल जाएगी आपको पता चल जाएगा। Kannappa एक आगामी भारतीय पौराणिक नाटक फिल्म है जो मुख्य रूप से तेलुगु में है। यह हिंदू देवता शिव के एक महान भक्त Kannappa नयनार की पूजनीय कहानी पर आधारित है। होनहार Mukesh Kumar Singh द्वारा निर्देशित Kannappa का निर्माण अनुभवी अभिनेता Mohan Babu ने अपनी प्रोडक्शन कंपनियों AVA Entertainment और 24 Frames Factory के प्रतिष्ठित बैनर के तहत किया है। Kannappa की आधिकारिक रिलीज की तारीख की घोषणा अभी बाकी है। हालाँकि इसके वर्तमान उत्पाद चरण को देखते हुए 2024 में रिलीज होने की प्रबल संभावना है। Kannappa भारतीय फिल्म संगीत की दो प्रमुख हस्तियों के बीच सहयोग से एक आकर्षक संगीतमय अनुभव का वादा करता है। मलयालम सिनेमा में अपने योगदान के लिए जाने जाने वाले प्रतिष्ठित स्टीफन देवसी और तेलुगु फिल्मों के प्रमुख संगीतकार मणि शर्मा मिलकर साउंड ट्रैक बना रहे हैं।
आगामी तेलुगु महाकाव्य फंतासी कटप्पा का टीजर शुक्रवार को जारी किया गया था। इस फिल्म को Vishnu Manchu के करियर की सबसे महत्वाकांक्षी फिल्म कहा जा सकता है। भारत में पौराणिक फिल्मों को सिनेमा देखने वाले दर्शकों के बीच बड़ी सफलता मिल रही है। ऐसे में Vishnu Manchu को भरोसा है कि Kannappa लोगों के दिलों में जगह बनाएगी। Kannappa का टीजर पूरी तरह से संपादित किया गया है ताकि दर्शकों को इसकी स्टार कास्ट के मामले में फिल्म के पैमाने की एक झलक मिल सके। फिल्म में सभी स्टार सहायक कलाकार हैं और इसमें भारत के कुछ सबसे बड़े सुपरस्टार के कैमियो भी शामिल हैं। टीजर से एक बात स्पष्ट हो जाती है, यह पूरी तरह से Kannappa की किंवदंती पर आधारित है। जो लोग नहीं जानते उनके लिए यह पौराणिक कहानी एक धनुर्धर की कहानी है जो एक दिन शिवलिंग के छिपे हुए मंदिर पर ठोकर खाता है और उसका भक्त बन जाता है। पारंपरिक उपासकों के विपरीत Kannappa को उचित अनुष्ठानों का ज्ञान नहीं था। वह वही अर्पित करता था जो वह जानता था, अपने शिकार से मांस और अपने मुंह से पानी, और जब जरूरत होती तो वह भगवान शिव की भक्ति में अपनी आंखें भी बलिदान कर देता था। इस प्रकार वह Kannappa के रूप में प्रसिद्ध हो जाता है। हालाँकि फिल्म Kannappa किंवदंती से कुछ विचार लेती है, लेकिन एक अलग शक्ति कहानी बताती है। टीजर की शुरुआत भगवान शिव के प्रतीक वायुलिंग के लिए युद्ध से होती है। वायुलिंग पर नियंत्रण पाने के लिए एक जनजाति दूसरे पर युद्ध करती है, लेकिन अंत में Vishnu Manchu द्वारा निभाए गए Kannappa के युद्ध कौशल से प्रभावित हो जाती हैं। प्रतिद्वंदी जनजाति वायुलिंग पर नियंत्रण पाने के अपने दृढ़ संकल्प में अडिग हैं और पूरी ताकत से हमला करती हैं। कहानी में Kannappa की आस्था को एक से अधिक तरीकों से परखा गया है। फिल्म का मुख्य आकर्षण इसके एक्शन सीक्वेंस और सुपरस्टार कैमियो हैं। हमें Malayalam superstar Mohanlal, Bollywood star Akshay Kumar और तेलुगु सुपरस्टार प्रभास की झलक मिलती है। सभी भगवान शिव के अवतार में नजर आते हैं। कान फिल्म फेस्टिवल में अपने प्रतिष्ठित प्रदर्शन के बाद महाकाव्य एक्शन फिल्म Kannappa का बहुप्रतीक्षित टीजर जारी किया गया है। फिल्म के टीजर को कुल पाँच भाषाओं में रिलीज किया गया है। दुनिया भर के दर्शकों को आखिरकार Vishnu Manchu के ड्रीम प्रोजेक्ट की एक झलक देखने को मिल गई है। Kannappa के विजुअल मंचू ने भक्त Kannappa की कहानी निभाई है। फिल्म को Mukesh Kumar Singh ने निर्देशित किया है। यह फिल्म एक भक्ति और बलिदान की पौराणिक कहानी को जीवंत करती है। Mohan Babu, मोहनलाल, प्रभास, अक्षय कुमार, शरद कुमार, काजल अग्रवाल सहित अन्य कलाकारों से सजी इस फिल्म के टीजर रिलीज के बाद से ही प्रशंसक फिल्म की रिलीज का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। Vishnu Manchu के ड्रीम प्रोजेक्ट Kannappa का शानदार टीजर रिलीज हो चुका है। इस फिल्म का टीजर कुल पाँच भाषाओं में रिलीज किया गया है। फिल्म में प्रभास, अक्षय कुमार, काजल अग्रवाल, मोहनलाल के अलावा कई अभिनेताओं ने अहम भूमिका निभाई है। फिल्म के टीजर में साउथ के अलावा बॉलीवुड के भी कई सितारे नजर आए हैं। फिल्म का टीजर कुल पाँच भाषाओं में जारी किया गया है, जिसमें तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ और हिंदी भाषा शामिल है। इस महाकाव्य की कहानी को अब दुनिया भर के दर्शक पाँच भाषाओं में देख सकेंगे। यह फिल्म हमारे इतिहास का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है और हमें इसे सबसे आगे लाने पर गर्व है। कुछ सालों में हमने देखा है कि कैसे स्थानीय कहानियाँ विश्व स्तर पर गूंजती हैं और Kannappa एक ऐसी कहानी है जो हमारी समृद्ध संस्कृति में निहित है। यह फिल्म हर जगह के दर्शकों से जुड़ेगी। फिल्म के निर्माण में कई दिग्गज शामिल हैं, जिनमें Hollywood cinematographer Golden Chow, action निर्देशक केचा खमकड़ी, कोरियोग्राफर प्रभुदेवा और बृंदा हैं। यह भारत में आने वाली सबसे महत्वाकांक्षी फिल्मों से एक है। फिल्म की ज़्यादातर शूटिंग न्यूजीलैंड में हुई है। फिल्म की रिलीज डेट की कोई जानकारी अभी तक सामने नहीं आई है। कुछ टाइम पहले न्यूज आई थी, साउथ में एक ऐसी फिल्म बन रही है जिसमें अक्षय कुमार और प्रभास दोनों एक साथ आने वाले हैं। सब लोग मान नहीं रहे थे क्योंकि इतने बड़े एक्टर्स मतलब उनका बजट हज़ार करोड़ पार कर जाएगा। तो आप एक जीरो कम कर लीजिए, सिर्फ सौ करोड़ में यह काम हो चुका है। इधर हम लोग बिजी हैं चंदू चैंपियन में, स्त्री टू के सीजन में, उधर साउथ को इंडस्ट्री में चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया है। उधर साउथ ने इंडस्ट्री में चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया है। चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया। बात Kannappa की हो रही है, जिसको 100 सेकंड का छोटा सा टीजर रिलीज किया गया है। टीजर से मतलब है जिसको लोग तो किसी और को ढूंढ रहे थे, मार्केटिंग की है Kannappa की टीम ने पास को रिवील कर दिया है। चारों तरफ लोग इसकी बातें कर रहे हैं। वैसे पता है आपको Kannappa टीजर चाहे कैसा हो पर कलेक्शन इसका नंबर वन रहता है। यह हड़प्पा की कहानी है जिसको दुनिया आई डोनर बोला जाता है। वह उन्होंने अपने आँखें खुद भगवान शिव को दान कर दी थी। इस तीन घंटे की मूवी में बहुत ही अच्छी कहानी है। अभी तो खाली टीजर आया है, इंटरेस्टिंग सी कहानी है और एक्चुअली में इसके बारे में काफ़ी कम लोग जानते हैं। इसलिए जब उनका टीजर आया साउथ के कंपैरिजन में नोट थिएटर्स में ज़्यादा बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कर करा जाए, इसके पीछे बहुत सॉलिड रीजन है। कार्तिकेय टू या हनुमान, इन सभी मूवियों में इनका बजट नहीं देखते लोग, इनका ट्रॉफी काफ़ी होता है। थिएटर में हाउसफुल बोर्ड लगाने के लिए Kannappa भी उसी रास्ते पर चल सकती है। फ्यूचर में आने वाला ट्रेलर टीजर के कंपैरिजन में क्यों प्रभास और अक्षय एक साइड है, लेकिन और आप लोग सभी जानते हैं कि Kannappa का रिजल्ट इतना ज़्यादा परफेक्ट नहीं है। काफ़ी सारी गलतियां ढूंढने पर मिल जाएंगी, इसलिए 100 करोड़ का बजट फिल्म का बताया जा रहा है। यह बात सच है। टीजर के सीन देखकर फिल्म कुछ खास नहीं है, ऐसा लग रहा है पूरा टीजर एक गार्ड में शूट किया गया है। वह बी एफ वाला आसमान पर कुछ इग्नोर हो गया है, जैसे अक्षय कुमार का ओ एम जी टू वाली याद एकदम वापस आ गई। बॉलीवुड की स्मार्ट मूवी में नाम आता है ओ एम जी टू का, लेकिन अक्षय कुमार का स्क्रीन प्रेजेंट दोबारा फील हो रहा है। लेकिन टीजर में आने वाले अगले शॉट के लिए हम लोग बिल्कुल तैयार नहीं थे। पूरे प्रभास में सिर्फ उनकी आंखें काफ़ी हैं। किसी फिल्म का हाइट क्रॉस करने के लिए Kannappa की कहानी भगवान शिव के अराउंड घूमती है और वह तो अक्षय कुमार हैं, तो फिर प्रभास फिल्म में क्या कर रहे हैं? अपनी फिल्म ट्रिनिटी मतलब त्रिमूर्ति ब्रह्मा विष्णु महेश तीनों दिखने वाले हैं और सॉलिड चांस विष्णु का कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं। भगवान शिव विष्णु की पूजा करते हैं तो भगवान विष्णु खुद शिव के सबसे बड़े भक्त हैं, तो बस प्रभास का वही लॉर्ड Shiva के devotee की तरह इंट्रोडक्शन होने वाला है Kannappa में, जबकि बाद में फिल्म के अंदर ही अपने असली रूप में आ जाएंगे। वैसे इन दोनों एक्ट्रेस के बीच में अपने तीसरा कैमरा कंप्लीटली मिस कर दिया था। लीजेंड मोहनलाल इन कैरेक्टर सबसे इंटरेस्टिंग फिल्म में हैं। वैसे मेरे हिसाब से भगवान ब्रह्मा के रूप में नजर आएंगे, लेकिन टीजर में इनका ट्रांसपोर्टेशन तो कुछ और ही बोल रहा है। फिल्म का मोमेंट सबसे अलग होगा। यह तीनों एक्टर अपने ओरिजिनल लोक में एक साथ त्रिमूर्ति वाले सीन में प्रेजेंट किए जाएंगे। गूसे बम्स। लेकिन यहाँ पर एक छोटी सी एडवाइस मैं ज़रूर देना चाहूँगा सुन के मेकअप को, क्योंकि 100 करोड़ दांव पर लगे हैं और पब्लिक इतनी आसानी से पैसा खर्च नहीं करती। फिर उनके लीड एक्टर्स को थोड़ा और इम्पैक्ट लाना पड़ेगा, क्योंकि कमियों के सहारे फिल्म का हाइट ज़रूर बन सकता है लेकिन पिक्चर नहीं चल सकती। Kannappa टीजर के लास्ट सीन में डायलॉग है जिसमें डायरेक्टली भगवान शिव को बुलाया गया है। कितना इंपॉर्टेंट सीन है वह कहानी वाई शिव और Kannappa के कनेक्शन प्रोजेक्ट करता है, लेकिन वहाँ पर डायलॉग डिलीवरी सीरियस कम और फनी ज़्यादा लगती है। मूड ख़राब हो गया।
आप टीवी सीरियल नहीं बना रहे हो, आप टीवी सीरियल नहीं बना रहे हो, हमें ड्रामा नहीं चाहिए और ना ही कार्टून शो देखना चाहते हैं, बस रिस्पेक्टफुली कहानी को प्रेजेंट कर देना है, बिना ओवर एक्टिंग या फिर लाउड डायलॉग और ओवरडेज बचकानी वीएफएक्स का। Kannappa के टीजर में सबसे बड़ा ड्रॉबैक है इमोशंस का मिसिंग हो रहा है, जबकि स्क्रीन पर खुद भगवान को उतारा उतार दिया गया है। अब मैं ज़्यादा ओवरसीज नहीं करूँगा, ट्रेलर का वेट करते हैं। Kannappa के पास मौका है, चौक लगेगा या फिर सिर्फ पैकेट वह देखना पड़ेगा, जल्दी बताओ। अक्षय कुमार वर्सेस प्रभास वर्सेस मोहनलाल, जिसकी एंट्री पर सबसे ज़्यादा तालियाँ पीटने पर दिल किया।
तो मैंने अभी Kannappa मूवी का टीजर देखा और टीजर देखने के बाद मेरे दिमाग में पहली बात यही आई कि आखिर इस मूवी का कोई सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है तो वो है प्रभास सर और उनके अलावा अक्षय कुमार हैं। कुल मिलाकर जो भी चीज़ें मैंने इस टीजर में देखी वो क्वालिटी के मामले में बहुत ही घटिया हैं। सच कहूँ तो ये नकली लग रहा है या फिर जिस तरह से फाइट सीक्वेंस कोरियोग्राफ किए गए हैं, इसके अलावा काली माता की मूर्ति स्थापित की गई है और लोग उसके सामने पूजा कर रहे हैं, वो बिल्कुल भी नकली लग रहा है। ऐसा लग रहा है कि हाँ एक सेट बनाया गया है और इस तरह से मूवी की शूटिंग वहाँ हो रही है। दाएँ बाएँ दाएँ या यहाँ वहाँ प्रभावित नहीं किया। मुझे वाकई इस मूवी से उम्मीदें थी। मुझे लगा कि शायद ये मूवी अच्छी निकलेगी, लेकिन मुझे लगा कि शायद अगर प्रभास सर ये मूवी करने के लिए तैयार हो जाएं तो इस मूवी की संभावना बढ़ जाएगी। इसके बाद मुझे पता चला कि अक्षय कुमार भी ये फिल्म कर रहे हैं। तब मुझे भरोसा हो गया कि अगर दो बड़े एक्टर एक फिल्म करने के लिए राज़ी हो गए हैं तो इसका मतलब है कि फिल्म में कुछ खास होगा। लेकिन जब मैंने टीजर देखा तो उससे बहुत ही गहरे लेवल पर कसा गया है। मुझे कहीं से भी कुछ अच्छा नहीं लगा। हाँ, बस मुझे सब फिल्म का टीजर थोड़ा सा दिखने में अच्छा लगा, बाकी ओवरऑल ये बहुत ही ज़्यादा फेंक लग रहा है। किस तरह से इस फिल्म पर करोड़ों खर्चा किए गए हैं, ये बातें मुझे समझ नहीं आ रही हैं। और इसके अलावा मुझे पहले ही से ही डर था कि इस फिल्म को देखने के बाद प्रभास सर और अक्षय कुमार के फैंस नाराज़ ना होने लगे कि असल में प्रभास सर और अक्षय कुमार ऐसी फिल्में क्यों कर रहे हैं। मुझे पता है प्रभास सर ने दोस्ती आरी की है, लेकिन अक्षय कुमार क्यों कर रहे हैं। अब बहुत से लोग कहेंगे कि अक्षय कुमार पैसों के लिए कर रहे हैं, तो भाई जब कुछ भी हो सकता है, लेकिन दोस्त मुझे मज़ा नहीं आया। यार सच कहूँ तो मुझे मज़ा नहीं आया और ये कंफर्म हो गया कि भगवान सावा के किरदार में अक्षय कुमार नजर आएंगे, लेकिन प्रभास सर किस किरदार में होंगे ये अभी क्लियर नहीं है। मुझे टीजर सीरियसली बहुत ख़राब लगा और जब भी मैंने टीजर देख रहा था तो पता नहीं क्यों मुझे सिर्फ नेगेटिव चीज़ें ही नज़र आ रही थी। मुझे उम्मीद थी कि मेकर्स इस पर काम और काम करेंगे, इसके वीएफएक्स डायरेक्शन पर काम करेंगे, एडिटिंग पर काम करेंगे, क्योंकि जब तक आप क्वालिटी नहीं देंगे तब तक आप कितने भी बड़े एक्टर्स को ले आओ और उनसे अपनी फिल्म में कैमियो करवा लो, आपका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला।
बाकी आप लोग मुझे बताएँ कि आपको इस पर क्या कहना है या आपको इस फिल्म का टीजर कैसा लगा। यह मूवी भी जुलाई और सितंबर के बीच से ही रिलीज कर दी जाएगी। वैसे इसकी कोई एकदम सही जानकारी अभी तक तो नहीं मिली है, लेकिन जैसे ही मिल जाएगी आपको पता चल जाएगा। Kannappa एक आगामी भारतीय पौराणिक नाटक फिल्म है जो मुख्य रूप से तेलुगु में है। यह हिंदू देवता शिव के एक महान भक्त Kannappa नयनार की पूजनीय कहानी पर आधारित है। होनहार Mukesh Kumar Singh द्वारा निर्देशित Kannappa का निर्माण अनुभवी अभिनेता Mohan Babu ने अपनी प्रोडक्शन कंपनियों AVA Entertainment और 24 Frames Factory के प्रतिष्ठित बैनर के तहत किया है। Kannappa की आधिकारिक रिलीज की तारीख की घोषणा अभी बाकी है। हालाँकि इसके वर्तमान उत्पाद चरण को देखते हुए 2024 में रिलीज होने की प्रबल संभावना है। Kannappa भारतीय फिल्म संगीत की दो प्रमुख हस्तियों के बीच सहयोग से एक आकर्षक संगीतमय अनुभव का वादा करता है। मलयालम सिनेमा में अपने योगदान के लिए जाने जाने वाले प्रतिष्ठित स्टीफन देवसी और तेलुगु फिल्मों के प्रमुख संगीतकार मणि शर्मा मिलकर साउंड ट्रैक बना रहे हैं।
आगामी तेलुगु महाकाव्य फंतासी कटप्पा का टीजर शुक्रवार को जारी किया गया था। इस फिल्म को Vishnu Manchu के करियर की सबसे महत्वाकांक्षी फिल्म कहा जा सकता है। भारत में पौराणिक फिल्मों को सिनेमा देखने वाले दर्शकों के बीच बड़ी सफलता मिल रही है। ऐसे में Vishnu Manchu को भरोसा है कि Kannappa लोगों के दिलों में जगह बनाएगी। Kannappa का टीजर पूरी तरह से संपादित किया गया है ताकि दर्शकों को इसकी स्टारकास्ट के मामले में फिल्म के पैमाने की एक झलक मिल सके। फिल्म में सभी स्टार सहायक कलाकार हैं और इसमें भारत के कुछ सबसे बड़े सुपरस्टार के कैमियो भी शामिल हैं। टीजर से एक बात स्पष्ट हो जाती है, यह पूरी तरह से Kannappa की किंवदंती पर आधारित है। जो लोग नहीं जानते उनके लिए यह पौराणिक कहानी एक धनुर्धर की कहानी है जो एक दिन शिवलिंग के छिपे हुए मंदिर पर ठोकर खाता है और उसका भक्त बन जाता है। पारंपरिक उपासकों के विपरीत Kannappa को उचित अनुष्ठानों का ज्ञान नहीं था। वह वही अर्पित करता था जो वह जानता था, अपने शिकार से मांस और अपने मुंह से पानी, और जब जरूरत होती तो वह भगवान शिव की भक्ति में अपनी आंखें भी बलिदान कर देता था। इस प्रकार वह Kannappa के रूप में प्रसिद्ध हो जाता है। हालाँकि फिल्म Kannappa किंवदंती से कुछ विचार लेती है, लेकिन एक अलग शक्ति कहानी बताती है। टीजर की शुरुआत भगवान शिव के प्रतीक वायुलिंग के लिए युद्ध से होती है। वायुलिंग पर नियंत्रण पाने के लिए एक जनजाति दूसरे पर युद्ध करती है, लेकिन अंत में Vishnu Manchu द्वारा निभाए गए Kannappa के युद्ध कौशल से प्रभावित हो जाती हैं। प्रतिद्वंदी जनजाति वायुलिंग पर नियंत्रण पाने के अपने दृढ़ संकल्प में अडिग हैं और पूरी ताकत से हमला करती हैं। कहानी में Kannappa की
आस्था को एक से अधिक तरीकों से परखा गया है। फिल्म का मुख्य आकर्षण इसके एक्शन सीक्वेंस और सुपरस्टार कैमियो हैं। हमें मलयालम सुपरस्टार मोहनलाल, बॉलीवुड स्टार अक्षय कुमार और तेलुगु सुपरस्टार प्रभास की झलक मिलती है। सभी भगवान शिव के अवतार में नजर आते हैं। कान फिल्म फेस्टिवल में अपने प्रतिष्ठित प्रदर्शन के बाद महाकाव्य एक्शन फिल्म Kannappa का बहुप्रतीक्षित टीजर जारी किया गया है। फिल्म के टीजर को कुल पाँच भाषाओं में रिलीज किया गया है। दुनिया भर के दर्शकों को आखिरकार Vishnu Manchu के ड्रीम प्रोजेक्ट की एक झलक देखने को मिल गई है। Kannappa के विजुअल मंचू ने भक्त Kannappa की कहानी निभाई है। फिल्म को मुकेश द्वारा सिंह ने निर्देशित किया है। यह फिल्म एक भक्ति और बलिदान की पौराणिक कहानी को जीवंत करती है। Mohan Babu, मोहनलाल, प्रभास, अक्षय कुमार, शरद कुमार, काजल अग्रवाल सहित अन्य कलाकारों से सजी इस फिल्म के टीजर रिलीज के बाद से ही प्रशंसक फिल्म की रिलीज का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। Vishnu Manchu के ड्रीम प्रोजेक्ट Kannappa का शानदार टीजर रिलीज हो चुका है। इस फिल्म का टीजर कुल पाँच भाषाओं में रिलीज किया गया है। फिल्म में प्रभास, अक्षय कुमार, काजल अग्रवाल, मोहनलाल के अलावा कई अभिनेताओं ने अहम भूमिका निभाई है। फिल्म के टीजर में साउथ के अलावा बॉलीवुड के भी कई सितारे नजर आए हैं। फिल्म का टीजर कुल पाँच भाषाओं में जारी किया गया है, जिसमें तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ और हिंदी भाषा शामिल है। इस महाकाव्य की कहानी को अब दुनिया भर के दर्शक पाँच भाषाओं में देख सकेंगे। यह फिल्म हमारे इतिहास का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है और हमें इसे सबसे आगे लाने पर गर्व है। कुछ सालों में हमने देखा है कि कैसे स्थानीय कहानियाँ विश्व स्तर पर गूंजती हैं और Kannappa एक ऐसी कहानी है जो हमारी समृद्ध संस्कृति में निहित है। यह फिल्म हर जगह के दर्शकों से जुड़ेगी। फिल्म के निर्माण में कई दिग्गज शामिल हैं, जिनमें Hollywood cinematographer Golden Chow, action निर्देशक केचा खमकड़ी, कोरियोग्राफर प्रभुदेवा और बृंदा हैं। यह भारत में आने वाली सबसे महत्वाकांक्षी फिल्मों से एक है। फिल्म की ज़्यादातर शूटिंग न्यूजीलैंड में हुई है। फिल्म की रिलीज डेट की कोई जानकारी अभी तक सामने नहीं आई है। कुछ टाइम पहले न्यूज आई थी, साउथ में एक ऐसी फिल्म बन रही है जिसमें अक्षय कुमार और प्रभास दोनों एक साथ आने वाले हैं। सब लोग मान नहीं रहे थे क्योंकि इतने बड़े एक्टर्स मतलब उनका बजट हज़ार करोड़ पार कर जाएगा। तो आप एक जीरो कम कर लीजिए, सिर्फ सौ करोड़ में यह काम हो चुका है। इधर हम लोग बिजी हैं चंदू चैंपियन में, स्त्री टू के सीजन में, उधर साउथ को इंडस्ट्री में चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया है। उधर साउथ ने इंडस्ट्री में चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया है। चुपके से प्रभास का बाहुबली वाला कमबैक भी कर दिया। बात Kannappa की हो रही है, जिसको 100 सेकंड का छोटा सा टीजर रिलीज किया गया है। टीजर से मतलब है जिसको लोग तो किसी और को ढूंढ रहे थे, मार्केटिंग की है Kannappa की टीम ने पास को रिवील कर दिया है। चारों तरफ लोग इसकी बातें कर रहे हैं। वैसे पता है आपको Kannappa टीजर चाहे कैसा हो पर कलेक्शन इसका नंबर वन रहता है। यह हड़प्पा की कहानी है जिसको दुनिया आई डोनर बोला जाता है। वह उन्होंने अपने आँखें खुद भगवान शिव को दान कर दी थी। इस तीन घंटे की मूवी में बहुत ही अच्छी कहानी है। अभी तो खाली टीजर आया है। इंटरेस्टिंग सी कहानी है और एक्चुअली में इसके बारे में काफ़ी कम लोग जानते हैं, इसलिए जब उनका टीजर आया साउथ के कंपैरिजन में नोट थिएटर्स में ज़्यादा बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कर करा जाए, इसके पीछे बहुत सॉलिड रीजन है। कार्तिकेय टू या हनुमान, इन सभी मूवियों में इनका बजट नहीं देखते लोग, इनका ट्रॉफी काफ़ी होता है। थिएटर में हाउसफुल बोर्ड लगाने के लिए Kannappa भी उसी रास्ते पर चल सकती है। फ्यूचर में आने वाला ट्रेलर टीजर के कंपैरिजन में क्यों प्रभास और अक्षय एक साइड है, लेकिन और आप लोग सभी जानते हैं कि Kannappa का रिजल्ट इतना ज़्यादा परफेक्ट नहीं है, काफ़ी सारी गलतियां ढूंढने पर मिल जाएंगी, इसलिए 100 करोड़ का बजट फिल्म का बताया जा रहा है, यह बात सच है। टीजर के सीन देखकर फिल्म कुछ खास नहीं है, ऐसा लग रहा है पूरा टीजर एक गार्ड में शूट किया गया है। वह बी एफ वाला आसमान पर कुछ इग्नोर हो गया है, जैसे अक्षय कुमार का ओ एम जी टू वाली यादें एकदम वापस आ गई। बॉलीवुड की स्मार्ट मूवी में नाम आता है ओ एम जी टू का, लेकिन अक्षय कुमार का स्क्रीन प्रेजेंट दोबारा फील हो रहा है। लेकिन टीजर में आने वाले अगले शॉट के लिए हम लोग बिल्कुल तैयार नहीं थे। पूरे प्रभास में सिर्फ उनकी आंखें काफ़ी हैं। किसी फिल्म का हाइट क्रॉस करने के लिए Kannappa की कहानी भगवान शिव के अराउंड घूमती है और वह तो अक्षय कुमार हैं, तो फिर प्रभास फिल्म में क्या कर रहे हैं? अपनी फिल्म ट्रिनिटी मतलब त्रिमूर्ति ब्रह्मा विष्णु महेश तीनों दिखने वाले हैं और सॉलिड चांस विष्णु का कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं। भगवान शिव विष्णु की पूजा करते हैं तो भगवान विष्णु खुद शिव के सबसे बड़े भक्त हैं, तो बस प्रभास का वही लॉर्ड Shiva के devotee की तरह इंट्रोडक्शन होने वाला है Kannappa में, जबकि बाद में फिल्म के अंदर ही अपने असली रूप में आ जाएंगे। वैसे इन दोनों एक्ट्रेस के बीच में अपने तीसरा कैमरा कंप्लीटली मिस कर दिया था। लीजेंड मोहनलाल इन कैरेक्टर सबसे इंटरेस्टिंग फिल्म में हैं। वैसे मेरे हिसाब से भगवान ब्रह्मा के रूप में नजर आएंगे, लेकिन टीजर में इनका ट्रांसपोर्टेशन तो कुछ और ही बोल रहा है। फिल्म का मोमेंट सबसे अलग होगा। यह तीनों एक्टर अपने ओरिजिनल लोक में एक साथ त्रिमूर्ति वाले सीन में प्रेजेंट किए जाएंगे। गूसे बम्स। लेकिन यहाँ पर एक छोटी सी एडवाइस मैं ज़रूर देना चाहूँगा सुन के मेकअप को, क्योंकि 100 करोड़ दांव पर लगे हैं और पब्लिक इतनी आसानी से पैसा खर्च नहीं करती। फिर उनके लीड एक्टर्स को थोड़ा और इम्पैक्ट लाना पड़ेगा, क्योंकि कमियों के सहारे फिल्म का हाइट ज़रूर बन सकता है, लेकिन पिक्चर नहीं चल सकती। Kannappa टीजर के लास्ट सीन में डायलॉग है जिसमें डायरेक्टली भगवान शिव को बुलाया गया है। कितना इंपॉर्टेंट सीन है वह कहानी वाई शिव और Kannappa के कनेक्शन प्रोजेक्ट करता है, लेकिन वहाँ पर डायलॉग डिलीवरी सीरियस कम और फनी ज़्यादा लगती है। मूड ख़राब हो गया।
आप टीवी सीरियल नहीं बना रहे हो, आप टीवी सीरियल नहीं बना रहे हो, हमें ड्रामा नहीं चाहिए और ना ही कार्टून शो देखना चाहते हैं, बस रिस्पेक्टफुली कहानी को प्रेजेंट कर देना है। बिना ओवर एक्टिंग या फिर लाउड डायलॉग और ओवरडेज बचकानी वीएफएक्स का Kannappa के टीजर में सबसे बड़ा ड्रॉबैक है। इमोशंस का मिसिंग हो रहा है, जबकि स्क्रीन पर खुद भगवान को उतारा उतार दिया गया है। अब मैं ज़्यादा ओवरसीज नहीं करूँगा, ट्रेलर का वेट करते हैं। Kannappa के पास मौका है, चौक लगेगा या फिर सिर्फ पैकेट वह देखना पड़ेगा। जल्दी बताओ। अक्षय कुमार वर्सेस प्रभास वर्सेस मोहनलाल, जिसकी एंट्री पर सबसे ज़्यादा तालियाँ पीटने पर दिल किया।
तो मैंने अभी Kannappa मूवी का टीजर देखा और टीजर देखने के बाद मेरे दिमाग में पहली बात यही आई कि आखिर इस मूवी का कोई सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है तो वो है प्रभास सर और उनके अलावा अक्षय कुमार हैं। कुल मिलाकर जो भी चीज़ें मैंने इस टीजर में देखी वो क्वालिटी के मामले में बहुत ही घटिया हैं। सच कहूँ तो ये नकली लग रहा है या फिर जिस तरह से फाइट सीक्वेंस कोरियोग्राफ किए गए हैं, इसके अलावा काली माता की मूर्ति स्थापित की गई है और लोग उसके सामने पूजा कर रहे हैं, वो बिल्कुल भी नकली लग रहा है। ऐसा लग रहा है कि हाँ एक सेट बनाया गया है और इस तरह से मूवी की शूटिंग वहाँ हो रही है। दाएँ बाएँ दाएँ या यहाँ वहाँ प्रभावित नहीं किया। मुझे वाकई इस मूवी से उम्मीदें थी। मुझे लगा कि शायद ये मूवी अच्छी निकलेगी, लेकिन मुझे लगा कि शायद अगर प्रभास सर ये मूवी करने के लिए तैयार हो जाएँ तो इस मूवी की संभावना बढ़ जाएगी। इसके बाद मुझे पता चला कि अक्षय कुमार भी ये फिल्म कर रहे हैं। तब मुझे भरोसा हो गया कि अगर दो बड़े एक्टर एक फिल्म करने के लिए राज़ी हो गए हैं तो इसका मतलब है कि फिल्म में कुछ खास होगा। लेकिन जब मैंने टीजर देखा तो उससे बहुत ही गहरे लेवल पर कसा गया है। मुझे कहीं से भी कुछ अच्छा नहीं लगा। हाँ, बस मुझे सब फिल्म का टीजर थोड़ा सा दिखने में अच्छा लगा, बाकी ओवरऑल ये बहुत ही ज़्यादा फेंक लग रहा है। किस तरह से इस फिल्म पर करोड़ों खर्चा किए गए हैं, ये बातें मुझे समझ नहीं आ रही हैं। और इसके अलावा मुझे पहले।